तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का करें डिफाइनर यूटीब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में हम लोग कवर करने वाले हैं compound interest का complete chapter जी बिलकुल अगर आप competitive examination की तयारी कर रहे हैं तो ये topic arithmetic का सबसे important topic में से एक है और इस topic में आप सभी के सबसे ज़्यादा doubt रहते हैं क्योंकि ये topic अपने आप में कुछ complex logics रखता है वो logic हमारा पूरा properly clear ना होने के वज़े से हम इन questions को अच्छे proper approach के साथ tackle नहीं कर पाते जिसके वज़े से हमें लगता है कि ये बहुती lengthy, बहुती calculated, बहुती complex, बहुती time consuming चीज है बट आज हम इस चीज को सीखने वाले हैं कि आपके यहां पे multiple methods होते हैं इस compound interest के different questions को solve करने का और अगर आप ये जान ले कि कौन से question में कौन से method को perfectly लगाए जा सके तो आप के सवाल चंद seconds में बन सकते हैं इसका guarantee मैं कौशिक मौहनती लेता हूँ, तो आप सभी का स्वागत है career refiner YouTube channel पे और हाँ, जितने लोग मेरे साथ बने हुए हैं इस efforts को, इस महनत को थोड़ा appreciate करने के लिए एक बार session को जमके like और share कर दें तो महरबानी, और साथी साथ अपन valuable comment, feedback के तोर पे जरूर से दीजिएगा कि आज का session आपको कैसा लगा, तो आज इस topic में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, उसके उपर एक बार चर्चा कर लेते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि compound interest का basic concept क्या होता है, compound interest का definition, क्या-क्या उसका role लेता है, वगेरा फिर उसके बार हम चलेंगे compound interest का formula है, क्योंकि आप सभी लोग maximum formula approach से ही questions को solve करते हो, वो formula का traditional derivation क्या है, वो भी हम discuss करेंगे, अगर सच में वो formula बार-बार percentage change होने के कारण ही आया है, जैसे कि population formula और अगर मैं बात करूं, compound interest का formula डिक्टो है, मतलब बार-बार percentage change होने के कारण तो क्या हम यहाँ पे successive percentage का कोई role लगा सकते हैं, बिलकुल लगा सकते हैं, successive percentage दो किसम के आते हैं, अगर आपके easy values होते हैं, तो वहाँ पे हम खुपचरा तरीके से AB method का इस्तमाल कर सकते हैं, या फिर अगर basic percentage values, 12.5%, 16.66%, जिनको easily fraction में represent किया जा सकता है, उनको हम काफी आसा सच में यह सारे के सारे methods जानना जरूरी है, कोई एक method में काम नहीं बनेगा, तो मैं आपको कहूंगा नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि यह सारे methods आपके different questions में different different जगा use होने वाले हैं, अगर मैं बात करूँ कोई जगा आपका formula में answer 15 seconds देगा, तो ratio आपका 30 seconds ले लेगा, किस से करना है, वो भी मैं बारी की से इस session में आपको बताने वाला हूँ, तो उसके लिए आप चिंता करने के बिलकुल भी जरूरा नहीं है, और साथी साथ सारे method सीखने के बाद, जो सबसे logical और complex part इस topic का रहता है, वो है difference between times and time, अभी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप आपको लग रहा होगा कि इसके बीच में कोई अंतर नहीं, बट अभी अगर मैं एक छोटा सा overview दूँ तो आपके दिमाग में clear हो जाएगा, times, times मतला गुना, 3 times 3 गुना, 4 times 4 गुना, time यानि कि sum है, 3 years, 4 years, तो ये times और time के बीच में जो logical relation है, इस compound interest topic का, उसको में basic से लेकर के advance तक जितने categories के सवाल है, उन सब को एक एक करके समझाओंगा, और साथी साथ, जो bank examination के अगर मैं बात करूँ, या SSE examination की बात करूँ, सबसे favorite part, कि हमें एक question में simple और compound, दोनो mixed, combined form में देखने के लिए मिलते हैं, वो questions भी हम लोग discuss करेंगे, लेकिन वो कब हम सारे methods के बार concepts आपके clear होंगे, उसके बाद मैं simple compound के mixed questions को जाऊंगा, वो भी basic से लेकर advance, और finally, mains level के high level word problems करके, इस topic को complete करूँगा, क्योंकि किसी भी topic को जब मैं कहूंगा कि खतम हुआ, बिना high level और mains level problem के, वो कभी भी संबब नहीं है, तो finally हम वो करके topic को wrap up करेंगे, तो दिल थाम के pen or paper लेके रहिए, और साथी साथ, मैं हर question के बाद थोड़ा side हो जा रहा हूंगा, आपको screenshot भी लेना है, और सवाल display करते ही, pause करके एक बार खुद try करना है, तभी जाके development तरक्की होगा, उमीद करता हम सभी लोग ने session को like और share कर दिया, अब बढ़ते हैं, हमारे सबसे पहल पर, start हो चुका है chapter भाई लो, ठीक है, heading लगा दीजे, compound interest, ठीक है सर, heading लगा लिया, ध्यान से सीखेगा, मैं काफी slow-slow जाओंगा, आराम से जाओंगा, क्योंकि आपके पास speed बढ़ाने का option है, अगर मैं compound interest की बात करूं, तो compound interest क्या होता है, अगर हम हिंदी में बात करें, तो इसको कहा जाता है, चक्रविर्दी व्याज, जो कि हम definition जानते हैं कि व्याज के उपर व्याज, या फिर interest के उपर interest, वो interest कैसे लगता है, वो मैं आपको बताने से पहले, interest क्या है, वो कैसे आता है, उसके बारे में चर्चा करना चाहता हूँ, सबसे पहले, एक P, यानि क टाइम के लिए जमा होगा, और बैंक आपको एक particular R, यानि कि rate of interest, जो कि किस में रहता है, वो हमारा percentage में रहता है, वो आपको देगा, सर ये percentage में क्यों रहता है, मैं आपको इसके बारे में भी एक चर्चा करना चाहता हूँ, मान लेते हैं, बैंक में आपने 10,000 रखा है, मै तो मेरे एक लाख रखने का क्रीचे क्या फाइदा बना, तो वो जब percentage के इसाब से जाता है, तो वो काफी biased, unbiased रहता है, और काफी genuine हद तक distribution रहता है, इसलिए हम इस चीज़ को आपके जो पैसे रखे, उसके percentage के इसाब से दे, तो आपका और मेरा जो है, दोनों के लिए वो चीज़ genuine रहेगा, इसलिए ये rate of interest जो bank आपको देता है, वो हमेशा percentage में रहता है, नौकी कोई एक numerical figure, अब इतने साल के लिए कुछ rate of interest में वो कुछ पैसा देगा, जो पैसा वो देगा, वो इस chapter में interest, compound interest कहलाएगा, compound interest, लेकिन इसके साथ मैं आपको एक point और बोल देन plus, जो bank ने आपको extra return में दिया, जो extra आता है, उसी को interest कहा जाता है, short definition, जो आपने दिया, उससे जो extra आता है, वही interest है, सबसे सरल भासा में interest को वही definition दिया जाता है, तो जो आपने bank में जमा किया है principle, plus जो आपको bank ने interest दिया, वो मिला लेंगे, तो वो amount हो जाता है, यहां जाता है कि यह सारी के सारे terminology, nomenclature clear होगे, उमीद करता हूँ, हा सर, compound interest अगर मैं अपने भासा में कहूँ, तो अपने भासा में मैं इसको वड़ा सरल तरीके से कहना चाहता हूँ, जब आपका interest, amount के उपर लगता है, तो उस type के interest को compound interest कहा जाता है, अचानक से सब लोग, मतल जो rate है, वो 10% का चल रहा है, अगर मैं बात करूँ, तो इस 100 के उपर मुझे 10% मिलेगा, 100 का 10% कितना होता है, सर, 100 का 10% 10 रुपए ही होता है, तो 10 रुपए के साथ, एक साल जब खतम हुआ, मेरे account में 110 हो गया होगा, यहां तर बात सा, बट मैंने compound interest का definition क्या कहा, कि interest हमेश 10%, वो इसी amount के उपर मिलेगा, as per the definition, 110 का 10% कितना होता है, सर, वो 11 रुपए होता है, तो 11 रुपए के साथ, 121 रुपए बन जाएगा, this is the amount after the end of second year, बट अगर मुझे 3rd year interest again 10% मिला, वो किसके उपर मिलेगा, इसी amount के उपर मिलेगा, जो कि इसका 10%, सिर्फ एक decimal लगाने से 12 133.1, और add करोगे तो 133.1, and so on करके ये चीज़ चलता रहेगा, but the question arises कि सर, हमारा बचपन का परवरिस गलत है क्या, मैंने का मतलब, कि सर हमने तो सुना था, interest के उपर interest मिला है, वो extra मिल रहा है, मतलब सर, ये compound interest कि इस topic के बाद है, simple interest के बाद है, simple interest ने हमें क्या सिखा दिय कि जो principal bank में आप जमा करोगे, उसके उपर interest मिलना confirm है, 100%, वो मिलेगा, लेकिन compound interest ने आपको ये कहा कि उसके उपर तो मिलेगा, साथ ही साथ extra जो interest बनता है, उसके उपर भी मिलेगा, और उस definition को हमने शॉटिफाइ कर दिया क्या, कि principal पे मिलेगा, interest पे मिलेगा, तो total amount पे मि अगर 0 है, तो amount जितना है principal वही है, तो आपको इसी के उपर 10% 10 मिल गया, तो ये एक और point भी आप note down कर सकते हो, कि पहले साल के लिए जब कोई amount होता ही नहीं, principal और amount बराबर होता है, तो simple और compound interest भी बराबर रहेंगे, अगले साल से ही changes देखने के मिलेगा, जब मैं अगले स तो ये जो 11 रुपे का interest मैंने आपको direct कहा था कि 10% इसके उपर मिल रहा है, इसके पीछे का अगर मैं राज खोल के देखो, तो यहां तक 110 बनने के पीछे का राज क्या था, जो 100 मैंने जमा किया था, उसके उपर 10 का interest मिला था, ये ही मिला के 110 बना था, अगर मैं अपने जम यह मिला के 11 ही बनाएगा लेकिन क्या आप इस complex को अभी जब जरूरत नहीं है जब जरूरत होगा जब होगा तब समझाओंगा ज्याद अच्छे समझोगे लेकिन क्या अभी ऐसे करके जाने की कोई requirement है मेरे ख्याल से तो नहीं जैसे कि यह जो 12 दसमलक एक है इसको आप क्या क इसलिए topic clear नहीं हो रहा नए definition के इसाब से खुश रहो कि आपका जो interest है वो amount के उपर लगेगा जिसके बारे में मैंने कहा तो interest के पीछे कब कैसे question solve करने है वो भी मैं भाई आपको बताओंगा tension बिलकुल ना लेना है चलो आगे बढ़ते हैं ठीक है सब इस topic में एक formula का इस formula अपरटो compound amount का पूरा का पूरा amount मतला जो principal आपने दिया plus interest bank दे रहा है मिला के वो होता है P whole into 1 plus R by 100 to the power T और उमीद करता हूं इनके बारे में तो मैंने चर्चा करी लिए P वो principal है जो आपने bank में जमा किया R वो rate of interest है जो percent में आपको bank return देता है T वो time period है जित time के लिए बिल्कुल नहीं करना आपको मैं mentor हूँ आपका मैं proper तरीका जानता हूँ मैं बताता हूँ आपका प्लीस tension ना ले सर अगर मैं total जो bank से लेके आ रहा हूँ जिसमें मेरा पैसा और bank का पैसा मिलके है उसको amount कहता है न उसमें से अपना हिस्सा जो मैंने दिया था starting में उसको हटा दू तो बाकी वाला हिस्सा जो amount interest bank ने दिया हूब बता चल जाए तो सर अगर मैं P whole into 1 plus R by 100 to the power T जो पूरा पै इसा bank मुझे दे रहा है उसमें से अपना P हटा दू तो P दोनों से सर common चला गया यहां पर बच गया मेरे प्लास 1 plus R by 100 to the power T और यहां पर बच गया मेरे पास minus 1 यह है direct compound interest का formula लेकिन मैं आपके सहूलियत के लिए एक चीज़ कह रहा हूँ जिन्दगी में अगर आपको कभी formula इस्तेमाल करना है use this use this never use this क्योंकि अगर सर आपको interest चाहिए भी तो आप amount से भी अपने principle को minus करके एक step extra में लिखाल सकते लेकिन इसके तरह तरह के benefit है इसको इसको इस्तेमाल करने के क्या कुछ वो मैं आपको बताऊगा कैसे for example अगर मैं आपसे कहूँ कि एक सवाल sir cheating मैंने invested at 20% per annum for 2 years अगर 15,000 रुपे 20% के इसाब से 2 साल के लिए निवेश किये गए तो interest कितना है sir आपने अभी कहा मैं आपके बात चल रहा हूँ क्योंकि आप मुझे बहुत गाली दे रहे हो तो आपने कहा कि compound amount निकाल देओ मैं निकाल दिया मैंने कहा कैसे sir p whole into 1 plus r by 100 to the power t करक मैंने का sir मैंने जो principle दिया है वो 15,000 है 1 plus r जो है वो 20 by 100 है क्योंकि r 20% है और time मुझे sir 2 साल है तो to the power 2 एक second अगर आपको सच में derivation देखना है तो मेरे लिए इसको cut करके बिना cut करके रख सकते हो हा sir अगर मैं 1 plus 20 by 100 करूं तो 100 plus 20 क्या ये 120 by 100 दिखा इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि 15,000 into 120 by 100 का square यानि कि 120 by 100 दो बार आ गया हा sir अब इस formula के पीछे का derivation मैं आपको कहना चाहता ह हा sir derivation बता हूं क्या अगर मैं आपका आंक बंद कर दो कि ये formula भूलो और सिर्फ मैं जो कह रहा हूं उसके उपर ध्यान दो उपर कोई ने देखागा सिर्विदर कि मैंने 15,000 रुपे दिये आपको सालाना bank 20% देता है तो आपका पैसा में जब bank 20% और जोड देता है तो यहां तक तो bank ने सिर्फ एक साल के लिए 20% बढ़ा के दिया था अब एक और साल लखोगे तो जो पैसा था क्योंकि amount के उपर ही अब interest मिलेगा जो पैसा था वो again 20% बढ़के 120% बन गया तो यही जो है यही आपका जो basic knowledge है population वाला सवाल कि 20% बढ़ाने के लिए आप क्या कर जाते हैं इसलिए यह formula में minus होता है तो क्या आप लोग अगर इतने talented हो तो इतना सारा चीज ना लिखे मेरे लिए एक चीज इन सब का conclusion लिख सकते हो sir conclusion क्या कुछ अच्छा बताने वाले हो शायद मैंने का हाँ बिलकुल sir बताओ इंतिजार है आपका मैंने का अगर formula में अं 1 by 5 5 पांच पार्ट में एक पार्ट बढ़ाने से जो value है वो 6 by 5 times हो जाता है 5 में एक बढ़ा दोगे तो 5 को 6 बना दोगे इससे मैं क्या कह सकता हूँ कि suppose मैंने 15,000 रुपे दिया था अगर मैंने इसको 20% 5 में से एक पार्ट बढ़ाया तो 5 में एक जोड़के 6 बटा 5 बन क्या होगा ये पहले साल के अंत ता लेकिन और एक साल दो साल रखा गया और एक साल के बाद ये 5 से 6 होके 6 बटा 5 बन गया होगा अगर आपको ये परसेंटेश चैप्टर पढ़े हो तो आसानी से समझ में आएगा नहीं तो बेस पूफोफों के तरह 20 में काटके 6 बटा 5 इ और अंत में रेजल्ट 25 में यहां पे जब 6 बार जाएगा तो 216 में जब 20 आजाएगा ये अमाउंट है ये हमारा अमाउंट है और नियम अनुसार जब मुझे इंट्रेस्ट की रिक्वर्मेंट है तो इस अमाउंट से मुझे अपने दिये हुए प्रिंसिपल यानि कि 15,000 क हटा देते हैं तो जो हमारा कंपाउंट इंट्रेस्ट निकल के आ जाएगा वो 6,600 अप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा क्या आपने M1 देखा था हा सर वो है क्या ये मेथड वन है पहला मेथड जो की फॉर्मूला ओर और फॉर्मूला का बेसिक अप्रो कैसे M2 और M3 एक साथ आएंगे मैं आपको बता रहा हूँ अगर आपको ये confirmation मिल ही चुका है कि आपके पहले साल भी 20% बढ़ने वाला है और अगले साल भी और 20% बढ़ने वाला है तो अगर मैं 20 के उपर 20% दो बार बढ़ा के overall percentage change कितने का हो रहा है अगर वो निकाल एक method निकलेगा मैंने रहा किसरो बार बार percentage change होने के कारण जो overall percentage change जानने का method है overall percentage change जानने का method है वो भी हम सर लगा सकते है मैंने का उसको क्या का जाता है सर बार बार एक के उपर एक, successive percentage सर, successive, मैंने का हाँ, चिल्लाओ, मन बताओ, सर, successive भी लगाया जा सकता है, क्या मैं आप से एक सवाल पूछ सकता हूँ, हाँ सर, यह successive percentage, कितने तरीके से लग सकता है, सर, कितने तरीके से, यह दो तरीके से लग सकता है, M2, जो की होता है, AB मेठ़, सर, यह क् formula भी जानते हो, हाँ sir AB कब लगाना होता है, जब values काफी खुबसूरत होते हैं, 20, 25 30, 40, 50, तब यह और ratio कब लगाए जाता है, जब basic percentage values हो, 12.5% मुझे पता है 1 by 8, 16.66% 1 by 6, 14.28% 1 by 7, जब गंदे-गंदे decimal आएंगे, मैं इसको avoid करूँगा इसको जाऊंगा, और जब खुबसूरत value जाएंगे, मैं इसको avoid करूँगा, इसको आऊंगा, तो इसलिए मैंने कहा था, हर एक methods के अपने-पने खुबसूरती होती है, अगर मैं उस इसाब से बात करूँ, तो यहाँ पर AB method के इसाब से हमारा answer कैसे आएगा, AB method हमें कहता है कि अगर आप पहले एक चीज को x% से बढ़ाते हो, फिर आप अगर उसके उपर और y% बढ़ाते हो, तो plus x plus y, plus जो 2% से बढ़ाते हो, उनका product बटे 100 कर दो, आपको overall कितना % से वो चीज बढ़ रहा है, वो पता चल जाएगा 40 और ये 4, 44% दिखा, सर इससे आप क्या conclude कर रहा हूँ, इससे में ये conclude कर रहा हूँ, कि overall जब मैं 20-20% करके एक साल, दो साल तक बढ़ाया, तो दो साल तक ये पैसा 44% बढ़ गया होगा, सर जो 44% बढ़ गया, वो क्या है, मैंने का bank ने दिया है मैंने का, मतलब सर इंट्रेस्ट, मैंने का, बिल्कुल सही तो सर 44% का अगर इंट्रेस्ट है तो वो इंट्रेस्ट जिसके उपर लगा है, वही निकाल देंगे, तो काम खाता, मैंने का ये जो overall बढ़ रहा है, ये overall कितने उपर बढ़ रहा है, सर जो हमने पूरा का पूरा 15,000 दिया, उसने कहा, इसके उपर 2 साल में 44% तुम्हें देंगे, तो इंट्रेस्ट कितना आएगा जो 15,000 का 44% का वैल्यू होगा, वही इंट्रेस्ट होगा 2 साल तक, परसेंटेज के साथ 2-0 काटा, 44 into 15 660, और उस followed by 10 6600, सर मिराकल, मिराकल मैंने का, क्या, सर यही answer आयता, अरे method change कर रहे हो सवाल नहीं, तो उत्तर भी बदलेगा नहीं लेकिन सर, मैंने का, हाँ ये method कैसे लगाएंगे ये ratio आला, मैंने का, मैं बताता हूँ क्या आप सभी को बता है कि 20% का मतलब, एक बटा पांच है, हाँ सर अगर एक बटा पांच है मतलब, आप अगर पांच जमा करोगे तो एक साल के बाद आपको 6 मिलेगा मतलब, first year आपका यही scenario बना होगा, principle अगर आपने 5 दिया होगा, तो एक interest के साथ आपको जो amount return में मिलाओगा, वो 6 मिलाओगा क्योंकि एक का interest 5 के उपर मिल रहा है लेकिन ऐसा 2 साल के लिए हो, तो दूसरे साल भी आपका जो पैसा 5 हुआ करता होगा अगर account पे, तो वो 2 साल के अंत होते होते 6 का बन गया होगा अब मैं आपको दिखाना चाता हूँ, this is first, this is second और यहाँ पे मैं क्या लिखने जा रहा हूँ, बहुत important ही यह चीज यह चीज आपको clarity कोई नहीं दे पाता है मैं पूरी देने की कोशिस कर रहा हूँ after 2 years is there any difference between second year and after 2 years, yes second year मतलब दूसरे साल में जो भी पैसा 5 हुआ होगा वो 6 बन गया होगा, दूसरे साल में और 2 साल के बाद क्या हुआ होगा इन दोनों का multiply कर दो मतलब 25 से आपका पैसा इन दोनों को multiply कर दो 36, ना ना ना, सर यह क्यों multiply किया, वो भी reason बता हो, मैंने का सुनो या, attention डालो क्या आपने सुना है कि अगर मैं आपको A is to B 3 is to 2 देता हूँ और B is to C 4 is to 5 देता हूँ हाँ सर, हाँ तो अगर मैं आपसे A is to B is to C पूछूँ, तो आप कैसे निकालते हो सर में बताते हूँ, मैंने का हाँ सर 3, 2, मैंने का हाँ और 4, 5, मैंने का हाँ क्या आपको पताईए मैंने ratio में पढ़ाय हुआ है कि यहाँ पे हम कौन से value को लाते है इसी value को लेके आते और यहाँ पे हम कौन से value को लेके आते यहाँ पे हम इस value को लेके जाते है और ultimately product करके 4 तिया ये 12 और यहाँ पे ये 8 और यहाँ पर यह 10 बनाते हैं इसके बीच का रेशियो और मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ कि इसके पीछे का reason भी मैं बता चुका हूँ कैसे कि भाई साब अगर यह 3, 2 और यह 4, 5 है तो इसको दोनों जगा बराबर करना है वो basic method अभी मैं उसके पास नहीं जाओंगा तो sir आप conclude क्या करना चाहता हूँ मैं जो करना चाहता हूँ वो सुनो अगर A, B, 5 is to 6 है ओके sir मैं समझ रहा हूँ आपके बाद और B is to C, 5 is to 6 है तो A is to B is to C कितना है sir यह क्यों निकाल रहे है क्योंकि मैंने पहले अपने पैसों को A से B यानि कि 5 से 6 किया ओके वो 6 तो हो गया लेकिन मैं अभी भी मानता हूँ कि अगर वो अभी भी मेरा 5 ही है तो वो एक साल के बाद again 6 बनने वाला है मतलब मैं अपने ही इस पैसों को एक बार 5 से 6 फिर 5 से 6 करना चाहता हूँ तो अगर मैं आपसे A, B, C का combine ratio पूछू तो आप ऐसे निकालोगे यहाँ पे क्या लाओगे भाई लोग सर 5 और यहाँ पे क्या लाओगे भाई लोग 6 forget about this जानते हूँ यह जो 25 और यह 36 है वो क्या है सर क्या है यह वो है जो आपने दिया था और यह वो है जो आपका पैसा बन चुका है कब दो बार यह process लगने के बाद तो भाई साब इसको इतना दिल पे ना ले ना मैं बस मैं जब chapter complete करता हूँ मैं सब बताता हूँ यह मेरा सबसे बुरा बात है कि मैं सब बताता हूँ इसलिए चीजें आपको जो जानने नहीं चाहिए भी मैं बता देता हूँ लेकिन यही राज है जिसके चलते आपको 5, 5, 25 और 6, 36 मिलना चाहिए जो कि यहाँ पे मिला है आपको कुछ नहीं सोच रहा पहले साल 5-6 होगा होगा दूसरे साल 5-6 होगा क्योंकि कोई मुझे कमेंट कर देगा तो मुझे अच्छा नहीं लगए न किसी से सीख के आगे होगा तो मैं बता देना चाहता था तो 25-36 हो गया क्या मैं आज से एक सवाल पूछ सकता हूँ सबसे सरल डेफिनेशन कमपाउंड इंटरेस्ट का हाँ सर पूछो वो क्या है जो एक्स्ट्रा बैंक आपको देता है वो ही आपका इंटरेस्ट होता है अगर मैंने 25 दिया है और 2 साल के बाद वो 36 बना है तो एक्स्ट्रा इसी बेच मुझे मिला कितना सर 11 यही कमपाउंड इंटरेस्ट है हाँ सर यही है यही है आपने बताया था अगर मैं यही निकाल दो तो काम खतो सर यही निकाल दो काम खतो मैंने का कैसे निकालेंगे सर कैसे निकालेंगे जो प्रिंसिपल 25 पार्ट का आपने दिया है यहाँ पे लिखा रखा है, वो सवाल कर इसाथ से कितना था, सर वो तो 15,000 था, सही पकड़े हैं, अगर 25 पाट 15,000 होता है, तो एक पाट कितना होता है, सर एक पाट 600 होता है, अगर एक पार्ट 600 क्योंकि डिवाइड करोगा ना 15,000 बटे में 25 तो एक पार्ट 600 तो यह जो 11 पार्ट का इंटरेस्ट है वो कितना होगा 11 इंटू 600 यानि कि 6000 हाँ हाँ miracle तो इस तरीके से जाओ या इस तरीके से जाओ बात देखे हैं लेकिन एक future method इस तरी method जो आपको अभी इसके बारे में बिलकुल नहीं सोचना बस future में जब इसका इसका इस्तमाल आएगा मैं बताओंगा लेकिन इसको भी हर जगा लगा सकते लेकिन इस थावाल के लिए तो थोड़ा time consuming हो सकता है आपको सबसे पहले इस method को लगाने के लिए rate पे ध्यान देना है जो कि कितना था 20% जो कि कितना लिख सकता हूँ 1 by 5 ठीक है सर ठीक है अब आपको ये वाला अपना base लेना है ठीक है और base का power करना है कितना power जितना आपका time सवाल में दिया हो सर इस सवाल में तो 15,000, 20% दो साल के लिए दे रहे थे तो time अगर 2 है तो base का power 2 यानि कि 5 का square करूँगा और 25 निकालूँगा सर ये 25 निकाल के आप क्या कर रहे हो ये 25 मेरा assumed principle होगा and do you know इस से क्या calculation smooth होगा सर क्या अगर मेरा assumed principle 25 पार्ट का है मैं आप सभी से एक सवाल पूछना चाहता हूँ पहले साल इसी 25 के उपर 20% यानि कि 1-5 इंटरेस्ट मिले होगा हां सर इसका 1-5 इंटरेस्ट मिला होगा 25 का 1-5 होता कितना है तो सर मुझे 5 पार्ट का इंटरेस्ट मिला होगा लेकिन मैंने अभी आपको कहा जब 100 पे 10 का इंटरेस्ट लगके 110 होगया तो 100 पे भी इंटरेस्ट मिल रहा होगा और 10 पे भी इंटरेस्ट मिल रहा होगा पढ़ा है था similarly second year में मुझे principal 25 का भी 1-5 मिला होगा यानि कि 5 और उससे पहले अगर कोई भी इंटरेस्ट है यानि कि इस इंटरेस्ट के उपर भी 20 परसेंट यानि कि 1-5 मिला होगा इसका 1-5 कितना है सर 5 का 1-5 1 है सर आप कहना क्या चाहते हो मैं कहना यह चाहता हूँ कि मुझे total इंटरेस्ट कितना मिल रहा है 5, 5, 10, 1, 11 सर यह तो 11 का इंटरेस्ट मिला यही निकालना तो है लेकिन कैसे मैंने कहा यह जो अजे उंडर प्रिंसवल 25 पार्ट का है सवाल के इसाथ से तो यह 15,000 था न हाँ सर यही तो एक पार्ट कितने का चल ला है सर 600 यहाँ पर भी सेम है सेम है सेम ही मेथा सब सेम है तो 11 पार्ट का जो इंटरेस्ट है वो कितना होगा हाँ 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 मिरेकल मिरेकल तो मेथाड चाहे तुम जो भी लगाओ यह 3 मेथाड होता है आपका अंसर वही होगा लेकिन क्या आप सभी को रेश्यो वाला मेथाड जबरदस तरीके से क्लियर है अगर नहीं तो मैं करके दिखाता हो टेंशन ना लिजेगा डॉब या पैंस एंड जस्ट काइंडली लिसन दा एक्स्प्लेनेशन अफ दिस पटिकुलर क्वेशन उसने कहा मुझे कंपाउंड इंटरेस्ट बताओ अगर हम 15,360 रुपीस 37.5 परसें पर आनाम के इसाथ से 3 साल अब ट्री तो मैंने भूलने के लिए कहा ट्री में जब बताओंगा आपको समझ में आ जाएगा वो कैटेगोरी जब पटिकुलर सेकेंड यर थर्ड यर फोर्थ यर ऐसे का इंटरेस्ट चाहिए होगा तब ट्री जाएंगे पटिकुलर यर का लेकिन यहाँ पे मुझे ट्री नहीं जाना और 37. 37.59 रास्ता रोक दिया AB मेथड का क्योंकि AB मेथड में नंबर खूपसरत होने चाहिए 30, 25, 40 ऐसे वैल्यूस या तो मैं रेशो से करूँगा या तो मैं बेसिक से करूँगा आपकी मर्जी आप जिदर से जाओ लेकिन जब आप बेसिक से जा रहे हो तो आप क्या कर रहे हो आपने जमा किया 15,360 अरे बेसिक जो वही है फॉर्मुला वही है ट्रेडिशनल वही है इसके उपर 37.5% 37.5% यानि कि 3 x 8 का इंट्रेस्ट मतलब 8 दोगे तो 3 का इंट्रेस्ट मिलके 8 को 11 बना दिया जाएगा हर साल पहले साल 8 को 11 बना दिये 11 बटे 8 तीन साल तक उसको 11 बा अब बेनिफिट मिला कि आप अगर इसके उपर एक रोक लगा देते माइनस वन तो आपको अभी से इनका गुना इनका गुना करके माइनस वन को खोलना पड़ता इंट्रेस्ट निकालने के लिए लेकिन यह अब इनके साथ डारेक्ट कट सकते हैं 8 में काटोगे 1,9,8 में क काटेंगे 30 एक तीन तीन एक इसका क्यों और उसमें तीन गुना तीन नो नो तीन शुन्या यह आपका क्या निकला अमाउंट लेकिन इंट्रेस्ट के लिए मुझे इसी अमाउंट से अपने दिये हुए प्रिंसिपल 15,360 को माइनस करना पड़ेगा और जब मैं माइनस करू तर अगर आप में से किसी ने अंसर निकाला हो है जबरदस चल ले ही आपकी तेयारी लेकिन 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 इस बीना स्टेप के कि माइनस के बगेर क्या मैं इस कवाल का अंसर दे सकता हूँ? क्या आपको पता है कि अगर आप बेस आठ का प्रिंसिपल दोगे तो उसमें तीन का इंटरेस्ट मिलके आपका पैसा पहले साल 11 होने वाला है दूसरे साल भी आपका पैसा 8 से 11 होने वाला है दो साल भाई सा बार बार लिख रहा हूँ इसका रीजन है आफटर टू यर्स बार बार लिख रहा हूँ इसको मेंशन करना आपका पैसा अरे यार तीन साल था ना अभी गड़बड करता पूरा तो थर्ड यर में भी आपका पैसा 8 से 11 होगा तो तीन साल बाद आपका पैसा 512 में से इतना होगा क्या बता सकते हो कितना extra interest मिल रहा है सर 12 में 19 जोडेंगे और 5 में आप यहाँ पे 8 जोडोगे 819 पार अगर मैं निकाल दूँ तो question खतम लेकिन निकालेंगे कैसे उसके लिए कुछ तो जानना होगा सर ये जो आपने 512 का principle नहीं दिया सवाल कह रहा है ये 15,360 है मैंने का बहुत सही क्या 500 का 3 गुणा 15,12 का 3 गुणा 36 ये 3 गुणा में 0,30 गुणा दिखा सर एक पाट 30 कुणा हुआ तो ये जो 819 पाट का interest है इसका 3 गुणा 800 का 3 गुणा 24,19 का 3 गुणा 57,27 शुन्या कोई amount ना निकालो कोई minus करके interest ना निकालो क्या मैं direct कर सकता हूँ ये दोनों method साफ है सभी का basic जाओ ये जाओ लेगिन धीरे-धीरे basic का पत्ता कटेगा कब मैं ले के आ रहा हूँ उसने अभी game काट दिया पूरा basic का कैसे अब उसने ये नहीं किस सवाल में principle दिया और interest पूछा उसने कहा कि जो compound interest एक certain sum जब हम invest करते हैं इस rate of interest से 3 साल के लिए तो interest इतना निकल के आता है मुझे वो sum जो आपने जमा किया था मैंने का करते हैं कुछ कैसे अब अगर इसका basic करोगे तो आप एक बार लिखो एक बार basic लिखो जल्दी कि ऐसा होगा x x में 16.66% 7 by 6 7 by 6 amount देता फिर भी तुम्हारे लिए कोई benefit होता लेकिन उसने game कर दिया interest क्या आपको अंदाजा लग चुका है कि basic कितना खातरनाक घातक है और paper में सवाल ऐसे ही आएंगे सर अगर आप ratio से इतने obsessed हो तुर अब बता ही दो मैंने का भाई साब rate चल ला है 16.66% का जो की 1 by 6 होता है होता है सर प्रिंसिपल से amount तक का सफर आपने तेय किया 6 दोगे तो एक interest के साथ 7 मिलेगा कितने साल तक 3 साल तक यह multiply होगा तो 216 यह multiply होगा तो 343 सा जानते हो मैं आपसे talented हूँ मैंने का कैसे मैंने 3 साल देखके ही cube मार दिया 6 का cube 216 7 का cube 343 मैंने का समय रहते सुधर जाओ जब नहीं बोला गया मत करना भाई ऐसा कर रहा है तो आपको भी वही करना होगा क्यूं क्यूंकि समय रहते है आ आप cube कर सकते हो square कर सकते हो 4 साल के लिए 4 दुबार 4 कर सकते हो क्या आपने देखा यहाँ प्रिंसिपल से यहाँ तक पहुंचते वक्त जो extra interest मिला वो 127 पार्ट का है हाँ और इसी interest के बारे में चर्चा की गई है कि यही 3810 है क्या आपने एक चीज देखा कि 100 का 3 गुना 327 का चल दा है हाँ तो आपको जो sum पूछा था वो sum 216 पार्ट का है तो 216 का 30 गुना कितना होगा 648 में followed by 1.0 कितना असान है भाही बताओ कितना असान है भाही बताओ जरा अगर आपको amount भी पूछता तो भी इसका 30 गुना कर देते 0, 9, 12 और यह 10, 10,290 कुछ जादा नहीं होग तो ऐसे तरीके से ratio अप्रोच से आप ऐसे क्या धूएं धूएं सवाल कर सकते हो सवाल को pause किया एक बार try किया मेरे पास समय नहीं है मैं explain करना चालू किया 20,000 रुपे बौरो किया गया दो साल के लिए तो compound interest कितना होगा अगर जो interest पहले साल के लिए वो 15% हो गया, game हो गया, square q वाला game और नहीं चलेगा पहले साल के लिए interest 15% और दूसरे साल के लिए interest 20% सर यहाँ पे आप मुझे क्या suggest करना चाहते हो पहले मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ कि अगर आप basic जाओगे, एक बार last basic दिखा रहो और मैं दिखाओंगा नहीं basic समय नहीं है मेरे पास क्या मैं यह कह सकता हूँ कि मैंने 20,000 जमा किये हा सर, क्या आपको पता है 15% का मतलब 3 by 20 होता है, हा सर यह तो होता है सर नहीं पता मुझे 15 by 100 लिखो, 5 में कट करो 3, 5 में कट करो 20 और अगर आपको 20 में 3 का interest मिलेगा तो basic कहता है 20 को 23 बना दिया गया होगा, 3 पांट बढ़ा के और दूसरे साल के लिए 20% 1 by 5 का interest मिला होगा, तो 5 से 1 बढ़के आपका पैसा 6 बटा 5 हो गया होगा और जब आपने इसको काटा पिटी क्या होगा, 20 इंटू 5, 100 इसके 2 0 से लपेट लिए, 6 दूनी 12, 23 इंटू 12 कितना होता है, 230, 46, मेरे ख्याल से 276 और उसमें 2 0, यह आपका total amount है और इसे amount से जब आप 20,000 का अपना principle minus करोगे, तो answer आपका आना चाहिए 7600 मेरे ख्याल से लेकिन basic में आपने एक चीज problem fix किया, कि वो बार-बार आपको minus करने पर थोड़ा मजबूर कर रहा है, हाई या ना तो क्या मैं कुछ दूसरा अप्रोच लगा सकता हूँ, यहाँ पर AB लगा सकता हूँ, क्योंकि values कुपसुरत है यार, 15, 20, 25, 30, 40, ऐसे values में AB बहुत जल्दी answer देगा, कैसे, पहले साल 15 बढ़ाना है plus 15, फिर अगले साल 20 बढ़ाना है plus 12, plus 15 into 20, बटे में 100 जब आप करोगे, 20 काटोगे 5 बार, 5 काटोगे 3 बार, यह हो जाएगा आपके पास 35 और यह 3, यानि कि overall 38% का interest मिलने वाला है, किस के उपर? 20,000 के उपर, तो अगर मैं 38% भी 20,000 का निकाल दू, percentage के साथ 2-0 कटा, 38 का double 76 और double 0 आपका answer आपके सामने, green color में, अब आपका answer आएगा red color में, हाँ ह 20,000 का interest मतलब 1 बार, 5 यानि कि आपके पैसों को, 5 पार्ट में से 1 पार्ट बढ़ा के 6 करने की बाद चल लिए, दूसरे साल, और 2 साल के बाद आपके पैसों को कहां तक पहुंचा दिया गया है, 100 से लेके, 120 और यह 18, 138 तक पहुंचा दिया गया है, तो इसी दौरान आपक पैसों में interest कितने का मिला है, 38, क्या इसी की तलाश है, हाँ सर, जो 100 का principle तुमने दिया, वो सवाल में कितना था, 20,000, तो एक पार्ट कितने का चलना है, 200, सिर्फ 2,0 कटने है, तो यह जो 38 पार्ट का interest मिलेगा, वो कितना, वाई साब कितने methods दूँआ, और methods लोगे, इसको भी tree में कर सकते हो, कुछ भी method लगा, मुझे उससे कोई मतलब नहीं, अगले सवाल पर चले, अब आपके पास एक और सवाल है, खुरापात, अब मैं आप सभी से request करूँगा, कि please, जो भी सवाल आपके सामने डिस्पले होगा, इसलिए मैंने side में रखा है, ताकि मैं उस सामने ना आजाओ, एक बार pause करके आपको खुद ट्राय माना है, फिर हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे, ready, the compound interest on a certain sum after 3 years is Rs. 4,200, एक certain sum पे जो compound interest 3 साल के बाद निकल के आ रहा है, वो इतना है, जो interest पहले साल के लिए मिलना है, वो 14.28 है, मैं आपसे वो पूछना चाहता हू यह है कि, और हाँ, यहाँ पे AB का तला बंद हो गया, AB और नहीं लग सकते है, गंदे-गंदे percentage है, जो की basic percentage values है, fraction में convertible है, 14.28% के बारे में जानकरी है, सर, 1 by 7, 27.27% जो interest आपको secondary मिलेगा, इसके बारे में कोई जानकरी, सर, 9.09 का 3 गुना, 9.09 होता है, 1 by 11, तो उसका 3 ग 22.22% सर, 11.11% 1 by 9, 22.22% उसका double 2 by 9, क्या आप तुरंट कर सकते हो, क्या, कि सर, 7 से 1 बढ़के मेरा रुपे 8 हो गए, 11 से 3 बढ़के मेरे पैसे 14 हो गए, और 9 से 2 बढ़के मेरे पैसे 11 हो गए, हाँ, अब एक नया चीस और, क्या सर, कितने नया चीस, अब देखो, इन तीनों को multiply करके एक बड़ा value इधर, फिर multiply करके इधर, उन में common अगर होते तो उनको काटते, जबके आपको पता है, इन तीनों को जब मैं गुणा करूंगा 7, 11 और 9, और जब मैं इन तीनों को गुणा करूंगा 8, 14 और 11, तो 11 तो 11 के साथ कटने ही वाला है, 7, 14 को दो बार काटने बचेगा यहाँ पे 9 और बचेगा यहाँ पे 16 तो पूरा multiply करने के requirement नहीं, और यह भी एक unnecessary step है, इसको भी आपको लिखना नहीं है, तो कैसे करेंगे, जो buy side और die side cancel common दिख रहा है, काट तो, साथ में काटोगे कितने बार, दो बार, 11, 11 चला गया, 8 दुनी, 16 और 9 अकेला, आपका पैसा 3 साल के बाद 9 से 16 हो रहा है, मतलब कितना बढ़ा, 7 यही interest है, और सवाल के अनुसार आपको interest कितना दिया है, 4,200, अगर 7 बराबर 4,200 तो क्या 1 बराबर 600 मिला, अरे 4,200 divided by 7, 1 बराबर अगर 600 तो आपको पूछा गया है, principle जो मूल लाशी आपने दिया था, वो जब मैंने इस सफर की शुरुआत की थी, जब मैंने पहली बार आपको यह सब चीज़ें बताये थे, तो सच बताओ, दिमाग में घुसा था, नहीं न, लेकिन कसम खाओ, अभी से 3 questions ही हमने solve किये हैं, और आपका confidence शरम पे है, क्यों? आपने समय दिया, ना कि मुझे, बलकि खुद को, और इस concept को learn करने को, तो प्लीज, ऐसे ही मुझे और इस concept को learn करने के लिए आगे समय देते रहिए, काफी कुछ इस session में आप लोग सीखने वाले हैं, और बीच-बीच में समसा, like और share करते रहेगा, यह request है, जो compound interest है, 24,000 उपे हैं, बढ़िया question, अब मैं आपको यह पढ़ाने वाला हूँ कि जब time ऐसे गंदे-गंदे चीजों में दिया होगा, तो क्या होगा, time अभी गंदा हो गया ना, 2 साल, 4 महीने, कभी धाई साल दे सकता है, धाई साल तो आसान था, फिर भी मैंने complex वाला लिया, 2 साल, 4 महीने, मैं करूंगा, कैसे करूंगा, मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले, जब मैं 2 साल, 4 महीने की बात कर रहा हूँ, तो क्या, आप सभी को यह पता चल गया, कि पहला साल complete invest किया गया, दूसरा साल भी complete invest किया गया, तीसरा साल invest ना करके, उसके सिर्फ 4 महीने के लिए invest किया है, यह idea आप सभी को clear है, हाँ सर, अगर हमारा rate of interest 15% का चल रहा है, तो सर मुझे पचा है 15% 3 by 28, मैंने का कैसे, 15 बटा 100 लिखा, 5 में काटा 3, 5 में काटा 20, तो पहले साल आपका पैसा 20 से 3 बढ़के 23 होगा, यह पहला step clear है, first year, first year, second year भी आप complete invest कर रहे हो, तो 15% तो मिलना तय है, यानि कि 3 बटा 20, मतलब 20 से लेके 23 बनाय जाएगा, हासर, लेकिन तीसरा complete साल आप invest नहीं किये, अब 4 महीने ही आप invest कर रहे हो, अब मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, मैंने आप से कहा कि तुम मेरे लिए 1 साल काम करो, ओके, और मैं तुम्हें 15 रुपे दूँगा, लेकिन तुमने मेर लिए सिर्फ 4 महीने काम किये, क्या मैं तुम्हें 15 रुपे दूँगा, नहीं, मैंने का मजाक मत करो, नहीं दूँगा, वो मुझे मत बताना, कितना दूँगा तो फिर, सर, ये तो गुरा बढ़िया बैलंस होगा, मैंने का कैस है, एक साल जो होता है न सर, वो 12 महीने होते ह मैंने का हाँ, अगर आपने मुझे commitment किया, क्या 12 महीनों में मुझे 15 मिठाई देंगे, 12 महीने अगर मैं काम किया, तो आप मुझे नियम अनुसार हर महीने के 15 बते में 12 मिठाईया, यानी कि अगर आप इसको cancel करें, या एसा ही रखो, क्योंकि आप Unitary में तो Direct करोगे, 15 बते काटोगे तीन में काटोगे पांच क्या आपको ये यकीन हो चुका है कि भाई साब ये सब परसेंटेज की बात चल लेई थी मतलब अगले साल आपने complete निवेश नहीं किया आपने सिर्फ और सिर्फ चार महीने निवेश किया जिसके चलते आपको पूरे 12 महीने का 15 परसेंट नहीं चार महीने का जो हिस्सा बनता है 5 परसेंट ही दिया जाएगा 5 परसेंट को अगर आप कैंसल करके देखो तो एक बटा 20 होता है 5 by 100 लिखके देख लो मतलब अगले फेज में क्योंकि अब यह साल नहीं रहा तो साल तो कहना गलत होगा अगला जो भी टाइम पिरियोड टेनियोर है उस टेनियोर में आपका पैसा 20 से एक बढ़के 21 होने वाला है क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ पूछो सर अच्छे यहां पर कुछ LHS, RHS में तो common दिखनी रहा नहीं सर नहीं दिख रहा तो आपका पैसा 8,000 से यह 5,29 है हाँ उसका 21,10 5,29 का डबल कितना होगा 10,58 में एक 0 और उसमें एक 5,29 और क्या आपका पैसा आपको देख रहा है इतना होता हुआ हाँ सर, कितना होता हुआ तो देखी रहा है मैंने का सुनो मेरी बात इतने से इतना हुआ तो आपका एक्स्ट्रा कितना मिला 3,109 पाट का इंटरेस्ट है मैंने का यही इंटरेस्ट आपको निकालने के लिए सवाल पूछा है हाँ सर, यही कंपाउंड इंटरेस्ट हमें निकालने के लिए सवाल में पूछा है मैंने का कैसे निकालेंगे, सर देखो न वो जो पैसा इंवेस्ट कर रहा है वो दिया है 24,000, मैंने का यही जो 8 पाट इंवेस्ट है वो ही 24,000 दिया है क्या हा सर तो एक पार्ट कितने का चलना है? सर एक पार्ट तीन का चलना है गुणा करके देखो, तो जो इंटरस्ट आपको मिलेगा वो कितना होगा? सर इसका तीन गुणा इसका 3 गुणा 93, इसका 3 गुणा 27 आप मैं से जितने लोग वने 93-27 option number B को अपना answer मार क्या होगा, hats off, keep it up goes up, जब अर्दस चल लही है आपकी तैयारी अगर आप इसको basic से करते तो क्या करते 24,000 15% 3 बटा 20, यानि कि 23 बटा 20 बनाना, फिर 15% यानि कि 23 बटा 20 बनाना बट अगले बार आप सिर्फ 4 महिने के लिए इंवेस्ट करें, तो 5% यानि कि 1 बटा 20 बढ़ाओगे, तो 21 बटा 20, ये calculate करके देखोगे ये आपको amount मिलेगा इसे amount में से आपका दिया हुआ 24,000 घटा दोगे, तो आपको again आपका compound interest निकल के आजाएगा, लेकिन अगर मैं इसको AB में करूंगा तो क्या होगा, AB में कभी भी 3 साल के लिए try मत देना AB में कभी भी 3 साल के लिए try मत देना, सर यहां तो 3 नहीं है, अरे 3 phase तो है ना, 2 साल complete और 4 महिने कभी तो है ना, तो 3 बार AB लगाना ना, तो 3 बार AB लग तो सकता है, कैसे? पहले 1-2 को लगा देना, जो effective आएगा उसको 3rd के साथ लगा देना, AB में कोई sequence वगरा कुछ matter नहीं करता है, यह मैंने percentage में पढ़ा है but still, 3 बार में AB लगाने से चीज़ें complicated हो जाते है but, AB के कुछ conclusions आपको याद रखने होंगे sir, कुछ conclusions मतलब point to be noted, star mark लिखना start करो अगर 10% rate of interest में invest किया गया है तो 1 साल के लिए आपको 10% मिलेगा 2 साल के लिए यह भी लगा के देखना, 10 plus 10 plus 10 बटा 10 into 100, 21% मिलेगा बाई हाट होना चाहिए 3 साल में आपको 33.1% मिलेगा और 4 साल के लिए आपको 46.41% मिलेगा क्या यह सब कुछ दिख रहे हैं हाँ, मुझे तो लग रहा है screen में पुरा visible है 4 साल तक और 20% का scene एक बार लिख दे रहा हूँ अगर 20% का rate of interest चल रहा है तो 1 साल में तो 20% मिलेगा 2 साल में 44% मिलेगे 3 साल में 72.8% मिलेगा इतना याद रख सकते हो मेरे लिए पक्का भरोसा रखो अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल पर देखते हैं क्या है question को एक बार try मार ना और क्या try मार होगे question सुरू होने से पहले ही आप लोग का खतम हो गया half yearly concept भाई लोग half yearly concept कर पाओगे हो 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 जल्दी sir जो previous question में था वहाँ पे 2 साल 4 महीने था यह मचर बाई साब अलग-अलग घूम रहा है वो पूरा उड़ रहा है पूरा इस previous सवाल में आपको भले ही 2 साल 4 महीने के बारे में जिकर किया गया था लेकिन वहाँ पे भी compounded annually ही चल ला था आपने इसको notice किया half yearly quarterly का अभी तक कोई scene नहीं हो this is the very first question where we are facing the difficulty of half yearly half yearly के case में कभी मढद ना मैं जो बता रहा हूँ ज्यान से सुनना और अभी से back to back में half yearly के questions करके आपको पुरा clear कर दूँगा half yearly के concept को half yearly के concept से आप जितना डर रहे हो जितना इसने दहसक मचा है उसना उसका ओकात नहीं है डिसर्ट नहीं करता बस एक बात बताओ कि अगर आपने 40,000 रुपे invest किये 2 साल 20% के हिसाब से ये 20% तो per annum है जो परसेंटेज में लगा है के दिया है अगर per annum लिखा है तो भी वो सालाना है अगर कुछ नहीं लिखा है तो भी वो सालाना है तो ये तो आपको सालाना मिलना चाहिए लेकिन आपका compounded half yearly क्यो लिखा है मतलब interest 20% सालाना देगा bank ये कहा लेकिन bank ने ये भी कहा कि आपको जो मैं interest दूँगा वो half yearly दूँगा मतलब मैं हर 6 महीने के बाद interest credit कर दूँगा अब इससे सोचो आपके पास क्या benefit हुआ benefit बढ़ा simple है पहले तो इसको समझो कि अगर मैं 100 रुपे bank के उस 20% पर annum के case में लगाता तो bank मुझे 1 साल खतम होने के बाद 120 देता यहां तक बात साफ है लेकिन जब bank कह रहा है कि नहीं मैं आपको साल के बाद interest नहीं बलकि 6 महीने के बाद आपको interest दूँगा तो क्या आप सोच रहे हुँ कि 6 महीने में वो आपको 20% देगा फिर अगले 6 महीने में और 20 इतना लड़ू मत खाओ यार bank मतलब तबाह हो जाएगा आप किस आप लौकरी नहीं कर पाओगे bank तो bankrupt हो जाएगा खुद तो ऐसे cases में क्या होगा एक छोटा सा common sense इस्तमाल करना कि अगर मैंने आपको promise किया है कि मैं साल के end में आऊँगा और आपको 20 topic पढ़ाऊँगा 20 chapter पढ़ाऊँगा लेकिन आपने का कि नहीं सार साल बहुत लेट हो जा रहा है आपको देखे भी न रहा नहीं जा रहा तडप ही ऐसी है तो मैं आपसे कहूँगा कि ठीक है मैं आपके बाद सुनता हूँ मैं 6 महीने के बाद एक बार आऊँगा जब मैं 6 महीने के बाद एक बार आऊँगा तो क्या मैं सारे के सारे 200 के 200 chapters पढ़ाऊँगा नहीं क्योंकि मुझे तो आना और एक 6 महीने के बाद है तो 20 chapter जो है वो बांट दूँगा 10 और 10 and same thing happens in this case also अगर bank ने commit किया है कि एक साल में 20 देगा तो वो अगर 6 महीने के बाद देना चालू करता है तो उसका आधा यानि कि यहाँ पे 10% देगा और यहाँ पे 10% देगा बट बट simple तो नहीं है भाई लोग कि 10-10 जोड के 20 कर दोगे तो सर कुछ benefit होगा बहुत benefit कैसे 100 में 10% जोड के आपका यह पैसा 6 महीने में ही 110 बन चुका है अब अगले 6 महीने के लिए जो 10% का interest मिलेगा भाई लोग compound में तो इस amount के उपर ही मिलेगा ना तो इसका 10% कितना होता है 11 और 11 मिलके 101 क्या आपको benefit मिला यस जस थिंक logically about this benefit why this benefit happened because मुझे एक साल बाद ही एक पूरा interest मिलता लेकिन अब जब 6 महीने के बाद interest मिल चुका है तो बैंक अपने खुद के दिये हुए interest के उपर अगले 6 महीने मुझे interest देगा that's why this 1 रुपी extra interest is accumulated this is the concept behind half yearly so half yearly में आपको ज़्यादा tension लेना नहीं है आपको जो आपको जो annual rate दिया गया होगा उसको half कर देना और जितना time period दिया होगा जितना time दिया होगा उसके double phases में calculate होगा interest कि यहां पे time double लिखना मतलब blunder करना क्यूंकि एक साल के लिए दिया होगा का दो साल बन जाएगा ना double phases मतलब अगर आपने एक साल के लिए पैसा जमा किया तो bank के नियम के अनुसर 6 महीने में interest एक बार और 6 महीने में एक बार तो एक साल में दो phases में दो बार interest मिलेगा दो साल में चार बार तीन साल में हर साल में दो दो करके 6 बार साड़े चार साल में 9 बार तो इसी तरीके से आपको बस जो time in years दिया है उसको double करके phase निकालना है यहां तक बात साफ अगर मैं आप से कहूँ कहा गया अगर यहां तक चीज़ें clear है तो पिछला वाला सवाल आपको क्या कहा गया पिछला वाला सवाल कहा गया है कि मैंने 4000 रुपे जमा किये 20% दो साल half yearly तो interest कितना होगा तो मैंने सीधा उसको एक काम कहा कि अगर तुम्हारा annual rate 20% का चल रहा है तो हर आधे साल यानि कि 6 महिने में मुझे 10-10% का interest मिलेगा पहला step clear है हाँ भाई लो clear अगर time वहाँ पे bank ने 2 साल में हमने जमा किया तो bank हमें interest कितने बार देगा 4 बार देगा अब मैं आपसे एक सवाल कहना चाहता हूँ अगर आपके पैसे 10% 4 बार बढ़ने वाले है तो 10% का मतलब होता है 1 by 10 तो 10 में एक जोड़के आपका पैसा 10 से 11 4 बार होने वाला है और 4 बार होके आपका पैसा 10,000 से 14641 होने वाला है और इतने से इतना होते ही आपको ये पता चल चुका है कि जो एक्स्ट्रा 4641 आया है वही आपका इंट्रेस्ट है और अगर मैं इंट्रेस्ट निकालने के लिए जाओं तो मुझे गिवन क्या था 40,000 का प्रिंसिपल गिवन था 18,564 option number D इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा करना कुछ भी था कुछ भी नहीं rate 20 साल में मिलने वाला था आधे आधे साल में 10,10 2 साल में ने इनिवेश किया half yearly के इसाब से 2 साल में 4 बार इंट्रेस्ट मिलेगा 4 बार 10,10% मिलना यानि कि 10 से 11 होना इतने से इतना होना मतलब इतने का इंट्रेस्ट बाकिया आपके सामने सब कुछ है कर पाओगे सवाल चेंज करते हैं और half yearly में थोड़ा और गुशते हैं एक certain sum invest किया गया 33 और 1 बाई 3 परसेंट पर आनम भाई सार इस percentage के साथ आपका AB वे भी सब ब्लॉक हो चुके है ठीक है AB ब्लॉक हो गया इस previous वाले में आप AB का साहरा ले सकते थे कैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि in short आपको 10% का interest 4 बार लगाना पड़ रहा है न और 10% का interest 4 बार जब मिलता है तो मैंने आपको रटवाया था कुछी देर पहले अपना note खोल के देखो star mark करके 46.41% है 46.41% अपने दिये हुए पूरे 40,000 का जब मैं निकालूँगा तो percentage के साथ 2,0 और point के साथ 2,0 क्योंकि 2 digits से तो 4641 x 4 यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है तो यह भी यही result देता है लेकिन 33.33% आने के साथ block हो गया A-B अगर A-B block हो गया तो इस question को कैसे करेंगे भाई लोग सर इस question को मैं ऐसा करता हूँ कि सर rate of interest आपको दिये हुआ है half yearly interest calculate किया जा रहा है सर question game बदल दिया सर सर annual rate की बात कर रहे हो मैंने का हाँ सर वो तो 33 all 1 by 3% है इसको जितना दोयर तक ऐसे ही देखते रहे होगा टुकुर टुकुर वो और दहसक मचाता रहेगा तुरंत ओके सर गौच्यो अगर annual rate इतना है तो जो half year में मिलता जहेगा वो इसका आधा हो जाएगा हा सर इसका half है अब गलती मत करना कि इसका आधा 2 by 3 बोलना इसका आधा जब करोगे 1 by 3 into 1 by 2 कितना होगा 1 by 6 मतलब आपको हर 6 महिने में 1 6th का interest मतलब 6 में 1 का interest मिलने वाला है point clear अब बात है देड़ साल की मतलब time अगर मैं अपने हिसाब से लिखूँ तो 1 साल 6 महिना 1.5 years है और जो time years में है उसका double करके मुझे 3 phases में interest पाना है यह मैंने प्राफ्ट कर लिया अब जब मेरे पैसे 6 से 1 यानि कि 6 बन के 7 3 बार होगा 1.5 साल में तो क्या मैं कह सकता हूँ कि मेरा पैसा 216 से 343 होगा और इसी दौरान मुझे 127 का interest मिलेगा और इसी दौरान जो 127 का मुझे interest मिला है वो सवाल में हिसाब से कितना है 20580 तो आपको जो ओके सौरी सर क्या हो गया गेम बदल गया क्या हाँ गेम बदल गया क्या उसने वो interest कहा था उसने क्या कहा था amounts to मतलब आपका पैसा बन जाता है 20,580 ये principal था ये amount था मैं अगर इतना दूँगा तो वो इतना बन जाएगा और यही जो वो बना यही है 20,580 क्या आपका दिमाग एक 0 तो last में रखी रहा है और 3 को 6 में गुणा करके यहाँ पर 60 मानदा है नहीं मानदा करके देख लो 300 का 6 गुणा 1840 का 6 गुणा 2040 2040 3 का 6 गुणा 2040 में 18 2058 फॉल्लड बई एक 0 अगर एक पाट साट है जो तो पैसा आपने दिया है वो 216 का साट गुणा है यानि की 1296 में एक 0 यानि की option number A जितने लोगों ने answer का है hats up के बिड़ब गजब सही में जबरदस चल दे ही है आपकी तैयारी उमीद करता हूँ पूरी energy के साथ हम लोग पढ़ रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं या डरार आना आपको semi annually करके semi का मतलब हाफ होता है मतलब यहाँ पर भी half yearly वो बोल लाए कि आपके ओहो question में time दे दिया इस time को थोड़ा skip मारे हैं भाई लो skip it okay this is not the right place to discuss this sir कराओगे तो trust me एक sum of money is invested at 20% compound interest compounded annually for a year okay it would have faced rupees 50 more if interest is compounded half yearly the principle is कितना अब देखो भाई साहाब जब बात चल रही है साल की तो मैं आपसे एक सवाल पूच सकता हूँ कि एक साल में अगर आप मन भी बना लो half yearly के हिसाब से interest लोगे तो कितने बार interest लोगे phases कितने होगे दो और दो phases में जब आपके बात 20 या फिर इसका आधा में उसमें interest नहीं हूँ 10 या फिर इसका double 40 smooth smooth values है क्या आप इससे एक चीज reddit कर पाए कि AB method इस सवाल को काफी खुपसूरत तरीके से बनाने में आपको help करेगा सर बताओ ना मैंने का मैं ही हूँ आपके साथ आपने एक सम इंवेस्ट किया 20% के हिसाथ से आपका interest चल दा है मतलब ये annual rate है जो दिया जाता है वो हमेशा annual rate है और आपने एक साल के लिए invest किया उसने कहा कि अगर हम इसको half yearly के हिसाथ से invest करते तो 50 रुपे जादा मिलते तो बोला गया है principle कितना मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूँ अगर मैं annually invest करता तो साल खतम होते ही मुझे अपना 20% मिल जाता अगर अगर मैं half yearly के हिसाथ से दूँ तो आपको 20 के जगा मिलेगा कितना आधे साल में 10 लेकिन एक साल में कितने बार दो बार फेजेस कितने होंगे दो और हर फेज में कितना इसका आधा 10 तो 10% के हिसाथ से दो बार जब मैं interest हरे रटवाया हूँ 10 का 2 21 बट स्टिल आपके लिए लिख रहा हूँ यार कितना प्यार करता हूँ आपको कि 21% का interest क्या आपने देखा कि इस case में 20% मिलने वाला था interest अपने principle पे इस case पे 21% मिलना है तो इस case में 1% extra interest मिलना है और यही 1% extra जो है वो 50 रुपे है अगर 1% 50 है तो जो मैंने पूरा का पूरा principle दिया है जिसके उपर ये पूरा calculation चल ला था वो तो 100% का होगा एक परसंट जितना 100% उसका 100 गुना और उसका 100 गुना मतलब 50 का 100 गुना 5000 option number भी इस सवाल का सही होता है लेकिन सवाल में आपको जितना खुशी मिली होगी उतना दुख दर्द और पीड़ा भी मिला होगा सर क्यों सर मैं तो सोचा था कि ratio method बढ़िया है और आप भी उमीद दिये थे फिर आप बीच में A-B बोल दिये मैं तो ratio लेके बैठ गया है मैंने का क्यों बैठ गया सर नहीं हो रहा है मैंने का concept clear है सर लग तो रहा है मैंने का नहीं देखो ध्यान से ठीक है सर देख रहा हो नियम के अनुसार आपको 20% का interest मिलने वाला है case 1 20% एक साल में जब मिलता तो 1 by 5 मतलब आपका principle 5 से 1 बढ़के 6 होता क्या यहां तक each and every individual को clear है हाँ लेकिन मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि case 2 में क्या हुआ case 2 में यह हुआ कि 20% जो annual था half yearly में वो 10-10% को मिलने वाला है 10-10% यानि कि 1 बटा 10 और एक साल में 2 phases में 2 बार 10 में 1 का interest जुडने वाला है यानि कि 10 से पहले यह 11 होने वाला है फिर 10 से 11 होने वाला है क्या अब आप धीरे धीरे बहुत धीरे धीरे समझोगे यार अभी 40 question में basic के लेके आया हूँ और साब अला छूटे का chapter पढ़ाओगे कसम से एक बार complete करो पढ़ाओगे तुम तो सर आपके कहने के मुताब़ी case 2 जहां पे half yearly चलना है वहाँ मेरा पैसा 100 से 121 हो गया होगा सर मैं कुछ थोड़ा confused नूँ मैंने कहा क्यों सर यहां मैंने पैसा दिया 5-6 यहां पैसा दिया 120 इसको relation में कैसे लाओ मैंने कहा तुम case 1 या case 2 जिसकी भी बात करो जो पैसा आपने दिया है वो तो बराबर ही होगा न हाँ सर वो तो बराबर ही है यहाँ पे जो दिया है और यहाँ पे जो दिया है उनको अगर मैं बराबर कर दूँ तो सर कैसे क्या 5 को 100 बनाया जा सकता है ये सर मैंने का हाओ सर एक 20 का गुना करके LCM यही होता है न हाँ सर तो ये बन जाएगा 100 और ये बन जाएगा 120 भी सर, मैंने का, क्या, आप तो देव मानुष निटे, मैंने का, क्यूं? सर, ऐसे case में, जब principle बराबर होचुके हैं, case 1 में, मुझे 20 का interest मिल रहा था, case 2 में, मुझे 21 का interest मिल रहा है, तो case 2 में case 1 से 1 interest major मिल रहा है, और वही 50 रुपे है तो अगर मुझे प्रिंसिपल की बात कीज़े तो इसको निकालो या इसको क्योंकि दोनों तो एक ही है न तो वो तो आना ही 5000 ही है मैंने का क्या ये चीज इच अन एवरी इंडिविजल जो ये शेशन देख रहा है उसका क्लियर है दबा के लाइक और शेय थोड़ा हट जाओंगा अभी क्वेशिन को लिखके अभी मुझे रिकॉल हुआ कि आप लोग स्क्रिंशॉट लेने में प्रॉब्लम हो रहा होगा मैं सिर्फ स्टार्टिंग में ही थोड़ा समय दे रहा हूँ एक money lender है जो borrow करता है पैसा 4% पर अनम के हिसाब से और pay करता है interest साल खतम होने के बाद ये money lender खुद पैसा बोरो करके दूसरों को lend करता है और उसने जो lend किया वो 6% पर एहनम के इसाथ से compound interest में lend किया और उससे उसने compounded half yearly calculate करवाया लेकिन पैसा receive किया जो interest वो साल के end में ही किया और इसी प्रकार से उसने जो gain मारा वो 104.5 पांच का था एक साल में और the amount of money जो उसने borrow किया है वो कितना है वो पूछा है तो मतलब previous सवाल का बड़ा भाई कोशिश किये क्या 4 और 6 अगर मैं यहाँ पे AB लगाऊं तो थोड़े चीज़ें decimal वगेरा क्यों लीड कर सकते हैं कर सकते हैं अगर आप AB जाना चाहते तो मैं आपको रोकूंगा नहीं क्यूं क्यूंकि भाई सार AB method के इसाब से case 1 जहाँ पे आपको annually interest देना है वहाँ तो देना तो 4% का ह लेना है वो half yearly case के हिसाब से लेना है जहाँ पे 6% तो पर annum साल आना था तो आपने हर 6 महीने में उसका आदा half yearly interest 3-3% के एक साल में दो बार accumulate किये होंगे तो 3-2 बार जब मैं लगाऊंगा AB तो क्या आपको यह 6.9% का दिखा क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं कि second वाले case में जो आपने interest निकाला है लेन्ट करके वो कितना ज्यादा है जितना आपने interest चुकाया है सर उससे तो 2.09% ज्यादा है और जो बचा यही मेरा gain है और यही gain कितना है 104.5 104.5 क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं अगर इसके point के बाद 2 digits हटाऊंगा तो point के बाद 1 तो हटा 1 0 आ जाएगा क्या 200 का 5 गुना 1000 और 9 का 5 गुना 45 इसका 5 गुना में followed by 0 एक पाट 50 दिखा अगर एक पाट 50 दिखा तो जो money भाई सब यह भी 5000 है हमने borrow किया है वो तो पूरा का पूरा 100% का पूरा पैसा होगा ना तो वो कितना हो जाएगा इतने लोग पिसले सवाल का भी तुक्का लगा दिया होंगे बहुत सही सर चले गए क्या मैंने का क्यूं सर एश्यो वाला प्लीज हूं मैं आपके साथ टेंशन ना लो case 1 में लेकिन यहाँ पर यह भी अच्छा था यार चलो आपकी बात सुनते case 1 में आपको 4% का इंट्रेस्ट चुकाना था 4% एक बटा 25 होता है यानि कि अगर आप 25 दोगे तो एक का इंट्रेस्ट उसमें 26 करके वापस करोगे लेकिन case 2 में आपने जब वो पैसा दिया तो वो 6% का साला ना था 6% साला ना था तो आधे माईने में आप 3% का इंट्रेस्ट लोगे गंदा है यार गंदा है 3% क्या होता है सर 3% के अगर मैं बात करों तो 3% होता है 3 बटा 100 कभी कवार देखा कैसे methods खेल रहे हैं यहाँ पर यह भी अच्छा था लेकिन यह अच्छा नहीं है क्योंकि 3% जो 3 बटा 100 दिख रहा है ना जब आप इसको ratio में convert करोगे कि 3% 6 महिने में तो पहले 6 महिने में म आपका पैसा इतने से 103 का square 106.09 सर कहां square by career definer सर्च कर लेना मिल जाएगा कैसे 103 का square तुरंट निकाला जाता है वर्बली यह तो साफ है कि आपका यहाँ पर 609 का interest मिल रहा है लेकिन यहाँ सर यहाँ कैसे जाने दोनों जगा जमा किया हुआ राशी जो आपने वहां से लाए वही तो length किये वो बराबर होना चाहिए 25 को अगर मैं 10,000 करूं तो 4 का गुणा 100 तक ले लेगा 400 का गुणा करना होगा जब मैं इसका 400 का गुणा करूंगा बहुत complicated हो रहा है तो देखा कैसे हर method से अपना game बदल लाए क्या आपने एक चीज फिल किया क्या सर 400 का interest यहां मिलना था लेकिन आपने यहां से 609 कमाए तो total आपका जो extra बचा वो 209 का है और 209 का जो interest है वो सवाल के इसाब से कितना है 104.5 अगर आप एक पार्ट की बात करो तो वो कितना होगा सर एक पार्ट होगा अगर यहां पे point न एक पार्ट अगर point 5 तो जो पैसा हमने लिया है या दिया है वो कितना होगा इसमें 0.5 जब मैं multiply करूंगा point के साथ एक decimal काटेगा कौन सा अच्छा लगा यही ना तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि questions के language पे focus कीजेगा कि कौन सा method कहां पे लगेगा वो सबसे जादा important है अगला सवाल हमारे सामने है जल्दी से एक वार ट्राइ मारेंगे सभी लोग यह काफी कुपसुरत सा सवाल है इस सवाल में भी हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा खासकर AB वाले में तो इतना तो confirm है कि हमने अभी तक जो question पढ़ा half yearly के case में ज्यादा तर हम AB method लगा रहे है हाफ yearly के case में हम लोग ज्यादा तर AB method लगा रहे हैं कुछिन दिख रहा है हाँ कुछिन कटा तो नहीं अरुन इन्वेस्ट कर रहा है 10,000 रुब्य तीन साल के लिए compound interest में और वो भी 20% पर आनम के हिसाब से अगर पहले और तीसरे साल जो interest है वो annually calculate किया गया लेकिन जो दूसरे साल है वहाँ पे half yearly calculate किया गया तो आपको बताओ जो total interest रिसीव करेगा अरुन तीन साल में वो कितना है ला जवाब सवाल मैं आपसे एक सवाल कहना चाहता हूँ AB method के बारे में क्या जानते हो सर परसेंटेज में जो जो पढ़ा है वो सब जानते हैं सब जानते हो हाँ सर अगर मैं आपसे कहूँ कि पहले मुझे किसी चीज़ को 10% बढ़ाना है फिर किस चीज़ को 20% बढ़ाना है फिर चीज़ को 30% बढ़ाना है ये जितना परसेंट पहले इन दोनों को AB लगाना, घर पे आपके लिए कुछ तो टास्क दूंगा, मैं, प्लस 20, प्लस 10, प्लस 20, इंटो 10 बाई 100, एक रेजल्टेंट AB निकले का, जो कि मैं बता दे रहा हूं, 32 शायद, 110, 110, 22, 32, और फिर 32 और 30 का AB लगाना, आपको जो मिलेगा, 30 और 10 का AB लगा आपका अगर मन करें, तो पहले 20, फिर आप 30, फिर आप 10 भी लगा लो, यहाँ पे इन दोनों के लिए क्या होगा, पहले तो यह हो जाएगा, आपके पास 120 का 30%, यानि कि यह हो जाएगा, 36, यानि कि 56, इन दोनों के लिए तो 56% का इंट्रिमेंट हो जाएगा, ठीक है, 20% हो 26, और फिर जो 56 और 10 का लगेगा, हर केस में आपका सेम आएगा, मतलब इस सवाल में मैं आपको क्या कहना चाता था, कि AB मेथट जब आप successive percentage लगाते हो, तो आपका sequence कोई role play नहीं करता है, और साथी साथ मैं आपको यह भी बताना चाता हूँ, कि जो गुच्छे में 2 का AB लगाओगे, वो भी sequence independent ही है, आप जिधार करो ना मैं इंतजार कर रहा हूँ नहीं तो, करो, जल्दी, जल्दी करो मैं इंतजार कर रहा हूँ, कर लिए, मैं इंतजार सच में करूँगा, क्या pause करके नहीं कर पा रहे हो, कि यह, अगर ऐसा है, तो इस सवाल में आपने अगर अगर ध्यान से पढ़ा होगा, तो पहले साल और तीसरे साल, पहले साल और तीसरे साल आपका क्या लग रहा है, सर वहाँ पे आपका interest annually calculate किया जा रहा है, लेकिन दूसरे साल half yearly calculate किया जा रहा है, लेकिन पर annum 20% का है, तो क्या मैं conclusion draw करने जाओ, हाँ सर जाओ, हमें भी लेक होगा, तीसरे साल 20 का मिला होगा, अनुल चल रहा है, लेकिन second year, जब 20% का half yearly मिला होगा, पहले 6 साल के लिए, 6 महीने के लिए 10%, अगले 6 महीने के लिए 10%, कितने लोग मेरे साथ राजी हैं, हाँ सर, हम सब लोग आपके साथ राजी हैं, सर, मैंने का हाँ, मैं बताओंगा, लेकिन सर, बताने के लिए जा रहा था, लेकिन ये तो 3 के जगा, 4 होगे, क्या करो, मैंने का 2 का AB लगाओ, 2-2 करके AB लगाओ, इन दोनों का लगाओ, इन दोनों का लगाओ, फिर जो आएगा, उनके बीच का AB लगाओ, प्लस, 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 इन्टू by 100 करके, लेकिन अग 20 का, दो बार AB, 44 को लीड करता है, ओके, 10 का, दो बार AB, 21 को लीड करता है, ओके, तो जब मैं 21 और 44 का AB लगाओंगा, यही आएगा, यह हो जाएगा, 65 प्लस, यह हो जाएगा, 8, 80 और 44, 9, 24 by 100, 9.24, यानि कि 74.24 परसेंट का overall interest, सर, मैंने का क्या, मैंने इन दोनों का लगाए, सर, मैंने का कितना आया, सर, 2010, 30 और 32 आया, सर, यह भी 32 मुझे याद है, मैंने का याद है, तो अच्छी बात है, सर, अब इन दोनों का लगाए, मैंने का कैसे, 32, 32, सर, यह मुझे जादा आसान लगा, मैंने का क्यों, वह आप multiplication में अटके, यहां पर 32 का square, 1024 समय नहीं लगेगा, यह 32, 32, 64 है, और यह 10.24 है, मैंने का, तुम है, जिस तरीके से भी करना है, करो, क्या same आ रहा है, हाँ सर, तो मतलब, आप जो भी sequence follow, आपके मनना, आप जैसे भी करो, मुझे उसे कोई नहीं, आप इसका करो, दो का, फिर जो आया, इस 10 के साथ, फिर जो आया, उस 20 के साथ, भी answer ही कियाएगा, क्या इस question में, मैंने आपके बहुत से दिमाग में चलते हुए, doubts को clear का दिये, कि 4 बर अगर clear है, तो 74.24% का दो interest मिलेगा, लेकिन किसके उपर, अपने दिये हुए, पूरे सम के उपर, यह भी लगता है, पूरे के, पूरे starting sum के उपर, तो 74.24% पूरे starting 10,000 का कितना percent होगा, तो 10,000 का 74.24%, percentage के साथ 2,0, point के बाद 2 digits, उसको 2,0, 7,424 होगा, option number B, मैंने का, काफी अद तक हमने चीजों को clear कर लिया है, अब चलते हैं थोड़ा quarterly के पास घूमते हैं, एक सवाल करना, एक मिनिट मैं बैट जाता हूँ भाई, भाई साब आला की level का चल रहा है, यहीं पे हूँ आपके सामने, ठीक है, पानी बनी पी रहा हूँ, इसको जो आपका दिमा हो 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 भस उतना बैठेंगे, हु हो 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 भाई साब, ओ शिट शिक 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 शिट शिट अ भगवान के कसम से बस सही रह जाए विश्वो वाइस आ रहा होगा सही find the compound interest on rupees 15360 at 50% rate of interest for 9 months if the interest compounded on a quarterly basis कुछ नहीं है quarterly half yearly में चैसे 6 महीने में एक बार quarterly में doubts रहता है मैं आपको कहना चाहता हूँ three months में एक बार ये clear रहे या फिर बच्चे पता नहीं इसमें ये 3-4 में इतना क्यों confused होते है हर 3 महीने में एक बार interest लगा या एक साल में चार बार बात एक ही है न लेकिन बच्चे इसको इसके साथ connect कर देते हैं वो सोचते है एक साल में तीन बार और चार महीने में एक बार भाई साथ प्लीज ऐसा मत करना क्या आप मेरे लिए एक काम कर सकते हो हाफ यली में जैसे 6 था उसका आधा कर दोगे तीन महीने और जैसे वहाँ पर हाफ हो रहा था यहाँ पर और हाफ वाइफ और कर दोगे उसका reason बता रहा हूँ अब बड़ा simple सा funda है मेरा पास क्या बड़ा simple सा funda मुझे ये कह रहा है कि quarterly में अगर सही में तीन महीने में एक बार या फिर एक मही एक साल में चार बार interest calculate हो रहा है तो अगर कल अगर मुझे कोई आके बोले कि 6 महीने में total interest कितने बार calculate होगा अगर अगर एक साल की बात करो या फिर 12 महीने की बात करो चार बार और अगर मैं आपसे कहूँ कि 15 महीने यानि की एक साल 3 महीने तो आपका interest 5 बार calculate होगा मतलब आप 3-3 करके divide देदा नहीं तो आप एक काम करना है आपको कल कोई बोल देगा एक छोटा सा चीज सुनना गलती मत करना यहाँ पर कि सर मैंने कहा मुझे दिया है कि 2 साल में कितने बार interest calculate होगा आपके पास दो रास्ते हैं एक तो एक साल में 4 बार के इसाथ से 2 into 4 करो 8 बार एगरी करोगे नहीं तो दूसरा रास्ता क्या है 2 साल को पुरे महीने में convert करो महीने में convert क्या तो into बारा करके कितना हो गया सरीए हो गया 24 महीने और हर 3 महीने में अगर एक बार calculate होगा तो बटे में 3-2-8 बार जो मैं कह रहा हूँ अभी pause करना paper में लिखना क्या मैं बोलना अपने दिमाग में समझना फिर आगे चलना इसको रठना बिल्कुल ना समझ समझ के करना ये तो समय के बात हो गया ये बार जो लिखा है न ये सब phases है अंग्रेजी वाला phases है ये सब अंग्रेजी वाला phases है भाई सार अब बारी है rate of interest की हाँ सा rate of interest भी clear कर दो सर rate of interest को clear करने के लिए मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूँ कि एक साल में commitment किया गया आपको 20% देया जाएगा तो आप मुझे कहो न कि हर 3 महीने में कितना interest मिलेगा सर 12 महीने में जितना मिलना चाहिए तीन महीने में तो उसका एक चोथा ही मिलना चाहिए बिल्कुल सही यानि कि 5% मिलना चाहिए अगर 6 महीने की बात करता 6 महने भी नहीं तो आपको बस एक चीज करना है कि जब आप quarterly का हिसाब लगा रहे हो तो rate हमेशा by 4 कर दीजिएगा rate में याद रख सकते हो by 4 rate हमेशा by 4 कर दीजिएगा ठीक है सर अब थोड़ा बताओ इसको खुल के आपको compound interest पूछा गया है अगर आपने 15,360 रुपे 50% के हिसाब से 9 महीने के लिए invest किया है और वो भी compounded quarterly क्या मेरा सबसे पहले सवाल का जवाब दोगे हाँ सर 9 महीने में interest कितने बार calculate होगा सर हर 3 महीने में एक बार तो बटे में 3 कर दिया तो सर 3 बार interest calculate होगा या फिर 3 phases में interest calculate होगा ये पहले सवाल का उत्तर rate जो है क्या आँख बंद करके आप उसको बटे में 4 दे सकते हो क्योंकि पूरे साल में 4 बार calculate होगा 50 करके तो हर बार कितना होगा हर बार क्या आप मेरे लिए कह सकते हो ये कितना है सर ये 1 by 8 है क्या अब बीना सवाल पढ़े आप मेरे लिए काम कर सकते हो हाँ सर कर दिया मानने का क्या? सर शुनो ना आट से एक तीन बार ना मैनने का साबाश मेरे चिते रेडी अर यो तुम लाइन पे सर मैं आगे भी जाना चाहता हूँ मैनने का चाहओ जी ओ मैरे लाल फिलाहल यहां तक बाद साफ और आघे जाना चाहता हूँ सर मैं हवाओं को छूना चाहता हूं सर मैंने का तुम जो करना है करो यहां तक बात साफ सवाल बोला है कि अगर मैंने इतना दिया तो मेरा इंट्रेस्ट कितना है दिया 15,360 न जो ये मैंने 512 दिया है वो 15,360 है क्या आपने एक चीज फिल किया 500 का 3 गुना 15,12 का 3 गुना 36 मतलब एक पार्ट 30 का चल रहा है तो जो आपको इंट्रेस्ट मिलेगा वो इसका 3 गुना यानि कि 651 में एक शुन्य ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर मतलब करने को कुछ नहीं था 9 महीने में आप अगर खोला खोली देखोगे तो आपको बेसिकल यहां पर करना क्या था 9 मंस में 3 बार इंट्रेस्ट कैल्कुलेट करना था यह पहला चीज है और दूसरे बार 50% का जो पूरा साल भर मिलने वादा था उसको 4 भाग में बाटना था साड़े बारा साड़े बारा करके साड़े बारा push 벌 का 1.8 करना था और 1.8 के हिसाप से 8, 1, 1, 8, 1, 8 करके 3 phases में चलाना था 512 को 727 बनाना था ग्याप देखि लिया जो भी आया उस हिसाप से आगे बढ़ना था हाँ यह आगे आपके पास टाइमिंग का सवाल, सर मैंने का हाँ, प्लीज चेंज मत कीजिएगा, मैंने का क्या, ये क्विश्चिन सभी को मैं कहूंगा, कि एक बाद ट्राइ ज़रूर से मारो, जल्दी, एक बाद ट्राइ मारो, सर, मैंने का हा, मैं अटक गया, मैंने का बढ़िया, सर, ये मैं जैसे कहीं से भी नहीं हो रहा है, सर, कमपाउंड इंट्रेस्ट 40,009% के हिसाब से सर्टेन टाइम के लिए दिया, और वो 7,5,2,4 का इंट्रेस्ट हमें दे रहा है, समय कितना है, जिन्देगी में एक चीज़ हमेशा याद रखना, बेसिक ट्रेडिशनल का कभी हाथ साथ मत छोड़ना, क्या, कमपाउंड अमाउंड का फॉर्मुला यही कहता है, कि P whole into 1 plus R by 100 to the power T, कमपाउंड अमाउंड होता है, हाँ सर, यही तो है, मैंने का, दिया कितना, सर, 40,000, लिखो न, ठीक है सर, 1 plus, rate कितना, सर, 9, लिखो न, ओके सर, time कितना, सर, वो ही तो कलेश है, अगर वो होता तो मैं पूछता, अमाउंड कितना, पता नहीं, मैंने का, जोड़ो, सर, क्या, इतने का, इंटरेस्ट इतने के उपर मिला, तो total घर कितना लेकिया होगे, सर, मैंने का, हाँ, कुछ करना पड़ेगा, मैंने का, क्या, सर, इस 40,000 को लेके उधर भाग दे देते हैं, क्यों, क्योंकि to the power t में इस t को variable निकालना है, तो उसी को LHS में रखते हैं, बाकी सब LHS ले लेते हैं, 100 प्लस 9, 109, बटे 100 to the power कुछ t है, जो कि 47524 divided by 40,000 देता है, अब भाई साब लास्ट टेम एक चीज़ याद रखना, कि आपको पता है कि ये something 109 upon 100 के power में आने वाला है, guaranteed, 100 का next power कितना है, 10,000, लेकिन यहाँ 40,000 है, तो ये गंदगी कब साफ होगा, ये गंदगी तभी साफ होगा, जब मैं इनको काट पीट के अपने least formula लाओ, तो एक बार अगर मैं 4 से काट दो, तो 100 का square बन जाएगा 10 सबार, तो 4 से काटेंगे, चार से काटेंगे, 11, 44, 35, 8, 32, 8, और यहाँ पर आपके पास हो जाएगा कितना, सॉरी, 11, 44, 35, 8, 32, 8, हाँ, बिल्कुल सही तो है, और यह हो जाएगा 1, यहाँ तक बात साफ है, हाँ, आप मैं से जितने लोगों को नहीं पता कि यह 109 का square यह होता है, तो अभी पता कर लो, 109 में 9 जोड़ो, 118, 9 का square 81, यह मैंने square, अभी बोला था ना, कि nearest number 100 के पास वाले square, एक बाद trick सर्च करके कोशिक महनती करे, डिफाइनर सर्च करके देख लो, देख ले ना, काफी helpful लहेगा वाला, और यह इसका square, मतलब यह जो fraction है, क्या मैं इसको 109 बटे 100 का square लिख सकता हाँ, क्या यहाँ पे base और यहाँ पे base सेम है, हाँ सर, उनके बीच के symbol equal है, हाँ सर, तो power भी सेम ही होने चाहिए, हाँ, तो क्या आप सभी को t is equal to 2 के साथ, यह confirmation मिल चुका है, कि 2 साल के लिए हम invest कर रहे हैं, सर बात तो बढ़िया किया सर, लेकिन, लेकिन सेकिन, सर धोका ह है हमारे साथ, मैंने का क्या, आपने कहा था, इस formula का कम से कम इस्तेमाल करना है, वो जो कम है, वो यही है क्या है, मैंने का कता ही नहीं, बिलकुल नहीं, यहाँ बिलकुल लगाना नहीं था, लेकिन एक बार मैं सिखाऊंगा नहीं, तो मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा तो सर आपने क्या सिखाया, क्यों सिखाया, अब देखो मैं आपसे कुछ चीज़ें पूछना चाता हूँ, हाँ सर पूछो, अब जब AB मेथड की बात आती है, अगर मुझे यही नहीं पता कि उस कितना परसन था, 9 परसन को कितने बार लगाऊंगा, प्लस 9, प्लस 9, प्लस 9, इंटू 9, प्लस तो पागल नहीं हो जाओंगा, हाँ सर, तो AB वगरा यहाँ पे काम नहीं देंगे, लेकिन आपको, आपका रेशो मेथड जरूर से हल्प करेगा, कैसे, ध्यान से सुनना, क्या रेट के 9% होते ही, उसको फ्रैक्शन में लिखा जाता है, हाँ सर, मेथड, क्या इससे, 109 का इंट्रेस्ट जोड के 109 बनाया जाता है, मेथड, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, यह जो प्रिंसिपल से इंट्रेस्ट, पहली बार हुआ होगा, हो सकता है, दूसरे बार भी होगा, हो सकता है, तीसरे बार भी होगा, चौते बार भी होगा, कितने बार के बाद after N years इनके बीच का जो रेशियो है वो कितना है सर वो में कैसे लाँ आरे पता है कैसे आपने दिया कितना 40,000 और आपको interest अगर 7524 मिला तो 47524 का total amount बन चुका है मतलब जो after certain time का जो final ratio है principal और amount का वो यही आया होगा और वो जो ऐसे आया होगा वो 100, 109, 100, 109 ऐसे करके कुछ एक particular number of times multiply होके आया होगा मतलब वही basic funda जो है मतलब आपके आँके कोल रहा हो बस में हाँ सर बात तो आप सही कह रहे हो लेकिन यह 100 और 109 के कितने power है यह मैं कैसे जानू मैंने का मैं बताता हूँ least form में काटने के लिए 4 में कट करोगे यह 100 का square दिग गया 4 में कट करोगे और अगर मैं आपसे कहूँ कि यह 100 का square और यह 1188, 109 का square है मतलब पूरा protocol क्या चला होगा आप जान पा रहे हो सर क्या हुआ होगा मैं बताता हूँ मैंने का क्या सर यह 100 से 109 दो बार हुआ होगा और दो बार multiply करके यह ऐसा आया होगा और फिर यही 4 के गुणा के बाद यह बना होगा और यही 4 के गुणा के बाद क्या मैंने आपको पुरा question frame करके दिखा दिया अब इससे आपको यह अंदाजा लग चुका है कि 100 से 109 जो बनने का process है वो कितने बार लागू हुआ है दो बार क्योंकि यह उनके second power में square में बैठ है तो time कितना होगा do sir मैंने का हाँ अभी तक सब बढ़िया चल ला था मैंने का okay यह problem कर दिया sir यह समझ नहीं आया drop your pens I request everyone kindly drop your pens जो amount है वो 3 whole 3 by 8 times है किसका जो sum आप दे रहे हो उसका कब एक certain time के बार वो भी 50% पर आनाम के compound interest में तो जो आपका sum में जिस time के लिए पैसा निवेश किया गया था वो समय जरा बताओ मुझे sir मैं कैसे बताओ मैं बताता हू कैसे अगर आपका amount 3 whole 3 by 8 times हो रहा है 8 तिया 24 तिर 27 बटे 8 बार हो रहा है गुना हो रहा है मतलब अगर आपने यह principal दिया होगा तो यही आपका amount होगा sir यह किस confidence है अरे यार आपका जो amount है वो 27 by 8 times of principal बन्दा है न sum का हाँ sir इस principal को लाके इधर divide कर दोगे तो भाई साब मैं यही तो कह रहा तो इतना हो अगर बोलोगे और क्या कहें मतलब आपका principal और amount जो है उनके बीच का ratio 8 अनुपाद सत्ताई से वो कब after a certain after an years वो कितना year है मुझे नहीं पता लेकिन हर साल जब आपको interest 50% का मिल रहा होगा 50% एक बटा दो होने के साथ आपका पैसा 2 से एक बढ़के 3 हो रहा होगा क्या यह 2 का 3 पावर और यह 3 का 3 से पावर है सर इससे क्या इसका मतलब यह कि 2 से 3 3 बार हुआ है तब ही जाके 2 2 2 8 और 3 3 3 27 मतलब समय कितना है समय 3 साल है 3 साल लगके होंगे option number B मतलब सिर्फ आपको यही ढूढना था कि 50% अगर 1 by 2 है तो 2 से 1 बढ़के 2 से 3 क्या पावर बियर कर रहे होंगे 8 से 27 होने के लिए cube power तो time 3 अगर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता 16 और 81 4 बार 4 9 2 साल इस तरीके से आपको जाना है 32 243 5 साल मतलब सिर्फ पावर देखो answer निकालो खुबसूरत खुबसूरत अगला सवाल नहीं करेंगे सर क्यों बीच में एक question skip किये थे बीच में एक question skip किये थे drop your pens कितने साल में भाई साब गलती मत करना गलती मत करना will a sum of rupees 16,000 at 10% per annum compound interest compounded semi annually यानि कि half yearly इतना बन जाएगा मैंने का सब छोड़ो सब छोड़ो 10% का interest मतलब एक बटा 10 यानि कि 10 दोगे तो एक के साथ 11 पाऊगे कितने बार पाए पता नहीं लेकिन जितने बार भी पाए आपका final जो after n years आपको समझ में आए कि मैं इसा क्यों लिख रहा था starting में after 2 years after 3 years after 4 years after 3 years जो होगा वो 3 बार होके time 3 साल after n years जो n बार होके time n years talent सर मैंने तो दिया 16,000 और वही बन गया 18,512 मैंने का सुनो ये 10 का पावर में अभी तक है ना सर अभी 10 का पावर में का ओके यार मैं तो अभी blunder कर देता खतम हो जाता मेरा कहानी कितने साल में एक संद जो कि 10 पर संद पर आनम पे चड़ा तो गिया गया है लेकिन semi-annually यानि कि half yearly जब सालाना दस चलता है तो half yearly कितना चलेगा sir देव मानूस हो यानि कि 20 दोगे तो 21 पाओगे क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि ये 20 के पावर में है मुझे तो दिखा आपका बता नहीं कैसे 20 का cube 8000 होता है तो एक बार इसको 2 से कट करोगे तो ये 8000 तक पहुंच जाएगा 2 से कट करोगे तो 9, 4, 7, 9, 2 वहीं मैं कह रहा हूँ ये तो किसी का नहीं आ रहा 9, 2, 7 और यहां पे आपके पास कितना हो रहा है या हो जाएगा 9 और ये हो जाएगा आपके पास कितना 2 और ये हो जाएगा 7 और ये हो जाएगा क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ हास है यह आपका 21 का है न मुझे तो याद है बट स्टिल अभी बहुत समय हो गया है अब मेरा दिमाग भी काम करना बंद हो गया है 21 तो लिखा है बस एक पार क्रॉस चेक क्रॉस चेक करने में कभी शर्मिन देगे वाली बात होनी नहीं चाहिए वही मैं कह रहाँ 9주세요 6 1 होना चाहिए, नंबर में कुछ गलत ही है, नंबर में कुछ गलतियां है, वही मैं कह रहा हूँ, 9 to 6 1 होना चाहिए, 9, दो बार दिया, 9, 18, 500 बावन बन गया ना, सेमियन वली, 15 में 7 बार जाएगा, 7, 6 हो रहा है, कुछ गडबर हो रहा है न, अगर मुझे 2 में कट करना है, तो ये कुछ नंबर में थोड़ा गलतियां है, ठीक है, तो प्लीज, वही मुझे थोड़ा गडबर लगा, 9 to 6 1 होना चाहिए, तो मेरे लिए आप कुछिन को थोड़ा चेंज कर दो, सर क्या चेंज करना है, बताओ, मैं बताता हूँ, 9 to 6 1 का डबल, 18, 522 ले लो, ओहो, सिली मिस्टेग यहां पिट, वही, देखा, 18, 522 ले लेते हैं, यह 9, 6 1, अब साफ, साफ सर, क्या, यह सर 20 का क्यूँ, यह 21 का क्यूँ, मैंने का क्यूँ मतलब, सर 20 से 21 ऐसा 3 बार हुआ होगा, तभी जाके गुणा होके यह रेश्यू आया होगा, मैंने का 3 बार मतलब, साल 3, 9 of this, yes, फिर गलती, सर क्यूँ, यह आपक इंटरेस्ट लगने के लिए, एक साल चाहिए क्या, ओहो, सर यह फेज है, यह 6 महीने का है, यह भी 6 महीने का है, यह भी 6 महीने का है, मतलब, कितने साल लग गए होंगे, तेड़ साल लग गए होंगे, कितना beautiful question था, गलतियां में थी, लेकिन हमने सुधार दिया, गलती हुआ था, फिर भी आपको बचा लिया, तो, यहां पे भी गलती हुआ था, फिर भी बचा लिया, मतलब, एक question कितने lessons दे रहा है, आप समझ रहे हों, powerful questions, ठीक है, powerful questions, तो और एक बार इसको repeat कर दे, भाई साहब, आपको 10% का annually देने के लिए promise किया गया था, लेकिन उसने कहा semi-annually चलाएगा, यानि कि 10 का आदा 5% हर phase में देगा, हर phase 6-6 महिने में 5% मतलब 20-21 बनने का process लगेगा, ऐसे चलते चलते, एन साल के बाद, आपके दिये हुए 16,000 रुपे, 1,8,5,2,2 में परिवर्तित हो जाएगा, आपको पता है कि यह 20 का cube 8,000 बनाने से होगा, और 16,000 को दो बार काटो, इस नंबर को दो बार काटा, 9 to 61, जो की 21 का 3 पावर, 3 पावर से कभी यह मत जज करना कि 3 साल, ना, 3 बार इंट्रेस्ट मिला होगा, और अगर 3 बार इंट्रेस्ट जो हर 6 महिने में एक बार मिल ला है, तो 6-6-6, देड़ साल पूरा process होगा, option नंबर C, क्लि करेंगे सभी लोग, अब इंट्रेस्टिंग चीज है, क्या, अब भी मैं एक मिनिट रेस्ट लूँगा, आप अपना दिमाग जितना चलाना है, चलाओ, जल्दी, जल्दी चलाओ भाई लोग, कर रहे हो तो, सब सही चल रहा है, मज़ा आ रहा है, तो session को like और share करते रहे हैं बीच में, आपसे request है, इतना efforts आप ही लोगों के लिए मार रहे हैं, अगर आप ही नहीं दोगे साथ, तो हम मारा क्या होगा, एक sum है 12,500 का, जो कि amount बन रहा है, इतने साल के लिए 2 साल में, और अगर interest आपका हर साल calculate हो रहा है, तो compound interest कितने हैं, सर, मुझे छुट्टी दे दू, मैंने का ऐसा क्यों, सर, अब तो मेरा दिमाग कामी करना बंद कर गया, क्योंकि आपका tree method rate से start होता है, आपका ratio method rate से start होता है, आपका successive AB method, वो भी rate से start होता है, यह साब धोका दे चुके, मैंने का वो तो मैं बताऊंगा धोका कौन दिया, कौन नहीं, तुम्हारे पास एक basic था, तुमने उसको क्यों धोका दिया, अरे, सर, मतलब, जब basic की बात आती है, और formula की बात आती है, तो loyal formula आपके पास किसका है, सर, compound amount का, क्या यह यही है, p whole into 1 plus r by 100 to the power t is equal to जो आपका compound amount है, हाँ सर बात तो यही है, मैंने का दिया कितना, सर 12,500, कितना rate सर मालूम नहीं, कितने समय सर 2 साल, और जो interest है, वो calculate किया जा रहा है हर साल, तो rate of interest, और बन रहा है कितना पैसा, compound amount, यही है न, तो आपको पूछा गया है, कि आपका rate कितना है, ख्यान से, भाई साथ सबसे पहले तो इस 12,500 को उधर लेके जाओ, ठीके सर गया है, अब बारी है, इसको किसी के square के form में लिखने की, सर क्यों, ताकि मैं दोनों साइट से square हटा सको, सर, square से मुझे एक चीज़ आपको बताना है, मैंने का क्या, सर अगर इसको मैं 5 से cut करके 25 600 बना दूं तो ये 50 का square बन जा सकता है, मैंने का इसको 5 से cut करो, सर 5 से cut किया 28.09, सर ये 53 का square है, मैंने का तुँ बनाओ, सर इसको मैंने लिखा 53 by 50 का whole square, ये याद रखना होगा आप लोगों को almost, नसदी के 50 के घर के असपस, और 100 के घर के असपस compound interest में बहत जरूरी होगा, तो 53 by 50 का square अगर मैं बात करूं, तो दोनों side square हट सकता है, क्योंकि square root करने, तो 1 plus R by 100, अगर आपके पास 53 बटे 50 हुआ, ये plus 1 जब उधर जाके minus 1 होगा, तो R by 100 आपके पास कितना बचा, ये बचा 3 by 50, 50 में काटोगे 2 बार R, 3 into 2 कितना आ गया 6, तो आप में से अगर किसी ने मेहनत करके इस मेथर से अपना answer 6 निकाला होगा, तो भी मैं आपको कहना चाहता हूँ, हैटसब किपड़ अप गजब जबरदस चल लेगे आपकी तयारी, बट सर अगर हमारे पास rate ही नहीं है, तो क्या हम ऐसे सवालों को ratio से कर सकते हैं, तो मेरा सवाल का उत्तर होगा, बड़ा सा, बड़ा सा, हाँ, सर कैसे, मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ, आप सबसे पहले rate देखते थे, rate कुछ एक fraction में होता था, फिर आपको पता चलता था कि आपका पैसा कहां से कहां हो रहा है, क्या से क्या हो रहा है, लेकिन अब आपको ये नहीं पता कि क्या से क्या हो, वैसा पैप का, तो यहां पर अगर मैं बात करूँ लेकिन आपके पास समय है, समय कितना है, समय दो साल है, मतलब जो भी आपका पैसा यहां से यहां हो रहा होगा, दो साल में वैसा दो बार हुआ होगा, और दो बार होके, जो final, after two years वाला ratio है, भाई साब इसको मैं 12,500 से 14,045 तो नहीं बन गया, 12,500 से 14,045 तो बना ही बना है, तो अब पस आपको देखना है कि अगर दो बार अगर यह लगा है, तो दो बार multiply करना मतलब किसी number का यहां पे square और किसी number का यहां पे square आना चाहिए, यह दोनों तो अपने आप में कोई square नहीं है, लेकिन इस 12, 12,500 को अगर मैं 5 में cut कर दूँगा, पत्चिस सो, और इस number को अगर मैं cut कर दूँगा, यहां पे 5 में, तो यह 2809 यह आपके square दिखेंगे, बाइस आप किस के, 50 के, मतलब 50 को दो बार गुना करके यही बना होगा, यह लिखना नहीं है, यह आपको समझा रहो है, इसलिए इत सर क्या, कि अगर मेरा पैसा हर साल 50 से 53 हो रहा है, तो मुझे जो interest मिल रहा है, वो 3 का मिल रहा है, किसके उपर, 50 के उपर, सर यह कम हुआ, अरे भाई सहाब, जब rate 16.66% था, 1 by 6 था, तो आप वही तो कर, 16.66 तो गंदा है, चलो, इसको तो नहीं लेंगे, जब rate 20% था, आप 1 by 5 लिये थे, तो 5 से 1 करके 6 कर रहे थे न, अब अगर आपको उल्टी दिशा, इसको चुपा दिया, अगर आपको उल्टी दिशा में rate निकालना है, तो क्या आप यही करोगे, कि सर, 1 का interest मिला है, मुझे 5 से 6 बनाने के लिए, और 1 का interest definitely 5 के उपर मिला होगा, और 1 by 5 percentage में 20 है, तो यही है, उल्टा ट्राविल, अरे हाँ है न, उल्टा ट्राविल यही तो है, तो वही जगा हम जब उल्टा ट्राविल किये, कि सर, मुझे 3 का interest मिलना है, 50 के उपर, तो percentage कितना, इंटू का 100 करोगे, time saving, shortcut, jabber, dust, paper, mask, 6, इतना कौन करेगा, समय किसी के पास नहीं है, स and these are the frequently asked questions in examination, so I hope you guys are understanding it properly and make sure कि आपने अभी तक session को like or share किया है, तो अन्त में तो सर, गुंगा हम के वही आना है और क्या, क्या करूँ, efforts मार रहा हूं तो करना ही पड़ेगा न, महनत कर रहा हूं आपके लिए, अगर ही करोगे, इस question को जल्दी से सभी लोग गलत बना देंग जैसे silly mistakes blunder हमने क्या था कहां पर half yearly के case में जब अपने time निकालने गए थे, यहां पर वैसे ही compounded quarterly के case में हम rate निकालने आये हैं, तो गड़बर तो होंगे, क्या होगा मैं आपको बताता हूं, सर कितने rate annum के हिसाब पर annum के हिसाब से 56,000 रुपे, 8,827 रुपे का interest हमें दे अगर मैं 3 का भाग दू तो 3 बार आपको interest calculate किया जाए होगा, 3 phases या 3 बार, लेकिन 3 phases में जो interest calculate किया गया है, वो rate missing होने के कारण आप में नहीं बता पा रहे हो कि कहां से कहां आपका पैसा सफर travel कर रहा है, लेकिन क्या इतना कह सकते हो कि 3 phases के बाद, after 3 phases, after 3 phases या 9 months, जो भी लिखोगे सही है, आपका जो ratio है वो मुझे बता सकते हो, हाँ सर, मैंने का कैसे, सर हमारा पैसा 56,000 से add करके 64,827 बन रहा है, अब इनको मुझे किसी number के cube के form में लिखने है, क्यूंकि 3 बर multiply होके तभी ये ratio आएगा न, तो किस number के cube के form में ये है, वो ढूनना होगा, मैंने कहाँ डूनते हैं, अब देखो, 3,0 कटने लाइक तो इसमें कोई 5 और 2 है नहीं, रही बात 56 की तो वो बनता है, 7 और 8 से, 8 के लिए चाहिए even, वो even है ही नहीं, 7 से कट रहा है, इसको 7 से काटो, 7 से काटने के बाद क्या ये 8,000 दिखा, जो कि किसी एक number का cube भी ही है, किसका, 20, जितना fast पकड़ोगा उतना fast answer, इसको जब मैं 7 से काटोंगा, तो ये कितना होगा, 7 9 बार 63, 7 2 बार 42, यानि कि 6 एक, इस बार सही है, और अगर मैं आपसे कहूँ कि ये किसका cube है, तो तुम क्या कहोगा, सर ये 20 का cube है, और ये, अरे ऐसा ही cube आएंगे जो आ 21 होना, मतलब एक का interest, 20 के उपर मिलना, सर मैंने answer निकाल लिया, 5%, सर option में नहीं है, न आपसे, मैंने का please गलती मत करना, wrong answer, why, ये हर phase का है न, हाँ सर, हर phase में, आपने quarterly interest लगा है न, हाँ सर, हर phase में quarterly लगाने के लिए आप करते क्या हो, अगर मैं आपको, एक 40% का interest देता औ और बोलता 9 महीने में क्या interest निकालो, तो आप क्या लगाते, क्या आप 40% का 2 by 5, 5 से 7, 5 से 7, 5 से 7, 5 से 7 करते 3 महीने में, no, जब मैं 40% 9 महीने के लिए कह रहा हूँ, ये तो 3 phase आपको पता चल चुका है, लेकिन हर phase में 40 नहीं, बलकि 40 का बटे का 4, 10 मिला होगा, और 10 का मतल जब 1 by 10 होता है, तो आपने 10 से 11 तीन बार किया होगा, agree करोगे, ये blunder कभी आप नहीं करोगे, तो same चीज, आपने जो यहाँ पे 20 से 21 किया है, वो हर phase में मतलब जो आपका annual rate उसने पूछा क्या है, find what rate per annum पूछा है न, तो जो annual rate चल रहा होगा, आपने उसका बटे 4 देक इस percentage को किया है, अगर किसी का by 4, 5 है, मतलब या फिर quarter में अगर आपको 5%, तो सालाना कितना होगा, 5% into का 4 वापस जाने के लिए, क्या आपको अभी feel हो रहा है कि मैं किस level तक आपको questions prepare करवा रहा हूँ, क्या ये question बीच में skip करके जा सकते थे, जा सकते थे, अगर मेरा conscience नही होँगा, दिल से पढ़ा होँगा, बढ़िया से पढ़ा होँगा, बहतरीन तरीके से पढ़ा होँगा, उमीद करता हूँ, अभी तक का सफर काफी crystal clear होगा, आप लोगों का, जहां पर जो problem है, comment करके मुझे बताईएगा, मैं जरूर से आप लोगों को help करूँगा, अब आ हो हो हो, सर मैंने का हाँ, मैं कुछ बताना चाहता हूँ, मैंने का बताओ, उसने language में ही सब कुछ दे दिया है, बस कोई numeric figure ऐसे numbers में नहीं लिखा, इसलिए आप डर गया हो, उसने कहा कितने rate of interest में एक पैसा, चार गुना हो जाएगा, दो साल में, चार गुना हो जाएगा, दो साल में, rate मालुम नहीं, तो डिब्बे मालुम नहीं कि कहां से कहां ज quarterly के बाद कहीं नहीं गई, तो वो normal annually ही चलेगा, annually जब दो साल चलेगा, तो दो बार interest ऐसे से ऐसे हुआ होगा, मतलब किसी number के square से ही, आपका जो final after two years वाला ratio बना होगा, after two years वाला ratio क्या है, सर हमारा पैसा चार गुना हो जा रहा है, अपने आपका, मतलब अगर हमने दिया ह तो वो हो जा रहा है, चार, भाई लोग, भाई लोग, भाई लोग, भाई लोग, भाई लोग, ये एक किसी का square है, हाँ, एक का, ये चार किसी का square है, दो का, क्या एक से दो का interest नहीं कि एक का interest एक के उपर ही मिलना है, और एक का interest एक के उपर अगर मैं percentage में convert करूं, तो खुबसुरत खुबसुरत अप्रोच में आप लोग मेरे साथ बनाते जल रहे हो अब हम बढ़ेंगे कुछ एक और बहतरीन जगा पे क्या अभी तक के question छोलो suppose आपने कभी देखा होगा नहीं देखा होगा basic questions से यह एक common question और इसके बाद वाला common question जो के frequently आपके सामने किसी ना किसी mock test वगड़ा में रहते ही रहते है compound interest का one of the favorite questions in any competitive examination sum of money on compound interest amounts to rupees 10,580 in 2 years and 12,167 in 3 years the rate of interest per annum is कितना इसको समझने के लिए एक logical part में करूँगा ठीक है इसका ratio approach बहुत बहतरी है लेकिन इसका basic approach एक बार देख लेना उसने कहा आपने कुछ पैसा जमा किया rate आपको मालूम नहीं है वो rate निकालना है लेकिन जिस भी rate में आपने जमा किया 2 साल में आपका पैसा उतना बनना था तो आपको rate निकालना है मान लेते हैं मैंने कुछ एक P principle दिया और मान लेते हैं मैंने कुछ R rate of interest में उसको invest किया अगर मैं उस पैसों को 2 साल के लिए लगाता तो जो amount निकल के आता वो amount कितना हो जाता सर वो amount 10,580 हो जाता दो दिख रहा है उपर हाँ बड़े दिख रहा है लेकिन अगर मैं उसी पैसों को उसी rate में 2 के बजाए 3 साल के लिए लगाता तो आपका पैसा कितना हो जाता सर हमारा पैसा 1,2,1,6,7 हो जाता अब ऐसे question में जहां पर P ऐसे बाहर नेकड घूम रहा है उसको आप eliminate कर सकते हों कैसे simply इन दोनों equation को divide करके अगर A is equal to B, C is equal to D, then A by C is equal to B by D अगर ये इसके साथ बराबर, ये इसके साथ बराबर तो इसको बटा, इसका बटा, इसका हो जाएगा जब मैंने बटे में बटे दिया, तो P P से cancel हुआ ये जो 1 प्लस R by 100 का square है यहाँ पे 2 बार काटके, यहाँ पे सिर्फ 1 प्लस R by 100 हो जाएगा यहाँ पे अगर मैं RHS की value 8, 5, 13, 14, किसमें कड़ेगा रहे? बहुत मुश्किल है साथ में काटोगे, 1, 35, ना 9 में काटोगे, तो 9 में भी नहीं जा रहा, भाई सावी, तो कुछ लफड़ा ही है 11 में जा रहा है, क्या 6 नहीं जा रहा, किसमें जा रहा है? बहुत गंदा है, 1, 2, 1, 6, 7 तो यह तो बहुत dangerous बन जाएगा आपके लिए अभी थोड़ा मुझे rest चाहिए किसमें जा रहा है रहे भाई लोग, बता भी नहीं सकते हैं आप लोग 2000 किसी में नहीं जा रहा शायर इसका एक दूसरा अप्रोच पहले इसको calculate थोड़ा कर लेते हैं काफी गंदा है है, मैं direct divide मारता हूँ 10580 divided by 12167 हैस, यह नहीं जा रहा ओहो 10580 12167 शालो मैं करके दिखाता हूँ आपको एक दूसरे method में सर दूसरा method क्या है, हमें जरा बता रहा सर यही तो एक method है, जो आप मुतलब पूरा का पूरा पानी कर ले ओ, आपका भी करवा दूँगा, बिल्कुल टेंशन ना लेना आपने कुछ पैसा दिया, आप मेरी बात को बस ध्यान से सुनना, आपने कुछ पैसा दिया, ठीक है सर वो पैसा दो साल के बाद इतना बन गया, आप एक काम करना, उसके पास और मत छोड़ना, ठीक है सर, आप उसको ले आना लाने के बाद, अब दो साल का सीनरियो खतम, यह आपका पूरा पैसा है, अब पुराना सवाल सब कुछ खतम हो चुका है, आपके हाथ में अभी कितना है, 10,580, अब अगर आप इस 10,580 को उसके पास फिर से, एक साल के लिए रख दोगे, तो क्या यही इतना बन जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग से दो साल के बाद और स्टार्टिंग से तीन साल के बाद मतलब एक ही साल के और ग्याप में यह इतना बनने वाला है, वो इतना बनने वाला है, तो क्या मैं कह सकता हूं कि मैंने एक चीज नोटिस किया, सर वो क्या है, कि सर मैं अगर 10,580 को अपने ह में लेके उसको एक साल के लिए थमा देता तो 10,580 रुपे मेरे एक साल में कितना बन जाता 12,167 बन जाता सर इसी बीच मुझे कितना इंटरेस्ट मिला पता है मैंने का कितना सर मुझे मिला साथ 8,8,16,16,6 में अगर मैं करूँगा 5 और अगर मैं हो जाएगा तो ये 1 मुझे सर 15,87 का इंटरेस्ट मिला मैंने का ये जो 15,87 का इंटरेस्ट मिला वो किसके उपर मिला सर वो 10,580 के उपर मिला मैंने का तो 15,87 10,580 का कितना परसंट है ये तो बता ही सकते हो मने का कैसे, 1-0-1-0 के साथ काटो मने का काटा, सर, आपको एक number 529 दिखा हाँ सर, मुझे एक number 529 दिखा, शयद वो वाले भी 529 में कट रहे होंगे अब मुझे दिमाग में आ रहा है, 529 में काटूंगा तो ये कितने बार जा रहा है, 20 times जा रहा है और 529 में जब मैं काटूंगा तो यूनिट डिजिट के हिसाब से 97 में जाएगा यानि कि 529 529 का डबल हो चुका है यह 23 टाइमस जाएगा अब मेरे दिमाग में आ रहा है 529 ट्वेंटी टाइमस एक बार करके देख ले न हाँ तुम 23 से कट रहे थे मैं जून रहा था 11-13 अब रेंज के अंदर में जून दूँगा न मेरा ओकाद भी और कहां और क्या क्या आपने एक चीज फिल किया सर क्या यह डिनोमिनेटर वाला चीज उधर जाके नियूमरे ट्रुक में चला जाएगा और यह इधर आके फ्रैक्शन हो जाएंगे मतलब आप सभी को 23 बाइ 20 1 प्लस R बाइ 100 दिखा हा सरे यह प्लस 1 इधर जाके जब माइनस 1 होगा तो क्या यह 3 बाइ 20 R बाइ 100 दिखा 20 से काटोगे तो यह 5 तेमस 5 में काटोगे तो 3 तेमस तो R का वैल्यू 15 परसेंट लेकिन बेसिक कितना खतरना घातक साभी तो मुझे रोक दिया यार बीच में आपका पता नहीं लेकिन इसमें आपका सवाल का उत्तर खतम हो चुका है सर कैसे 529 में 2 तेमस 529 में 3 तेमस 2 में काटोगे 5 तेमस 5 इंटो 3 15 परसेंट जानते हैं आपकी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है मैं बीच में मैं क्या आठक गया आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा मैं एक बार इसलिए पूरे क्लारिटी के साथ इसको रिपीट करना पसंद करूंगा आपने कुछ पैसा दिया उस पैसे को मैंने पी माना कुछ एक पटीक्लर रेट आफ इंटरेस्ट में उसको मैंने आर माना दो साल के लिए तो मेरा पी 1 प्लस रबाए हंडे तुदी पावर 2 दो साल में जो अमाउंट बना है वो 10,580 बना है और वही प्रिंसिपल को वही रेट में अगर मैं 2 के जगा 3 साल के लिए रखता तो मेरा पैसा टोटन 1,2,1,6,7 बन जाता भी बाहर घूम रहता जो कि कैंसल हो सकता है तो मैं इसमें linear equation and 2 variables अला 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 क्यों जाओ divide मारा pp कटा equation आप प्लीस solve करना अपने ही साथ से equation मुझे follow मत करना घडबड हो जाएगा क्योंकि हम लोग practice के साथ बहुत प्रो बन चुके है equation solving में तो आप पकड़ नहीं पाओगे range में नहीं आओगे तो आप अपना cross multiply करके करना तो आपको आपका r का value 15 मिल जाएगा मैंने का किया मैंने इस whole square को यहाँ पे whole cube में काट दिया यहाँ पे 1 plus r by 100 जो रहा वो rhs में ले लिया ये और ये 23 को उपर 20 को नीचे और इसका जो 1 plus r by 100 का plus 1 है वो उधर लेके minus किया तो 23 minus 20 by 3 3 by 20 यहाँ पे r by 100 20 में काटा 5 5 into 3 यह आर हो गया 15 और इस method में मैंने क्या किया इस method में मैंने बड़ा simple सा funda किया 2 साल के बाद मेरा जो पैसा बंग रहा था मैंने वो ले लिया imaginary तोर पे और मैंने कहा कि 1 साल के लिए फिर रख देते जब मैंने इस पैसा को 1 साल के लिए रखा तो वो पैसा इतना बन गया सरी तो 3 साल अरे starting का 3 साल मतलब 2 साल के बाद 1 साल अगर यह इतना हो गया तो मैं कह सकता हूँ कि 1 साल में मेरा पैसा जितना जहां से जहां आपको यह funda पता हो गया होगा कि अगर आपका पैसा x से y हो रहा है एक साल में तो जो बढ़ रहा है y माइनस x वो जिसके उपर बढ़ रहा है x उसके बिहाप में निकाल लोगे तो आपका rate निकल जाएगा यही funda एक साल वाले का तो एक साल में अगर आपका पैसा यहां से यहां जा रहा है तो जो आपको interest मिलना है 1587 वो आपका जिसके उपर मिलना है 10, 58 वगेरा उसका कितना percent है अगर आप में talent हो तो यहां पे भी आप जब cancel कर दोगे तो कैसे cancel करोगे आप जब 529 में cancel करोगे यह 20 times जाएगा यह 23 times जाएगा तो 3 का interest 20 के उपर भी है आपको same answer मिलेगा बाट मुझे जो दिखा मैं कोई करूँगा न अब मैं रट के तो नहीं आ सकता question न मुझे जैसा दिखेगा मैं उस हिसाब से अप्रोच लूगा तो यह था सर इसमें थोड़ा और clarity ला देते तो मज़ा आ जाता मैंने का विश्णू तो अब थोड़ा और clarity लिया जाए कैसे previous सवाल में आपका सिर्फ divide करना छोटे value into 100 यह यह न ट्रिक बट मैंने ट्रिक भी नहीं बताया मैंने आपको method पूरा basic बताया और advance बताया ट्रिक करके क्या करोगे जब 2 साल आएगा flop, fail, curve, rejection elimination, discourage सारे negative words एक certain पैसा 9000 उपे बन जाते हैं 3 साल में और इतना बन जाते हैं 5 साल आप लोग मेरे लिए basic वाला एक बार घर में try करोगे P all into 1 plus R by 100 2 the power 3 देके 9 जा 2 the power 5 देके इतना 3, P, P cancel करदेना divide करके 3 cancel करोगे तो किसी का एक square रह जाएगा इनके सार फिर square root वगरा करके एक बार solve करके प्लीज कमेंट करना कि हाँ सार इसको square वगरा करके मैंने rate निकाला मेरा answer आया Thank you sir बोल देना एक बार अच्छा लगता है या तो आप उस method से कर सकते हो या तो जो ratio वाला approach है हम उससे करेंगे उससे कैसे करेंगे आपका जो पहला साल time period है वो तीन साल का है तीन साल के बाद आपका पैसा 9000 रुपे बनने वाला है हाँ सर तीन साल के बाद हमारा पैसा 9000 रुपे बनने वाला है तीन साल के बाद जब आपका पैसा 9000 रुपे बन राना उसको बोलो दे दो दे दो ले लिए बस घुम गे अरे यार मेरा मन मदल गया रख लो अभी जमा कर लो तो अगर starting से 5 साल के बाद जो है वो 3 साल के और कितने साल बाद आने वाला है 2 साल के बाद ही आने वाला है अरे starting से 5 यर्स 3 यर्स के बाद 2 साल के बाद ही आने वाला है तो अगर आपने 3 साल के बाद अपना पूरा पैसा ले लिया और उसको बोला आगे और 2 साल लख दे तो मिलने तो वही वाला है न जो 5 साल बाद मिलेगा क्योंकि अगर उसी के उपर रहता तो amount के उपर amount करके interest करके वही मिलता तो अगर मैं आपसे कहूं कि 12,960 आपको 2 साल में मिल रहे है 9,000 रखने के लिए तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि सालाना कहां से कहां हो रहा है वो नहीं पता लेकिन 2 साल में after 2 years ये ratio में कैसे लाऊंगा मैं लाऊंगा ऐसे कि मैंने 9,000 रखे 2 साल और 2 साल के बाद वो 1,2,9,6,0 बन रहा है अब देखो आप ये तो समय समय का खेल है आपने 1,0,1,0 काटते ही अगर ये 900 आपको 30 का स्क्वेर और ये 36 का स्क्वेर दिख गया बहुत अच्छी बात है अगर आप और काटोगे तो ये बहुत दूर दूर तक जाएगा या ना ये बहुत दूर दूर तक जाएगा 5 और 6 में ultimately बनेगा 20% सायद मुझे जितना दिख रहा आंसर बनेगा लेकिन अगर मुझे 900 और 1296 में दिख गया कि ये 30 का स्क्वेर है ये 36 का स्क्वेर है तो 6 का interest 30 के उपर मिलेगा 1 by 5 20% नहीं तो फिर काटा पिटी चालू करो 6 में काटोगे 1,500 6 में काटोगे 216 और 6 में काटोगे 25 6 में काटोगे 36 अब तो दिखी जाना चाहिए भाई लोग 5 से 6 होना यानि के 1 का interest 5 के उपर और 1 by 5 कितना होता है 1 by 5 20% होता है और जितने भी लोगों ने उस method से भी 20% किया होगा मुझे problem नहीं learning के लिए वो method आप जान सकते हो अभी ज़क अगर session पसंद आ रहा होगा मज़ेदार लग रहा होगा एक बार आप सभी से request दिल खोल के session को like or share कर दो काफी सारे varieties के questions में आपको करवा रहा हो अब हम बढ़ेंगे अपने अगले सवाल के पास अभी इस particular सवाल में मैं आपको थोड़ा समय दूँगा उसके बाद ही मैं उसका explanation स्टार्ट करूँगा लेकिन अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो है times और time के बीच का difference जो मैंने आपको कहा था था ना अभी खुपसरा logic हम सीखने वाले हैं तो दिल थाम के बैठ जाएए pen or paper लेके खुपसरा चीजें पढ़ने वाले हैं लेकिन उस सवाल में थोड़ा समय आप पहले खुद दीजिए जल्दी उमीद करता हूँ कि आप लोगों ने जितना हो सके ट्राइ किया होगा इस सवाल को अभी से times और time का जो सफर है वो काफी खुपसरा तरीके से हम लोग तेह करने वाले हैं तो दिल थाम के बैठिये बढ़ यह से करते हैं इस sum of rupees 12,000 is deposited at compound interest becomes double after 5 years how much will it be after 20 years अभी इसी के type के linked question हमें देखने के लिए जो मिलेंगे उनको कैसे tackle out करना हो तर देखो इस concept को मैं यह कहके हमेशा पढ़ाता हूँ कि यह हमारा फिर हिरा फिरी वाला concept है सर्फिर हिरा फिरी वाला concept मतलब वो जहों वहाँ पर बोलता है ना 21 दिन में पैसे double तो similarly वही चीज यहाँ पर चलता है compound interest में कि अगर मान लेते हैं कि आपने 21 दिन में पैसे double वाले स्किम में अपने 100 रुपे डाले 21 दिन के बाद वो 200 रुपे बन जाएंगे लेकिन मान लेते हैं कि आप वो पैसा ना लेके उसको बोलेंगे कि और 21 दिन के लिए चड़ा दे तो वो पैसा 200 से 400 बन जाएगा और 21 दिन के बाद 800 और 21 दिन के बाद 1600 वो बावु है या 8 गुना 16 गुना ऐसे टाइप का चलेगा 32 गुना उस टाइप का ये चलेगा और इसका एप्लिकेशन हमने एक जगा और भी डाल लखा था जहां पर मैंने कहा इस हाथ दे उस हाथ ले याद है वो सवाल जहां पर एक साल का गया प्रेरा था या दो साल का गया प्रेरा था मान लेते हैं अभी रिसेंट जो कुशन किये थे कि हमने अपना पैसा ले लिया दे दिया अगेन और एक साल के लिए तो वही rate of interest में चलेगा तो यही protocol फोलो करेगा कि अगर भाई साव आपको वो कह रहा है कि आपका एक asset interest में deposit किया गया है जो आपका पैसा है वो double हो जा रहा है 5 साल के बाद तो हर 5 साल के बाद आपका पैसा double होने वाला है तो उसने जब मुझे 20 साल के बाद अपना पैसा कितना है वो पूछा तो मैं आपको एक सरल सा उत्तर देना चाहता हूँ कि अगर आपने 12,000 रुपीज दिया तो 5 years में यह अपना पहला double होके यह value 24,000 बन गया होगा अगले 5 years में अगर मैं बाद करो तो और double होके यह पैसा थोड़ा जगा मुझे चाहिए जादा इसको मैं ऐसे कह सकता हूँ कि मैंने कितना दिया सर मैंने दिया 12,000 तो थोड़ा छोटा लिख रहा हूँ 12,000 जब आप पहले 5 साल की बात कर रहे हो तो 5 साल में आपका पैसा double हो जाएगा double होके आपका पैसा कितना बन चुका है 24,000 और 5 साल अगर आप इस पैसे को रख दोगे तो वो और double हो जाएगा यानि कि वो पैसा बन जाएगा 48,000 and similarly जब आप और 5 साल के लिए रख दोगे तो ये पैसा कितना हो जाएगा और double हो जाएगा यानि कि ये पैसा हो जाएगा 96,000 और जब मैं बात करता हूँ कि और पांच साल रख दूँ तो और पांच साल में ये और डबल होके कितना बन जाएगा 1, 9, 2, followed by triple 0 तो वेड़े सिंपल तरीके से हमने इस सवाल का उत्तर निकाल दिया कि अगर मेरा पैसा पांच साल में डबल हो रहा है और 4, 5 साल के स्पैन में ये पैसा इतना हो जाएगा आप इसको एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हो कैसे? आपको बता है हर 5 साल में डबल होने वाला पैसा? 20 साल में ऐसे 5 साल वाले स्पैन कितने आने वाले है? 4 तो 4 बार डबल मतलब 2, 2 दुगना 4, 4 दुनी 8, 8 दुनी 16 और 16 गुना अगर आप डाइरेक्ट भी कर देते तो इतना आपको मेहनत करना नहीं पड़ता 12 का 16 गुना अगर में करूं तो ये होता है 192 और उसमें अगर में 20, 20 नहीं 3, 0 अगर लगा दो तो मेरा उत्तर आ जाएगा ये लेकिन इसी 16 को प्रात्त करने के लिए आपके पास एक ट्रिक है लेकिन इसको मैं पहले कभी ट्रिक्स नहीं बता था पहले मैं इस लॉजिकल अप्रोच से आपको सारी कुश्चिन 4, 5 कराओंगा फिर बैक टू बैक उस ट्रिक के साथ करवाँगा जैसे कि आपको अंडेस्टनी में काफी हद तक हेल्प मिलेगा सवाल अगला आपके सामने है हाँ सर, सवाल क्या कहा रहा है देखेंगे ध्यान से एक sum of money आप लोग try भी कीजेगा pause करके एक sum of money है जिसको place किया गया है compound interest में वो चार गुना अपने आपका बन जा रहा है 9 साल में तो कितने साल लग जाएंगे उस पैसे को अपने आपका 64 गुना होने के लिए तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ अगर मैंने कुछ भी पैसा दिया x वो पैसा अगर मेरा 4 गुना हो जा रहा है 9 साल में तो ये पैसा आपका 4 x हो गया होगा अगर मैं आपसे कहूँ कि और 9 साल के लिए इस पैसा को रख दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा सर और 4 गुना के साथ ये पैसा 16 x हो जाएगा और अगर मैं आपसे कहूँ कि ये पैसा और 9 साल रख दे तो ये कितना हो जाएगा सर और 4 गुना ये पैसा हमारे पास 64X हो जाएगा अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ क्या आपको आपके पैसों को 64 गुना करना था हाँ क्या आपका पैसा X से 64X यानि कि 64 times हो चुका है हाँ सर 64 times हो चुका है और साल कितने लग रहे हैं सर 9, 9, 18, 9, 27 यानि कि 27 साल लग रहे हैं तो अगर इस सवाल का मैं सही उत्तर की बात करूं तो वो होगा option number C 27 years में आपका जो पैसा 9 साल में 4 गुना होता है वो 27 साल में 64 गुना होने की ख्षमता रखता है बट अगर आपके दिमाग आप एगा अगर immature होंगे तो आपके दिमाग में तरह तरह के thoughts आएंगे क्या? कि सर अगर वो 4 के ऐसे power में ना चलके 4, 16, 64, 256, 1024, 4096 ऐसा ना देके 80 गुना पूछ लेता तो तो उस सवाल को हम solve ही नहीं कर पाते उसका पीछे का reason जानने के लिए हमें एक बाद इस सवाल को basic से बनाना होगा मैं आपको कोई भी चीज अदूरा नहीं पढ़ाओंगा जो भी पढ़ाओंगा दिल से पढ़ाओंगा अच्छे से बढ़ाओंगा अगर आपका कोई पैसा नियम अनुसार 9 साल में 4 गुना हो रहा है तो क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ इसके previous में भी आपके दिमाग में वो सवाल हो अगारे 20 साल, 15 साल 10 साल, ऐसे 5 के span में ना देके 22 साल दे दिया होता है तो सारे सवालों का जवाब एक ही जगा दे रहा हूँ इस previous सवाल जिसकी बात की जा रही है जहां पे 9 साल में आपका पैसा 4 गुना हो रहा है उसको अगर मैं basic traditional form में लिखूं तो वो कैसा लिखा जा सकता है कि सर अगर P whole into 1 plus R by 100 to the power T compound amount कहलाता है एक ही formula master formula है भाई तो अगर आपने एक principle दिया X का 1 लेने से भी चलेगा ले लिया X आपका traditional मतलब एक सी favorite है उसको कितने rate of interest में आपने invest के है वो नहीं पता लेकिन वो पैसा जब आप 9 साल के लिए रख रहे हो क्यूंकि आप अगर चाहो तो X X अभी भी cancel कर सकते हो लेकिन क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ इस 9 power को काटने के लिए इस 4 को किसी के 9 power पे बैठना पड़ेगा क्या 4 किसी के 9 power पे बैठता है नहीं न अगर 4 किसी के 9 power पे नहीं बैठ सकता तो क्या ये सवाल आगे बढ़ सकता है हाँ बढ़ सकता है लेकिन सर मैं तो बढ़ा नहीं पारा क्यूं क्यूंकि आप पागल हुए हो R के पीछे आप R को निकालने के लिए ही इसके 9 power में लिखो गे तब ही brackets कुलेगा और R का value आएगा लेकिन क्या इस सवाल ने उसने आपको R का value पूछा उसने जो पूछा वो मैं निकाल सकता हूँ इसके मदद से कैसे क्या अगर वो सवाल मुझे पूछ रहा है कि ये पैसा 64 गुना कितने साल में होगा मतलब क्या मैं इसको ये कह सकता हूँ कि वो amount जो है वो मेरा 64 गुना हो जाएगा अगर मैं x दे रहा हूँ सेम पैसा तो मुझे कितने समय लगेंगे उस पैसें को 64 गुना करने के लिए क्या यही मेरा requirement है requirement या फिर desire है अब इस value को पहुंचने के लिए कि मैं आपसे कह सकता हूँ कि x जो आपने काटा वो किसी भी side LHS और RHS में multiply हो सकता है उसके लिए आपको कोई जिंता नहीं करना है जो problem आपको face यहाँ पे होना चाहिए वो यह है कि आपको 4 को 64 बनाने की कोशिस करनी है 4 को 64 बनाने के लिए कोई बुद्धिमान प्राणी यह भी बोलेगा कि 4 में 16 का गुणा कर दे लेकिन आप इधर 16 इधर 16 multiply करके answer में कुछ भी changes ला सकते हैं question में कोई भी changes ला सकते हो नहीं आपको जो change चाहिए वो major change कहां पे चाहिए power में चाहिए मतलब आपको 4 से 64 का traveling power के form में करना है तो यह 1 plus r by 100 to the power a to the power m whole to the power m multiply हो जाएंगे तो यह हो जाएगा आपके पास 27 और यह value हो जाएगा 4 का cube 64 क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो इधर अपना एक LHS में x और RHS में अपना एक x multiply कर दो क्या आपको जो requirement था वो मिल चुका है सर कैसे ज़रा दिखाना x के जगा x बैठा है 1 plus r by 100 1 plus r by 100 64 x चाहिए 64 question mark के जगा कितना बैठा है अरे सर आप तो miracle हो miracle मैंने का कितना हो गया मतलब सर उसी पैसे को अगर मैं 27 साल लग देता तो ही 64 होता क्या अब आपको आपके सवाल का जवाब मिल चुका है अगर यहाँ पे आपको 16 गुना करना है तो 4 का square 256 गुना करना है 4 का to the power 4 1024 गुना करना है to the power 5 4096 करना है to the power 6 अगर power में ना देके 80 दिया आप उस 4 को कभी 80 के मतलब power में लिख सकते हो 80 को कभी 4 के power में नहीं न तो वो question कैसे solve होगा ना R मिलेगा ना आपको desired चीज मिलेगा वैसे तो fractions बहुत गंदे हो जाएंगे अगर ऐसे ego पे लेना है तो ले सकते हो कि भाई 80 बनाने के लिए कुछ लेकिन वो solve नहीं होगा क्योंकि irrational वगेरा सब चीज आ जाएंगे तो इसे लिए आपको mandatory है कि इस question में जो figures दिये जाएंगे वो ऐसे दिये जाएंगे जो कि powers और time को काफी खुबसुरत तरीके से follow कर रहे होंगे प्रोटोकॉल compound interest का record कर लो compound interest को note भी बना लो compound interest का मन गड़न सवाल possible नहीं है लिख लिया जो आपके curiosity होता ना कि percentage में अगर ऐसा होता वैसा होता इस chapter में आप कभी नहीं कह सकते क्योंकि इस चवाल में थोड़े इधर उधर के साथ आपका और question solve नहीं होगा question इस तरीके से frame होगा जो कि solvable होगा ये चीज आपको ध्यान रखना है क्या आपने एक चीज feel किया सर क्या मैं अभी आ रहा हूँ आपको लेकर trick के पास ठीके सर आओ trick के पास trick में क्या है ध्यान से देखना trick को मैं trick में आपको ये कहना चाहता हूँ कि भाई साहा आपको ये 9 given था हाँ सर उस 9 में 3 का गुणा होते ही 27 जो है वही मेरा answer निकल के आगया अरे सर हाँ वो तो मैंने सोचा नहीं था तो सर इसको करेंगे trick में कैसे मैंने का सुनो तुम्हें जो time दिया गया है या फिर उल्टा लिखते हैं कैसे आप मुझे बताओ कि आपका कितना time कितने साल में हो रहा है सर मतलब क्या आपको ये ही दिया है कि आपका 4 times होने के लिए ऐसा ही लिखना 9 years लग रहा है इस certain time 4 times 9 years आप पहले times को लिखना फिर time को लिखना years फिर आपको देखना है कि ये given है लेकिन required क्या है required है आपको 64 times बात साफ है और वो कितना है वो ही निकालना है बस आपको एक ही चीज ध्यान रखना है कि 4 और 64 के बीच का जो संबन बनेगा वो power के बीच में बनेगा यानि कि आपको 4 का 3 पावर चाहिए न 64 मतलब 4 का 3 पावर जो यहाँ पे आप power में दोगे वहीं आप time के साथ multiply करोगे और जब आप 9 तिया करोगे तो यह value कितना निकल के आ जाएगा 27 यह इस सवाल का खुब सुरह सुरुत है सर यह थोड़ा एक और बार समझा देंगे तो मज़ा आ जाएगा ध्यान से सुनना सभी लोग drop your pens और basic नहीं बताऊंगा basic के बारे में मैंने चर्चा कर लिया है अब drop your pens just listen to me very carefully very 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 carefully एक certain sum है place के आगया compound interest 3 गुना हो रहा है 7 साल में 3 गुना हो रहा है 7 साल में कितने साल में ये 81 गुना हो जाएगा अपने आपका सर अगर मैं x दूँ तो 3 गुना 3 x हो रहा है 7 साल में मैंने का हाँ सर और 7 साल अगर मैं रख दूँगा तो और 3 गुना 9 x हो जाएगा सर अगर मैं और 7 साल रख दूँगा तो और 3 गुना 27 x हो जाएगा सर और साथ साल अगर में रख दूँगा तो 3 गुना 81X हो जाएगा बेसिक मुझे ये कह रहा है कि सर मुझे अपने पैसों को X से 81X यानि कि 81 टाइम्स करने के लिए साथ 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 28 साल लग रहे हैं तो सवाल का सठीक उत्तर option number Z आ चुका है लेकिन मैंने जो प्रोटोकॉल कहा उस हिसाब से भी आपको सेम चीज मिलेगा कैसे 3 times 7 years 3 times 7 years आपको चाहिए 81 times required है 81 times how many years यही न just express this 81 in 3's power 3 का 4th power और जो यहाँ पे power में आएगा वही यहाँ पे गुणा होगा 74 के कितना सर 7, 4, 28 साल क्या यह धीरे-धीरे समझ में आ रहा है चीज एक और सवाल इसका example ले और कभी 80, 90 यह नहीं आ सकते इसके बाद आता तो 243, 729 ऐसे करके आना चालू होता 2197 इस तरीके से आना चालू होता सर यहाँ पे क्या है एक certain sum of money है सबसे पहले तो उस सवाल का अंसर दे देते हैं अगर trick स्टार्ट ही हो गया है तो उस सवाल का उत्तर दे देते हैं थोड़ा reverse travel करेंगे तो आपको और जादा भी clarity आ जाएगा इस सवाल का आपको एक पैसा दिया गया था जो कि कितना हो रहा था double यानि कि two times ध्यान से देखिएगा पूराना सवाल है five years में हासर इस बार आपको उसने twenty years के बारे में scene पूछा उल्टा और पूछा कि वो कितना होगा मने खा कितना छोड़ो कितना times अगर होगा वो निकाल दूँ तो मज़ा आ जाएगा सर कैसे मैं देता हूँ मज़ा आप तिंटा क्यों कर रहे हो right hand side में जो year से वो पांच से बीस होने के लिए पांच का चार गुना किया गया होगा और पांच का चार गुना तभी होता है जब दो का पावर चार होता है दो का पावर चार कितना होता है 16 मतलब इसी दौरान आपका पैसा 16 गुना हो गया होगा और यही मैं कह रहा था कि 12,000 का डाइरेक्ट आप 16 गुना करके भी आपको answer मिल जाएगा क्या है चीज देख रहे हो क्या बवाल चीज है compound interest कितना logical पढ़ाईए भाई साब इधर से उधर जाओ उधर से इधर आओ टाइम सोर टाइम के बीच का यह तो सुरुवात है भाई अब जिस लेवल पर मैं question आपको खिलवाओंगा न मजा आजाएगा कसम से बोलो कसम कह रहा है मजा आजाएगा एक certain sum है जो की आठ गुना हो रहा है 12 साल में तो 16 गुना कितना भाई साब इतना पढ़ाने के बाद भी बेवकूफ इंसान बोलेंगे 24 साल बोल चुके हो आप लो मुझे पता या है पता नहीं आप में क्या जोस रहता जल्दी answer करने में थोड़ा सोचना नहीं समझना नहीं previous question को recall नहीं करना तुरंत तो answer और 8, 12, 16, 12, 24 ना सुनो उसने कहा कि आपका पैसा पहले तो आप प्रिक इसको सुचिए आपको दिया है 8 times होने के लिए 12 years एगरी करोगे तो आपको 16 times पहुंचने के लिए कितना साल लगेगा क्या यहां तक each and every individual को पता है 16 times होने के लिए आपको कितना साल लगेगा क्या यह 8 के direct power में बैठा है कि मैं इसको express कर दूँगा क्या यह 16, 8 के direct powers में बैठा है कि मैं इसको express कर दूँगा नहीं न अगर यह आपके direct powers में नहीं बैटा तो इसमें आपको थोड़ा महनत करना होगा कैसे आपको यह जानकारी लगाना होगा कि 8 और 16 किस common number के power में चल रहे मैं पूरा धागा खोल के दिखाऊंगा पहले trick बता रहा हूँ समझो मेरी बात को सर कहीं 2 का क्यों 8 और 2 के power 4 16 की चर्चा तो नहीं हो रही है मैंने का बिल्कुत सही पकड़े हो अब मैं reverse travel करूंगा सर reverse कैसे मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ 8 मतलब 2 to the power 3 टाइम सोने के लिए आपको 12 साल लग रहे है 12 साल मतलब अगर मैं आपसे पूछ ले था अचानक से कि 2 टाइम सोने के लिए कितना साल तो आप क्या कहोगे सर मेरा दिमाग तो ब्लैंक ही हो गया मैंने का सुनो अगर 2 टाइम सोने के लिए कुछ भी आपका n येर्स लगा होगा तो 2 टूदी पावर 3 टाइम सोने के लिए n इंटू 3 येर्स लगा होगा और वही जो 2 टूदी बार फिर 8 ट्री 8 टाइम सोने के लिए n इंटू 3 लग रहा है वो अगर 12 येर्स है तो क्या आप सभी को n का वैल्यू 4 मिल चुका है ओके सर गौच यू सर 4 टिया 12 न कि अगर सच में 2 गुना होने के लिए 4 साल तो 2 का 3 पावर 8 गुना होने के लिए 4 इंटू 3 बारा वही लग रहा होगा वही प्रोटोकॉल मैंने फॉलो किया आप लोगों का यही न अगर 2 गुना होने के लिए 4 साल तो अब 16 के पास आने के लिए 2 का 4 पावर होने के लिए तुम्हें कितना साल लग जाएगा? सब जितना 2 गुना होने के लिए लगता है उसका 4 पावर मतलब 4 गुना तो जितने लोगों ने option number C sorry A, 16 को answer का है सही है जितने लोगों ने C को answer का है गलत है तो answer इसका कितना हो जाएगा? 16 years अब इसके पीछे का धागा खोल के दिखाने का वत आच चुका है थोड़ा देखेंगे आपका पैसा था वो सीधा 8 times 8x हो रहा था और साल कितना लग रहा था? 12 साल, पुरा basic वाला दिखा रहा हूँ आपको वही sum को 16x करना है और पूछा है कि कितना समय लगेगा? आपको पता है कि यहां से यहां बहुत important concept है दुगना होने के लिए अगर कितना समय लग रहा है वो मैं निकाल दो, तो काम खत्म मैंने कहां, तो sir मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, मैंने कहां अगर 8x से 16x एक दुगना का सफर्त है क्या जा रहा है तो x से एक दुगना 2x, उससे एक दुगना 4x और उससे एक दुगना करके हमने इस 8x तक का सफर्त है क्या होगा? मैंने कहां सर यह पूरे 12 साल में हर double होने के लिए बराबर समय लगा होगा मैंने कहां 12 को अगर 3 बराबर समय में मैं बांटू तो यहां पे भी 3 साल लगा होगा यहां पे भी 3 साल लगा होगा 3 बराबर इससो में यहां पे भी 4 साल लगा होगा, यहां पे भी 4 साल लगा होगा और यहां पे भी 4 साल लगा होगा क्या ये चीज each and every individual को clear है काफी खुपसूरत सा सवाल है यार चार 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 ऐसे करके आप मज़े लेके इस सवाल को उड़ा सकते हो थोड़ा और इसके गंबिरता में जाए सर ये समझ नहीं आ है मैंने का मुझे पता है मैं पढ़ा रहा हूँ मुझे बता है एक और सवाल उसी तरीके का सर एक सरटन सम है जो की 27 गुना हो रहा है 36 साल मैं सर मुझे करने दो 27 गुना 36 साल बात साफ बात साफ 81 गुना होने के लिए कितना सम है सर मैंने का हाँ डिटो वही टाइप का है मैंने का करेंगे कैसे वो बताओ ज़्यादा बातचित नहीं सर 27 के डाइरेट पाउर में मैंने का नहीं है सर लेकिन दोनों के दोनों किसी एक के डाइरेट पाउर में मैंने का हैं किसके सर अगर मैं बात करूँ तो ये हमारे पास 3 का Q और ये हमारे पास 3 का 4 मैंने का ठीक है अगर 3 का cube times होने के लिए आपको 36 साल लग रहा है तो 3 times होने के लिए आपको कितना साल लगा होगा सर ये में कैसे लिका लूँगा अगर 3 गुना होने के लिए x साल लगा होगा तो 3 का 3 साल लगना चाहिए उसका 3 गुना समय लगना चाहिए पावर में जो है multiply होगा अगर x into 3 36 है तो x का value कितना आगया आपके पास 12 अगर 3 गुना होने के लिए 12 साल तो 81 जो कि 3 का 4 पावर है वो होने के लिए समय कितना लगेगा 12 का 4 गुना यानि कि 48 years लगेगा तो आप में से जितने लोगों ने option number D 48 years को अपना answer मार किया है hats off किपड़ गजब जबरदस चल ले ही आपके तेयारी कितना बहतरीन concept है यार पियोर पावरफुल concept सर इस concept के उपर आधार करके कुछ और बहतरीन सवाल कर सकते हो करोगे हाँ सर पक्का ये लो सर एक सम है 4800 जो बन जा रहा है 6000 चार साल में एक certain rate of compound interest में ये आपका कितना amount देगा 12 साल के बाद इसका जो basic approach है पूरा traditional basic पूरा उसमें आपको rate के थ्रू जाना है और आप अगर rate निकाल के जाओगे तो it will be time consuming yes or no बट मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहता हूँ जब भी आपको कुछ पैसा कुछ होते वक्त समय दिया गया है तो कुछ समय के बाद कितना होगा अगर ये समय आपके direct multiples में है तो आप कुछ खेल खेल सकते हो सर कैसे मैं बताता हूँ अगर 4,800 रुपए 6,000 बन गया चार साल में तो कितना times हो रहा है पता है सर times तो नहीं हो रहा है मैंने का क्यों कि सर times start होने के लिए 4,800 का डबल 9,600 कम से कम जाना होगा 14,400 जाना होगा मैंने का नहीं ये भी times है सर कैसे जब 100 200 बनता है जो जो time two times होता है वो आता कहा से 200 divided by 100 इसी से जो मेरा fraction वाला series number series में पढ़ाता हूँ न right hand side number divided by left side number similarly जब 75 को आप 300 बनाते हो तो जो 4 गुना आप confidently कहते हो वो कैसे आता है 300 बटे में 75 लेकिन कल अगर 80 200 बन रहा है तो कितना times 200 बटे में 80 जवाब करोगे तो यह धाई गुना हो रहा है and same thing अगर हम यहाँ पे लगाएंगे तो इसको कैसे implement करेंगे अगर मेरा पैसा 4800 से 6000 हो रहा है तो times कितना हो रहा है सर्च 6000 अपॉन में 4800 1200 से काटा 5 बार 1200 से काटा 4 बार तो यह 5 बाई 4 times हो रहा है कितने साल में? 4 साल में आपको बता है कि इसका फिरहरा पर यह कौन सर्थ 4 साल में जितना times होगा हर 4 साल में उतना times होगा तो क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ? क्या सर्थ? 4 साल में अगर 5x4 times हो रहा है, तो और 4 साल में, मतलब आपने दिया कितना? 4,800 यह 5x4 times हो गया, कितने साल में? 4 साल में, इसको मत निकालो. सर, यह तो है, मैंने खाँ, है तो है. लेकिन और 4 साल, क्यूंकि आपको 12 साल चाहिए, मतलब और 4 साल के बाद, ये अपना सफर और 5x4 कर देगा सर इसको निकालू, मैंने का नहीं और 4 साल के बाद ये अपना पैसा 5x4 टेम्स कर देगा, सर ये निकालू मैंने का कैसे, सर अगर मुझे यहां से यहां तक ही जाना है तो 6000 में 5 बटे 4, 5 बटे 4 दो बार multiply करना है तो 4, 4, 16, 16 से काटोगे 16, 14, 14 यानि की हो जाएगा 12, 120 भाई साथ, मेरे range के बाहर होता है टेबल्स, चार में अगर मैं काटूँगा तो ये कितना हो जाएगा, 1500 चार में अगर मैं काटूँगा तो 375 और उसका 25 गुना 375 का 25 गुना यानि की 375 00 बटे में 4 कर दो ये हो जाएगा 9, 15 यानि की 3, 12 और ये 300 यानि की 75, 9, 3, 75 इस सवाल का बिल्कुल सठीकुरतर, option number C बस आपको क्या करना था कि 4800 अगर 6000 है तो ये 5 by 4 टाइम से वो जानना था 4 साल में and there should be this relation कि 4 के multiple में 12 है, 16 होता तो और एक बार, 8 होता तो एक बार कम, 20 होता तो और एक बार, इस तरीके से करते अगला सवाल एक सम है सर 2000 वो बन जाता है 4000 दो साल में compound interest में, कितने साल में ये पैसा 16000 बन जाएगा मैंने का सुनो मेरी बात, हाँ सुनाओ आपकी बात आपका पैसा 2000 है हाँ सर, ये उसी previous सवाल का थोड़ा time ना, मतलब वो time दिया था और amount पूछा था ये amount दे के समय पूछ रहा है कि कितना साल लगेगा तो तुम्हारा 2000 जो है वो 4000 बन गया था आपको पता है, हाँ सर, और वो भी डबल करना होगा 8000 एक बार डबल करना होगा 16000, हर डबल का अगर 2 साल, हर डबल का अगर 2 साल, तो 2000 से 16000 तक का जो पूरा सफर है, वो ते करते करते कितना साल लग जाएगा, 2, 2, 4 2, 6, यानि कि total 6 years का span लग जाएगा, और मैं बार-बार कह रहा हूँ, reason मैंने आपको एक बार दे रखा है कि ऐसे question जब आते हैं तो एक proper pattern में आएँगे, जैसे कि वो doable, solvable होगा ऐसा नहीं कि मन गड़न वो कुछ भी दे देगा क्या यहां तक kitchen every individual को clear है काफी कुपसुरा तरीके सा हम इसको कर पा रहे हैं ठीक है सर, अब आगे बढ़ें, अगले सवाल पर थोड़ा कुछ unique करते हैं सर, unique क्या? इस सवाल में कुछ unique करेंगे ठीक है सर एक certain sum up money है जो कि amount होता है 9906 साल में और 16500 होता है 12 साल में तो आपका 18 साल में यह कितना होगा? काफी interesting सवाल नहीं है 6 साल, 12 साल, 18 साल लेकिन आपको interesting के साथ एक और hint भी मिलना है कि सब 6 के multiples में चल ले मतलब magic तो होगा क्या magic है? वो मैं आपको दिखाता हूँ आपका पैसा कितना था? क्या आपको उसके बारे में कोई idea था? No लेकिन आपका पैसा जब आपने 6 साल के लिए रखा तो वो पैसा कितना हो गया? आपको idea है? 9,900 जब आपने उसी पैसे को 12 साल तक रखा था स्टार्टिंग से यही बात चल लेगे न 12 साल तक रखा था तो आपका यह पैसा 16,500 बन गया था क्या मैं एक सवाल आपसे पूछ सकता स्टार्टिंग से 12 साल इस 6 साल के बाद से कितने साल के बाद की बाता कर लेगे है 6 साल और अगर आपको 18 years यह कितना होगा तो स्टार्टिंग से जब मैं 18 साल जाने की कोशिस करूँगा तो वो 6-6-12 के बाद और 6 साल बाद का ही वैल्यू है सर यह सब कुछ तो मैंने भी पकड़ लिया था लेकिन इसके बाद मैं लिंक नहीं पा रहा हूँ सर वो लिंक मुझे दे दो मैंने का लिंक तो तुमारे सामने है इसके पास क्यों आ रहे हो आपका पैसा हर 6 साल में इसके फिक्स्ट टाइम होता है यह 6 साल में यह कितना टाइम से सर वो कैसे निकालेंगे मैंने का 16,500 राइट साइड नमबर डिवाइड बाइ लेफ्ट साइड नमबर 0000 11 9 तैम्स 11 कट करेंगे तो यह 15 तैम्स 3 में कट करेंगे तो यह 5 by 3 तो इन every 6 years your money is becoming 5 by 3 times so in next 6 years it will become again 5 by 3 times from 16,500 and if I calculate 16,500 into 5 by 3 3 में कट करोगे तो यह value हो जाएगा आपके पास 5,500 and this value will be 275 followed by 20 and your answer will be option number D what if it would have asked you to find the initial principle no worries no worries हर 6 साल में 5 by 3 गुना होना confirm है तो कोई एक पैसा है जिसमें 5 by 3 होके वो 9,900 बन गया है तो X एक number है जो कि 5 by 3 गुना होके 9,900 बन चुका है तो वो X कितना है सर्मेह निकाल के देता हूँ 5 में काट करेंगे तो यह हो जाएगा आपके पास 19,95 तो यह हो जाएगा आपके पास 95 ना 95, 40 यानि कि यह हो जाएगा 80 और यह अगर मैं कहूं 8 यह 24 यह 27 और यह हो जाएगा आपके पास 29 और यह हो जाएगा आपके पास 5 चेक कर लेना एक बार मैं खुद ही चेक कर लेता हूँ 57, 240 बिल्कुल सही है 59,40 यह आपका इनिशल प्रिंसिपल होता तो इसके बारे में भी आपको बता है 27,500 इसके बारे में भी आपको बता है 59,40 और क्या चाहिए और क्या चाहिए 6,66 span fixed टाइम सोर टाइम के बीच का रिलेशन क्लियर होता जा रहा है तो हम सब करते जा रहे हो session को like और share करते जा रहे हो रिक्वेस्ट है यार efforts को appreciate करना आपका काम है 11,200 रुपे हमने दिये वो बन गया 17,500 at a certain rate of interest compounded annually in 7 साल अब again change हो चुका है भाई लो आपको amount बताना है at the end of 10.5 मैंने आपसे क्या का था मैं इसके हर एक pattern जो आपको paper में आने के संबावना रखते हैं वो सब बता होना हर एक pattern ये खुब सुर्थ pattern है आपने अपना पैसा दिया जो की 11,200 के नाम से जाना जाता था और ये पैसे आपके 7 साल में 7 साल में कितना बन गया सर ये पैसे मेरे 7 साल में 17,500 बन गया यहां तक बात सभी को साफ हाँ सर यहां तक बात सभी को साफ उसने कहा at a certain rate of interest गया compounded annually in 7 साल find the amount at the end of कुछ गर्ड़ हमने कर दिया है मेरे ख्याल से इससे पहले जो मैं इतने नजदीक लिक रहा था वो शायद दिखनी रहा होगा आप लोगों को है चलो थोड़ा दूर से start करेंगे इस बार यह चीज में ध्यान रखूंगा इतना zoom in हो गया है क्या क्यूंकि इसके बाद इतना ही space है मैं utilize कर रहा होगा properly अगर आपको पूछा गया है कि find the amount at the end of 10.5 years तो आपको इसी starting से 10.5 years की तलाश है मैं एक बार देख लू कि क्या कुछ छूटा है 5940 नहीं दिख रहा है 2000 दिख रहा है 4800 दिख रहा है अच्छा हुआ भाई कसम से बच गया हूँ सारे questions में दिख रहा है thank God अब थोड़ा इस चीज का ध्यान रखना होगा border border neckline पूरा जा रहा है आपको पूछा गया है कि अगर एक पैसा 11,207 साल में इतना हो रहा है तो 10.5 साल के बाद वो कितना होगा यही है आपका सवाल है भाई लोग हाँ सर सवाल तो यही है अब सर जवाब कैसे दे मैंने का सुनो यहां से यहां तक 7 साल का सफर यहां से यहां तक 10.5 साल का सफर दो 3.5 years का span रहेगा दो 3.5 years का span रहेगा आप मेरी बात को समझ रहे हो तो अब मैं पूरी तलाश में हूँ कि अगर हम ये मालूम कर दें कि actually में पैसा साड़े तीन साल में कितना गुना हो रहा है तो अगले साड़े तीन साल में उतने ही गुना करके हम इस value को दे दें आपको बात simple अब ये लेकिन कैसे पता चलेगा कि 3.5 साल में वाकई में हो कितना गुना रहा है मैंने का इस 3.5 साल में मान लेते हैं ये आपका पैसा x टाइम सुआ है और अगले 3.5 साल में मान लेते हैं एक ही टाइम होता है तो यहाँ पे भी x टाइम सुआ होगा और यहाँ पे ही आपका x times हो आओगा क्योंकि हर frequent एक fixed span में एक fixed number of times होना compound interest का property है तो क्या मैं आपसे एक सवाल कह सकता हूँ कि 11,200 पहले x गुना और फिर एक और बार x गुना होके 17,500 बना होगा हा सर बढ़िया है तो क्या आपको x square is equal to ये divide करते ही पहले तो 2,0,2,0 कटे 175 by 112 दिखा हा सर 7 में काटोगे 25,7 में काटोगे तो ये 1 और 6,16 25 बटा 16 दिखा हा एक से square 25 बटा 16 तो क्या आप सभी को x का value square root करते ही 5 बटा 4 दिखा हा सर 5 बटा 4 दिखा अगर x का value 5 बटा 4 है तो आपने कुछ conclusion ड्रॉजन ड्रॉ किया हा सर मैंने कि हर साधे 3 साल में हमारा पैसा 5 by 4 टाइम्स हो रहा है मैंने कहा क्या तुम्हें ये वाले में कोई दिलिजस्पी है और आपको इस वाले में दिलिजस्पी है तो आपका पैसा यहां से x टाइम्स यानि कि 5 by 4 times होके ये बन गया होगा अब 17,500 को अगर मैं 5 by 4 times करके बना दूँ तो वो कितना बन जाएगा सर 4 से काटोगे 4 बार 16 फिर 3 बार फिर यहां पे 300 और ये हो जाएगा आपके पास 75, 25 ये हो जाएगा 35, 37 ये हो जाएगा 15, 18 और ये हो जाएगा 21 21, 875 अगर आप में से किसी लोग ने भी मेरे से पहले उत्तर खुच से निकाला है सही में hats off, keep it up, गजब, जवरदस चल लिए आपके तैयारी hats off, सही में कर पाओगे काफी खूब सुरत ये जान बूच के दिया जाता है और उसका reason रुपए दिये जो कि बन गए 6,300 एक certain rate of interest में compounded annually वो भी 3 साल में then कितने साल में 22,500 बन जाएगा इतना रुपए, same rate of interest compounded annually अगर हम पूरे basic से जाएगे तो वो पूरा का पूरा आपको rate के थूर जाना होगा लेकिन मैं आपको बार-बार कहना चाहता हूँ जब पैसे कुछ times हो रहा है कुछ particular span दे रहा है मतलब वो इसी chronology, इसी times और time के relation से बनेगा most expected questions है यह so sir क्या करें यह जरा बताना मैंने का दिया कितना sir दिया तो 3,500 मैंने का बना कितना sir बना 6,300 मैंने का कितने साल में sir 3 साल में मैंने का यहां तक बात साफ है 3 साल में सवाल क्या पूछा कि कितने साल में 22,500 बन जाएगा 7,2,9,00 same rate of interest चल दा है मतलब यहां पे जो times का fundा होगा, कितने साल में इतना times यहां पे भी fundा रहेगा principle को जो भी कर दो times और time के बीच का fundा वही रहता है sir मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ मैंने का कहो sir क्या आपने देखा कि इस 3 साल में यह कितना times हो रहा है मैंने का नहीं sir मैं दिखाता हूँ मैंने का हाँ sir right side number 6,300 divided by left side number 3,500 00,00 काटा 7 में काटा 9 times 7 में काटा तो यह हो जाएगा आपके पास 5 times मैंने का ठीक है यह हमारे पास 9 by 5 times हो रहा है sir इस 9 by 5 तक तो मैं आप से पहले ही पहुंच गया था कसम से लेकिन उसके बाद का link sir मेरे दिमाग में कुछ नहीं आ रहा मैंने का मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ जरा मुझे बताओ कि यह यहां से यहां जाते वक्त कितना time सुआ sir मैं बताता हूँ 7 2 9 00 divided by 2 2 5 00 00 00 गय और अगर मैं इसको काटूँ तो 9 में काटेंगे तो यह 81 तक हो रहा है क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ पूछो sir पूछो अच्छे से कोई पैसा 81 by 25 times होने का मतलब अगर मैं कहूँ कि वो पहले 9 by 5 times होके फिर 9 by 5 times होके गया है तो आप मुझे मना तो नहीं करोगे अरे एक ही बात है न यहां से यहां तक का सफर तुम्हें एक बार में 81 by 25 में तेह करो या 9 by 5 या 9 by 5 करके दो बार में तेह करो मुझे उससे कोई मतलम नहीं है हो सकता है न सर इससे लेकिन आपको क्या benefit मिलेगा मैंने का benefit यह मिलेगा कि आपका हर 9 by 5 times होने के लिए 3 साल लगते हैं सर यह कब हुआ क्यूंकि rate of interest आपका यहां पे भी जितना है यहां पे भी उतना ही है तो same rate में यह times का relation जो है वो गड़ा खुबसूरत रहता है तो सर इस 9 by 5 तक पहुँचने के लिए 3 साल लग गये होंगे इस 9 by 5 तक पहुँचने के लिए 3 साल लग गये होंगे तो इस पैसे को यहां से यहां तक पहुँचने के लिए कुल मिला के 6 साल का समय लग गया होगा तो आप में से जितने लोगों ने 6 साल को अपना answer मार किया बिना rate work करके इसी तरीके से टाइमस और टाइम के लॉजिक से खेलके हैटस ओप के बिड़व गज़न जबरदस चल लेगे आपके तैयारी बहतरीन कुशन, बहतरीन कॉंसेट, बहतरीन अप्रोच, बहतरीन शेशन बहतरीन लाइक और शेयर चाहिए मेरे को चाहिए समय लो, मैं आपको समय दे रहाँ, मैं चॉकलिट livre आपको मैं समय दे रहाँ, देखते हैं आपका दिमाग कहां तक दौड़ता है, मैं देखना चाहता हूँ मैं स्थिस्त आप dewड़ता हूँ क्या कर रहे हो और एक पिस्खा लेते हैं मिल्की बार ट्राकत मिलेगा अब ही तक हमने जितने भी क्वेस्टेंस में टाइम्स और टाइम का कॉंसेट डाला वहां पर आपका अमाउंट भी कम्स मतलब पैसा पूरा का पूरा इतने गुना हो जा रहा था यहां पर पैसा कुछ हो नहीं रहा पैसो में कुछ इंट्रेस्ट मिल रहा है हाई या ना तो इसके पीछे का फंडा मैं कुछ बहतरीन तरीके से आपको समझाने जा रहा है आप बस ध्यान से सुनिएगा सवाल के कॉंसेट को ठीके से पताओ भी सब यह पागल हो इसको पकड़ना पड़ेगा मैं जो कह रहा हूं आप इसको ध्यान से सुनना बहुत ध्यान से सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से आप लोग स्कूल में भी मैट्स पड़ रहे थे और ऐसा हमेशा होता था कि टीचर कभी ऐसा तो नहीं कि खराब पड़ाते थे या हम स्टुडेंट खराब थे बड़ चीजें दिमाग में नहीं रहते थे बूल जाते थे हम लोग human है हो सकता है ये गलती आज भी आप compound interest अच्छे से पढ़ रहे हो जब तक मेरा साथ है मैं हमेशा एक चीज़ कहता हूँ न कि ये मेरे सारे के सारे ब्रह्मास्त्र है मैं आपके ब्रह्माजी और ये मेरे जो अस्त्र है जब तक मैं आपके साथ हूँ तो ये ब्रह्मास्त्र ब्रह्मास्त्र रहेगा लेकिन मेरा हाथ छूटते ही ये नॉर्माल अस्त्र बन जाएगा ब्रह्मा का साथ छूटते ही ये अस्त्र बन जाएगा ये आपके practice आपके revision आपके concept clearing knowledge के उपर repent करता है कि आप खुझ से भी उस अस्त्र को project करके ब्रह्मास्त्र बना सकोगे या नहीं अगर आप सिर्फ मेरे question को देखके ही मेरे साथ ही चलके खुश हो जा रहे हो तो आपसे बड़ा बेव कुछ नहीं है अरे हमें ये सारे सारे skills हमें पहले ही पता चल गया था कि हम बढ़िया से कि मेरे साथ खुश हो के चले जाओगे कि सर ने पढ़ा दिया मैं पढ़ लिया खुतब तो गलत आपको revision देना होगा ये एक छोटा सा request है ठीक है sir revision देंगे लेकिन आप कहना क्या चाते हो आप तो इतना आज बात नहीं कि आज अभी इतना क्यों बोले जिन्दगी में जब आप compound interest का कोई भी concept भूल रहे होंगे तो आँख बंद करके ये लिख लेना क्या ये चीज each and every individual को clear है अगर नहीं तो वीडियो स्टार्टिंग से देखना बीच में से कोई आएगा मुझे पसंद नहीं मताया नहीं था कि 100 में 10% का interest मिला इतना फिर 110 पर 10% 11 मिला इतना 121 का 10 मतलब मैंने principal को 100 माना और rate को 10% माना ये फर्स्ट ये का end ये सेकेंड ये का end ये थार्ड ये का end ये फोर्त ये का end ठीक है अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ आपको मैं बड़े खुपसरत खुपसरत चीज़ें बताऊंगा अभी चीक है यहां से यहां interest कितने का है अब दूसरा वाला सपोज एक छोड़ के मैं इसको बोल रहा हूँ यहां से यहां इनके बीच का interest कितने का है यही particular इसी span में जो interest लगा है वो कितने का है सर वो है कै यहां तक clear मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ हाँ सर सवाल पूछो अच्छे से जवाब देना है यह जो आपने blue color में दो interest लिखे हैं इंट्रेस्ट के बीच का ratio कितने है मैं इस background पे लिख रहा हूँ सर 11 इस्टो 12.1 point को हटाते ही यह 110 बन जाएगा और यह 121 11 में काटते ही यह 10 और 11 में काटते ही यह 11 बन जाएगा इनके बीच का ratio 10 इस्टो 11 है कि यहां तक each and every individual को clear है कि यहां पे आपका जो interest का ratio है 11 में काटोगे तो 10 और 11 में काटोगे तो यह आपके पास कितना हो जाएगा 11 अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ हाँ सर्थ एक सेकंड कुछ गरबर तो नहीं किये एक वाला span ओहो यहां पे ही गलती है और क्या वही मैं बोलू कि गलती कहां पे है sorry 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 मैं वही बोलू कि गलती कैसे हो गया यहां से यहां interest कितने का है 10 का है अब मैं आपसे पूछ सकता हूँ 10 और 12.1 के बीच का ratio हाँ सर पूछो सर 10 12.1 12 121 क्या यह आगे और solve गोंगे सर यह आगे और solve नहीं हो रहे मैंने का जानते हो यह क्या ratio है सर यह interest का ratio है यह interest और यह interest मैंने का और भी सर क्या यह interest जिसके ऊपर तुम्हें मिला है सर मतलब आप 100 की बात कर रहे हो क्या मैंने का हाँ ये interest जिसके उपर मिला है, मतलब सर आप 121 की बात करे हो कि हां सर, उनके बीच का भी ratio वही है, हां सर 100, 121 ratio तो वही है, सर और एक बार दिखाओ थोड़ा बढ़िया लगा, मैंने का दिखाते हैं, ये तो एक span लिया, अब दो-दो का span लोगा, मान लेते हैं, मैं यहां से एक द का span ले लेता हूँ, फिर आपको लगेगा यहां लेने से कि सर, पूरा symmetry होना चाहिए नहीं, मैं यहां से 2 का ले रहा हूँ, मैं यहां से 2 का span ले रहा हूँ, यहां पूरा interest कितने का है, सर यहां पूरा का पूरा जो interest है, वो 21 का है, ध्यान से देखना भाई लो, और यहां पर इंट्रेस्ट कितने का है सर यहां से यहां जो पूरा का पूरा इंट्रेस्ट है सर वो 23.1 का है मैंने का ज़रा बता न कि दो साल के span में जो interest यहाँ निकला और 2 साल के span में जो interest यहाँ पे निकला उनके बीच का ratio कितना है sir ये 210 upon 231 कर दो 21 में काटो 10 बार 21 में काटो 11 बार sir ये ratio 10 is to 11 है मैंने का सुनोगे मेरी बात हा sir ये 21 का interest तुमने जिसके उपर calculate किया sir बात 100 की तो की नहीं जा रही मैंने का बिलकुल सही जिस principle के उपर की बात की जा रही और ये 23.1 को निकालने के लिए जो पहला base आपने लिया 110 ज़रा उनके बीच का ratio बताना sir मान गए sir मान गए sir गुरुजी मान गए मतलब मैं एक चीज आपसे कहना चाहता हूँ compound interest इतना खुबसुरा चीज है अगर एक fixed rate of interest में में एक fixed span वो span एक साल हो सकता है दो साल अगर आपको magic अच्छा लगा तो आप थोड़ा तीन साल भी देख लेना पसंद करोगे लो यार मजे करो यार तीन साल का span देखना पसंद करोगे हाँ सर तीन साल का span दिखा दो नहीं दिखाओंगा यार नहीं दिखाओंगा सर क्यों एक तो कुछ home work घर पे करो अगर आपका मन करे कि आप यहाँ से तीन साल का span ले लो कितने का interest आ रहा है सर 33.1 और यहाँ से तीन साल का span ले लो तो कितना आ रहा है 36.41 इनके बीच का interest ratio कितना है सर 331 0 क्योंकि point के बाद 2 था तो nullify करने के लिए सर अगर मैं काटू तो किस में काटू 3,3,6,1,7,11 मैं काटू कि चार खैस किस में जाएगा घर में करना इसके बीच का ratio finally कितना आएगा मैं आपको बता देना चाहता हूँ 10 और 11 आएगा finally 10 और 11 आएगा अब मुझे समझ में आगया किस से काटना है सर किस से 331 से काटो सर पक्का सर 331 दस बार जाएगा 331 ग्यारा बार जाएगा चेक कर लो न सर आप तो talented निकले आ रहे यार talent तो है तो इनके बीच का ratio जो निकल के आएगा वो जिस principle से आए है उनके बीच का भी ratio वही निकल के आएगा तो क्या आप इस point को समझे अच्छे तरीके से fixed span में जो interest और वही fixed span में कहीं दूसरे जगा पे interest उनके बीच का ratio हमेशा किस ratio के साथ बराबर होगा उस fixed span में जिस principle के उपर मतलब जिस starting amount के उपर आपने interest calculate किया इसके लिए starting ये था और इसके लिए starting ये था उनके ratio के साथ वो हमेशा बराबर होगा क्या यहां तक बात साथ सर समझ तो गेर आप जल्दी जल्दी question के पास चलो मैं भूल जाओंगा सर मैं भूल लाओ सर जल्दी आओ जल्दी मैंने का सुनो चिलाना बंद करो और ध्यान से देखो जो compound interest एक certain sum में 6 साल के लिए है वो 4000 है और 12 साल के लिए 9600 है आपने पैसा दिया पैसों को पहले 6 साल तक रखा इसके या इसके बारे में कोई जानकरी मिला नहीं 6 साल में जो interest मिला वो कितना मिला 4000 पहला step के लिए है और अगर आपने उसी पैसों को 12 साल के लिए रखा होता तो आपका जो interest है वो 9600 का होता लेकिन क्या मैं आपको भी पता है कि इतने बड़े दूर relation में कभी believe करता हूँ distance relationship में मैं तो believe नहीं करता आपका पता नहीं तो sir हम close relationship में कैसे रह सकते हैं मैंने का सुनो यहां से 12 साल कहीं इस 6 साल के आगे 6 साल की तो बात नहीं की जा रही सही पकड़ें sir यहां से 12 साल पूरे में 9600 का interest लेकिन पहले ही 6 साल में 4000 का interest आ चुका है तो बाकी का minus करने के बाद 5600 का interest यहां पे मिला होगा क्या यह चीज each and every individual को clear है sir मेरा दिमाग तो कुछ बढ़िया काम कर रहा है मैंने का क्या sir यह एक fixed span है 6 साल मैंने का हाँ sir यह एक fixed span है 6 साल मैंने का हाँ sir इसी दौरान आपका जो interest का ratio होगा मैंने का कितना है बताना 5 is to 7 वही sir ratio उन्हीं के उपर जो principle से वो interest आये ना amount के उपर उसके ratio के साथ बराबर होगा मतलब मैं यह कहना चाहता हूं कि यह अगर 5 part का होगा तो यह आपका 7 part का होगा क्या यह चीज each and every individual को clear है हाँ sir अब मेरा आप से एक सवाल कि जब आपका 5 part 7 part बन रहा है तो इसी बीच जो interest मिला होगा वो कितने part का होगा sir मजाक तो नहीं कर रहे है दो part का होगा और वही 2 part कितना है sir यही तो 4000 है तो एक part कितना है sir एक part 2000 है तो यह जो starting में 5 part होगा वो कितना होगा sir 5 into 2000 यह 10,000 होगा sir इससे चाहिए था मैंने का मैं तो सब निकाल सकता हूँ मैं डर क्यों रहा हूँ यह जो 7 part वो कितना है sir या तो आप 7 into 2000 करके जाओ 14,000 या तो आप 10,000 में 4,000 जोड के जाओ 14,000 मुझे तो पसंद आगया sir और ये वाला कितना sir ये वाला 14,000 में और 5,600 जोड दो आगया आने वाला है ये हो जाएगा आपके पास 19,600 इधर से जाओ नहीं तो sir आपके काम करो न 10,000 में पूरे 12 साल का 9,600 इंटरेस जोड दो तब भी आप यहां पहुंच जाओगे मैंने का सब तो मेरे पास है उसने पूछा क्या सब पूछा उसने मजाग क्या sir मैंने का क्या उसने सम पूछा मतलब स्टार्टिंग वाला प्रिंसिपल मैंने कितना निकाला है सर 10,000 काता करना क्या था इसके नीचे मत लिखेगा कंफ्यूज हो जाओगे क्यूं काटा तो मैंने आठ से काटा पांच आठ से काटा साथ तो आपका इन दोनों के बीच का अगर रेशियो 5-7 है तो यह जिन प्रिंसिपल या फिर जिन अमाउंट के उपर आपके मिले हैं वो भी आपस में 5-7 का रेश हिरे तो सर्ब अगर ये पांच पार्ट से 7 पार्ट बन रहा है मतलब इसी दौर दो पार्ट का इंट्रेस्ट मिला और मुझे पता है इसी दौरा 4,000 का इंट्रेस्ट मिला है दो पाट अगर 4,000 तो 1 पार्ट 2,000 के साथ Monster की जिकर की जारेए । 10,000 है। जो 7 पाट है वो 14,000 है या फिर सिर्फ इस 10,000 को निकालने के बाद एक 4,000 जोड़के यहां सकता हूँ फिर 5,600 जोड़के यहां सकता हूँ या फिर सीधा 10,000 से 9,600 जोड़के यहां सकता हूँ जहां 2 में सब कुछ निकाल सकता हूँ मैंने का सुनो सच बता न, हाँ सर, clear तो हुआ, लेकिन थोड़ा और clear होता तो अच्छा होता कि नहीं, हाँ सर होता, drop your pens, या फिर एक बार try, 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 एक try, बनता ही है, the compound interest on a certain sum, pause करके किये होंगे, for 8 years is rupees 400, 8 साल के लिए जो compound interest है, वो 400 रुपए है, और 16 साल के लिए जो interest है, वो 1300 रुपए है, मजाक नहीं इस बार किया, इसने इस बार game change किया, वो मुझे 20 साल के बाद वाला amount मांग रहा है, मैं दूंगा उसको, कैसे, sir, sir, देखो, क्या पैसा था, नहीं पता, 8 साल के बाद पैसा, कुछ हो रहा था, थोड़ा जगा हमें चाहिए, नहीं, 8 साल के बाद कुछ पैसा हो रहा था, वो भी नहीं पता, लेकिन 8 साल में जो interest मिल रहा था, वो मालूम है अपने को, वो 400 रुपए का है, मैंने का, यहां तक बात साफ है, sir, वही पैसा अगर हम 16 साल तक रख लेते, 16 साल तक अगर रख लेते, तो पूरा का पूरा interest 1300 रुपए का मिल जाता, मैंने का, सुनो ना मेरी बात, हां sir, बताओ, 16 साल, इस 8 साल के बाद, अगले 8 साल और की बाद की बात की जा रहे है, हां sir, 16 साल में जो 1300 मिला, पहले 8 साल में जो 400 मिल चुका है, तो अगले 8 साल में स तो, sir, मुझे दिलजस्पी है, 20 साल के बाद वाला amount, मतलब यहां से अगर हम 20 साल हिसाब लगाए, तो जो amount आएगा वो, मैंने का, सुनो, मैं तो 8, 8 करके, रेंगते-रेंगते 16 तक पहुंच चुका है, आगे से 4 साल, यही तो simple बात, sir, मैंने का, हां, span सेम नहीं रहा, मैंन कहां, sir, यह जो fixed span 8 साल, 8 साल है, उसमें 400 और 900 interest मिल रहे हैं, और उसके बीच का ratio 4-9 है, अगर इनके बीच का ratio 4-9 है, तो यहां पे जो, और यहां पे जो value है, इनमें ratio 4-9 का होगा, तभी यह interest जो fixed span में इसी ratio में आया होगा, मैंने का, हां, बात तो तुम बढ़िया कर रहे और वही 5-8, 400 है, तो sir, 1-8, 80 यह भी मैंने निकाल लिया, मैंने का, ठीक है, sir, और भी मैंने बहुत कुछ निकाला है, मैं बताना चाहता हूँ आपसे, मैंने का, हां, बताओ, मैं सुन रहा हूँ, sir, मैंने का, हां, अगर 8-8, 80 का चल ला है, तो यह 4-8, 320 का है, यह 9-8, 720 का है, मैंने का, हां, 400 का गैब भी है, इसको भी मैं निकाल सकता हूँ, कि अगले 8 साल में 900 का इंटरेस्ट मिलेगा, तो यह 16, 120, यहां से भी जा सकता हूँ, नहीं तो sir, 320 में, डाइरेक्ट इस 16 साल का इंटरेस्ट, 1300 जोड़के, 16, 120, लेकिन sir, कलेश तो यहां मैं कैसे पहु sir, कहीं आप जो इसके पहले वाले concept को इसके साथ link तो नहीं करने वाले, करना पड़ेगा, नहीं तो सवाल का जबाब नहीं आएगा, sir, मैं बताता हूँ, मुझे idea hint मिल गया sir, मैंने का, क्या, sir, 8 साल में हमारा पैसा 9 by 4 times हो रहा है, आपने देखा, जिधा भी जाओ, आपक 9 by 4 times हो रहा है, कितना time हो रहा है, 9 by 4 times हो रहा है, मैंने का, सुनो, अगर तुम्हारा पैसा 8 साल में 9 by 4 times हो रहा है, तो अगर मैं आपसे कहूं कि 8 साल को में 2, 4 साल और 4 साल के span में लूग, तो आपका दिमाग क्या कहेगा, sir, मेरा दिमाग क्या कहेगा, वो नहीं पता, ले होगा अगले 4 साल में उतना टाइम्स हो रहागा मैंने का वही तो सही है सर कैसे इस 4 साल में x टाइम्स और इस 4 साल में x टाइम्स होके जो टोटल 8 साल में x into x x स्क्वेर टाइम्स हुआ है वही 9 by 4 है अगर x स्क्वेर 9 by 4 है क्या आपको x is equal to 3 by 4 मिला सर इस 8 साल के दौरान भी आप चेक कर लो, हमारा पैसा 9 by 4 टाइम्स हुआ था, लेकिन 8 के स्पैन को जब मैंने 2, 4, 4 के हिस्से में बाटा, और सोचा कि 2, 4 साल में बराबर है, बराबर टाइम्स हुआ होगा, एक्स टाइम्स उसको जब मैंने अजूम किया, तो यहाँ पे एक्स टाइम्स, यहाँ पे एक्स टाइम्स तो 8 साल में x स्क्वेर टाइम्स जो है, वो 8 साल के 9 by 4 टाइम्स के साथ बराबर, तो जो 4 साल वाला स्पैन है, उसमें जो x टाइम्स हो रहा है, मेरा पैसा 3 x 4 नहीं रहे 3 x 2 मेरा पैसा 3 x 2 क्योंकि इसका square root ना मेरा पैसा 3 x 2 times होके कितना बन गया होगा सर मेरा पैसा 3 x 2 times बनके 810 का 30 गुना 2430 हो गया होगा option number D 810 का 3 गुना 2430 हो गया होगा समझ रहे हो यह सवालों को हलके पर मत ले यह normal सवाल नहीं है आप खुद मुझे बताना एक बार comment करके यह question अगर मैं आपको explain नहीं करता तो आपको क्या क्या करना पड़ता यह आपने कभी सोचा भी नहीं होगा आज तक भी नहीं सोचा होगा तो ऐसे ही level consistency में maintain करके आपको end तक लेके जाओंगा मतलब समझ रहे हो आज के दिन में आप compound interest क्या क्या करने वाले हो सोच पा रहे हो सोच लो सर एक सवाल हमारे पास और है मैंने का क्या है इस सवाल से भी हमें बहुत कुछ lessons learnings लेने हैं कितना time हुआ अब देखो यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहता हूँ यह 7-8, 8-9, 9-10, 11-12 जो भी साल हो मुझे उससे मतलब नहीं successive या फिर consecutive का मतलब कि यहाँ से एक साल के gap में अगर आपको 225 का interest मिला होगा तो वहाँ से एक और साल के gap में आपको 238.5 का interest मिला होगा क्या यह चीज each and every individual को clear है भाई लोग क्या यह चीज each and every individual को clear है कि sir the compound interest on a certain sum for two successive years पहले साल, दूसरे साल दूसरे साल, तीसरे साल, चौते साल, पांचोरे साल जो भी हो मैंने साल के बारे में mention नहीं किया consecutive इस साल अगर इतना तो उसके अगले साल में इतना interest मिला है तो आपको पूछा गया है rate of interest पर आना मिस कितना अब देखो, जो मैंने पढ़ाया पहले हम उस साल से करना चाहेंगे क्या, कि sir मैंने का हाँ अगर मैं 2, 2, 5 और इसके बीच का ratio निकालू तो मैंने का point हटाते ये इतना हैगा अगर मैं इन दोनों को काटू तो किस में काटूंगा अगर मैं इन दोनों को काटूं तो 5 में अगर हम काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा 2, 3, 5, 8, 5, 13, 5, 8, 9 में काटू 9 दुनी 18 तो ये हो जाएगा आपके पास 45 यानि कि ये हो जाएगा 5 शुन्य और अगर मैं 9 में काटूंगा तो 9 दुनी 18 और 58 यानि कि 6 और यह 45 यानि कि यह हो जाएगा आपके पास 5 और 5 में काटोगे तो यह हो जाएगा आपके पास कितना 5 में काटोगे तो यह पचास और 5 में काटोगे तो यह हो जाएगा 53 अगर इनके बीच में 50-53 का relation है तो जिस amount से यह निकले है वो amount आपस में 50-53 का relation रख र अगर एक साल में एक सवाल आथा न अगर आपको ये पता चल जाए कि एक साल में आपका पैसा कहां से कहां जा रहा है कितने पढ़ लियरे बहुत पढ़ रहे हो रहे तुम लो अगर आपने ये पता लगा लिया कि एक साल के span में अगर आपका पैसा कहीं से कहीं जा रहा है तो वो आपका rate of interest आपको कैसे दे सकता है ratio अगर एक ही साल के span का पता चल गया तो difference upon में base value into 100 and same thing अगर मुझे एक साल के span में ये पता चल चुका है अगर मुझे एक साल के span में पता चल चुका है कि पैसा 50 पार्ट से 53 पार्ट ट्राविल करने वाला है तो rate of interest कितना होगा सर जो 3 पार्ट का interest मिला है जिस 50 के उपर मिला है उसका कितना परसंट है 50 में काटोगे 2, 3, 2 नी कितना हो गया ये आपका 6 परसंट क्या ये चीज clear है कितना हो गया आपका 6 परसंट अब एक और चीज भी मैं आपको बता सकता हूँ मैंने का क्या मैं ये आपसे कहना चाहता हूँ कि successive years में पहले यहां से आपको 200 and कितने का interest मिला 225, 238.5 225 का interest मिला 238.5 का interest मिला थोड़ा अगर आप सबसे पहले पूरा 1 पहले 10-15 मिनिट में जो हमने पढ़ा था कि interest के उपर interest जो 11 बनता है वो 10 के उपर और 1 के उपर 100 के उपर और 10 के उपर आता है 10 और 1 करके उसी concept को अगर मैं लगाऊंगा तो यहां पर एक चीज और मैं आपको सिखाने के लिए रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा जब भी आपके पास कोई दो consecutive year का interest आपके पास है तो rate of interest निकालने के लिए आप directly इन दोनों के बीच के difference को जो वहाँ पे किये थे यहाँ पे जो किये थे आपके previous year के interest के साथ divide देके into 100 direct भी कर सकते हो सर इसके पीछे का reason मैं बताता हूँ यह 225 मान लेते हैं इसको x इसी के उपर आया है तो यह वाला पैसा कितना हो गया होगा यह वाला पैसा x प्लस 225 हो गया होगा क्या यहाँ तक बात साथ है अगर आपका rate of interest ठीक है अभी जो interest मिलने वाला है वो आपको x के उपर भी मिलने वाला है और 225 के उपर भी मिलने वाला है बात सही अब x के उपर आपको तो 225 मिलता यह आपको मालूम है तो 238.5 में चो बाकी 13.5 आया है वो किसके उपर आया है 225.5 समझ गया है मुझा आपका कुछ एक principle कुछ एक पैसा है जिसके उपर ये 225 का interest मिला है और ये जो 238.5 ये इस amount के उपर मिलता है मैंने का x रुपे के उपर अगर मेरा 225 मिला तो ये amount कितना हो जाएगा x प्लस 225 और ये जो interest आया होगा वो अगर इसके उपर आया होगा मतलब वो x के उपर भी आया होगा और उसके interest 225 के उपर भी आया होगा x के उपर निया मनुसार कितना आना confirm है 225 rate तो fix ना कि अगर मैं x के उपर जो certain rate चल ला है compound का वो लगाऊं तो उसके लिए तो 225 आया होगा तो 238.5 में से 225 हटाने के बाद जो exceeding surplus 13.5 है वो interest का ही interest है 225 का ही interest है तो मैं बस आप से ये कहना चाता हूँ कि ये जो difference है वो कुछ नहीं बलके interest of interest है मतलब ये जो 13.5 है ये इसी 225 के interest के उपर मिला है और वो ही जो interest of interest है वो previous interest के उपर ही मिला होगा तो rate of interest वहाँ से भी निकाल सकते हो से difference अगर मैं बात करूँ इन दोनों के बीच का अगर direct करता तो 13.5 मैंने reason के साथ बता दिया divided by 225 into का 100 point के साथ 10 निकल लिया 45 में काटा 3 बर 45 में काटा 5 बर 5 में काटा 2 बर 3 दो नहीं कितना हो गया अच्छे भाई साब और क्या पढ़ाऊ में आपसे बताओ इतना धागा खोल के आपको शायद ही किसी ने दिखाया होगा हाई है ना इतना धागा खोल के शायद ही आपको किसी ने दिखाया होगा और आपने देखा होगा उमीद करता हूँ कि धागा खोल मेथड्स हमारे जारी रहेंगे लेकिन सेशन को like और share में कमी ना रखेंगे यही मेरा आप सभी से विंती है एक सम है 16,000 रुपे का जिसको deposit किया गया 3 साल के लिए 5% पर आनम के compound interest compounded annually जो difference between the हाँ रे सर मने कहां इतना पढ़ लिए मैंने कहा अब थोड़ा इस्तमाल करते हैं कुछ और method मैंने कहा अभी से थोड़ा देर हम करेंगे फिर चलेंगे टीक है बड़ीम जगरपाँच लेक्र बम लुक सुरा कि ना है कर cra clip किसा ने ने a मटे चोटे चोड़े चोकलित करोट्स खथम हो जाते हैं जल्दी ट्राइब करो थोड़ा एनरजी डाल देते हैं अंदर ट्राइब करें एक समफ रुपीज 16,000 इस डिपोजिटेट फॉर थी यह एट फाइब परसंट पर अनम कंपाउंड इंट्रेस्ट कंपाउंड अन्वली दिफरेंस बिट्वें इंट्रेस्ट फॉर थी यहर्स एंड टू यहर्स विल बी कितना है मैं बताता हूं इस 16,000 को भाड में जाओ भूल जाओ उसको हमारा मेथड सबसे इंपोर्टन जो है वो रेशयो वाला है अभी तक वही बचाया आ रहा है आपको सबसे कंप्लेक्स कंप्लेक्स काल्कुलेशन से रेशयो मेथड के लिए सबसे इंपोर्टन कौन है पांच परसें जो की होता है 1 बटा 20 अगर मैं 2 साल के लिए 5 परसें का इंट्रेस्ट लगाऊ तो मेरा पैसा 20 से तो मेरा पैसा 20 से 21 दो बार होगा यानि कि मेरा पैसा 2 साल के बाल 400 से 441 हुआ होगा Case 1 Case 1 यहाँ पे 2 years की बात करने है लेकिन मेरा पैसा अगर उसी 5% में 3 साल के लिए लगता तो 20 से 21 का सफर 3 बार तै किया जाता और मेरा पैसा 8000 से 9261 बन जाता बिलकुल बन जाता सर लेकिन जो भी पैसा मैंने यहाँ लगाया है यहाँ भले 2 साल यहाँ भले 3 साल वो पैसा तो सेम है न हाँ तो यहाँ पे principle और यहाँ पे principle अलग कैसे सर सेम करता हूं my fault मैंने का कैसे सर देखो 400 को जब मैं 8000 करूंगा तो 400 का दुगना 800 और एक सुन्य लगा दूँगा तो 8000 हो जाएगा मैंने का जब मैंने किया ये कितना आया 8000 और ये कितना आ जाएगा ये 882 और एक 0 क्या आपको मैं एक सवाल पूछ सकता हूँ क्या सर कि यहाँ पे जो आपका interest है और यहाँ पे जो आपका interest है उसके बीच का difference आप ऐसे निका कि 820 फिर ये लेकिन अब मैं आपको एक और talented चीज पढ़ाने जा रहा हूँ जो interest के बीच का difference होगा वो इन amounts के बीच का difference होगा सर ये कैसे मैंने तो इनके बीच का difference इनके बीच का difference कमाया तो मेरा amount कितना हुआ sir 130 यहाँ तक बात साफ है और मान लो तुमने प्रिंसिपल सेम था ना condition तो 100 रुपे में 40 रुपे का interest कमाया तो तुम्हारा amount कितना बन गया 140 क्या मैं आपसे एक सवाल पूच सकता हूँ पूचो sir अगर मैं आपसे पूच सा कि मैंने जो interest कमाया तुमने जो interest कमाया उसके बीच का difference कितना है तो नियम अनुसर को answer 10 आना चाहिए लेकिन क्या उसी 10 को मैं हमारे amount के बीच के difference से भी relate कर सकता हूँ बिलकुल क्योंकि आपका यह principle है वो दोनों का बराबर है तो मेरे interest और आपके interest के वज़े से जो difference है उसी वज़े से ही तो amount क difference आ रहा है तो उसी concept पे आप अगर यहां पे 8,8,8,820 लोगे और यहां पे आप अगर 8,2,60 लोगे इनके 20 का difference जो आएगा direct उनके amount क्योंकि principle तो same ही है तो यह कितना हो जाएगा सर यह अगर मैं बात करूँ तो सर 20 से 41 और यह हो जाएगा आपके पास 4,441 और मैं आपको ऐ ऐसे trick नहीं बताना चाहता कि यह वाला चीज हमेशा second year के होने के बार जो amount होगा उसके साथ बराबर होगा होगा लेकिन आप भूल जाओगे यह सब चीजें भूल जाओगे तो प्लीज यह blunder or render मत पढ़ना कभी भी एक second काई तो काम है एक multiply किया difference निकाला खतम काहनी तो आ आठ हजार कंसिडर किया है अगर आठ हजार 16,000 को हमने आठ हजार कंसिडर किया तो एक एक पार्ट हमारा दुगना चल ला है अगर एक एक पार्ट हमारा दुगना चल ला है तो जो interest के बीच का difference दो साल में जो interest आता और तीन साल में जो interest आता उसके बीच का difference अगर मैं आप से पूछता तो आंसर कितना आता 882, that's it, done सर और एक बार समझा दोगे, ये नहीं उसका थोड़ा अपर सर ध्यान से सुनेंगे सबी लोग, हाँ सर, पक्का, पक्का सर, इस सवाल में उसने कहा कि तीन साल में और दो साल में जो compound interest आने वाला है, उसका difference 1080 है, और rate 20% है, तो principle बताओ अक्षे कुमार वाला switch हो गया, तो जो वो method था, वो यही है, बस उल्टा जाओ लोगे, कैसे, भाई, पहले तो पकड़ो 20% को 20% कितना होता है सर, 20% होता है, एक बटा 5, मैंने का ठीक है, 20% होता है एक बटा 5, अब 20% अगर एक बटा 5 है, तो पहले केस जहां पर दो साल के लिए invest होगा, तो 5 से 6 का सफर दो बार ते होगा, यानि कि 25 से मैं 36 तक पहुंचूँगा, लेकिन दूसरे केस में 5 से 6 तक का सफर 3 बार ते होगा, यानि कि मैं पहुंचूँगा, 125 से 216 तक फिर मुझे याद आएगा, कि मेरा जो दिया हुआ प्रिंसिपल है, वो तो दोनों केसेस के लिए सेम है, तो 25 को 125 बनाने के लिए, यहां 5 का गुणा और मैं लिखूँँगा, 125 और यह मैं लिखूँँगा, 36 पंजे, 180 और फिर जब मैं इसके इंट्रेस्ट और इसके इंट्रेस्ट के बीच का डिफरेंस निकालने जाओं तो मैं आपको मना करूँगा, उल्टा मैं ने आपसे पढ़ाया है, कि दोनों के अमाउंट के बीच का जो डिफरेंस होता है, वही उन दोनों के interest के बीच का ही difference होगा तो ये कितना हो जाएगा तो 36 part होगा ये ही मुझे चाहिए और ये ही मैं कहा रहा था वो हमेशा ये ही value है वो हमेशा ये ही value है आप अपने इसाफ से चलना भाई इस question में guaranteed वो ये ही रहेगा अगर 36 part की मैं बात करूँ तो 36 part आपके पास कितना हो जाएगा सर वो कैसे निकालेंगा सर ये ही जो difference है वो सवाल में दिया है 1080 पिछले सवाल में उपर से जाना था यहां नीचे से जाना है तो एक part आप सभी को 30 का दिखा 98 180 एक part 30 के साथ जब मुझे principal पूछा गया तो मैं इधर से 125 पाट निकालू या इधर से 125 बस 125 में 30 का गुणा करके 3, 7, 5, 0 इस सवाल का सही उत्तर कहूंगा उसको option number D खुबसूरत लेकिन ऐसे questions में एक और alternate method भी आप इस्तमाल कर सकते हो अगर आप चाहो तो वो क्या है वो है tree का क्योंकि यहाँ पर तो एक second balancing करना पड़ता है मतलब यहाँ पर tree को करना ही करना ही यह मैं बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ tree का question आएगा इसके बाद वाला मुझे पढ़ाना है इसके बाद वाला ही आपका tree का proper question आएगा लेकिन एक बार अभी डेमो देने में क्यों problem नहीं है previous वाला question जा रहा हूँ 16,000 वाला rate कितना था 5 5% कितना होता है एक बटा 20 और साल आपके पास तीन साल के लिए तो जाना ही जाना तो base का जब मैं cube कर दूँगा तो मेरा assumed principle 8,000 का हो जाएगा 20 का cube अगर मेरा assumed principle 8,000 का हो जाएगा उसमें benefit किया इसमें और दो-दो अलग-अलग चला के balance करना नहीं पड़ेगा आपको पहले 8,000 का 5% principle का जो 5% है वो मिलता रहेगा 8,000 का 1 by 20 जब आप करोगे तो ये कितना आ जाएगा सरी आ जाएगा 400 यहाँ पर अगर मैं second year की बात करूँ तो second year पर आपको किसके उपर मिलेगा एक तो 8,000 का 1 by 20 तो मिलेगा यानि कि 400 और उससे पहले जितने सारे interest है उसके उपर भी 1 by 20 400 का जब आप 1 by 20 करोगे मैंने पढ़ाया है आज ही तो वो कितना हो जाएगा 20 और तीसरे साल में जो आपको interest मिलेगा वो क्या? वो 8,000 का 1 by 20 यानि के 400 तो fixed है यह रटर भी सकते हो कि मतलब पहला line जो है वो ऐसे ही लिख सकते हो और फिर कैसा लिखना है वो भी chronology में लिख दे रहा हूँ आपको इस 400 के लिए क्योंकि उससे पहले जितने भी interest मिले है सबके उपर 5% 1 by 20 मिलेगा न इसका 1 by 20 जब आप करोगे तो 20 इसका 1 by 20 जब आप करोगे तो 20 और इसका 1 by 20 20 का 1 by 20 जब आप करोगे तो 1 इससे आपका क्या benefit है? तो मैं आपको कहना चाहता हूँ इससे आपका benefit यह है कि आपको जब कोई बोल रहा है कि 3 साल का interest और 2 साल का interest में अंतर कितना है? तो भाई साहब 3 साल के interest में 2 साल का interest तो होगा साथी साथ 3 येर का interest extra होगा मतलब जो 3 येर्स का difference और 2 येर्स का difference है वो create होता है just because of 3 येर interest क्या आपने 3 येर का interest देखा कितना है? 420, 441 पार्ट आपको निकालने है कैसा निकालूंगा? जो मेरा assumed principle 8000 का है वो सवाल के हिसाथ से 16000 है तो एक पार्ट अगर 2 का चल रहा है तो 441 का दुगना 892 से इस previous सवाल का उत्तर हमने निकाला हुआ था और इसमें chronology आप कैसे लिखोगे? पहले तो cube करके 8000 लिख देना इसका 1 by 20 जो है 400, 400, 400 लिख देना उसका 1 by 20 पहले line का जो 1 by 20 है वो 3 बार आ जाएगा इधर एक बार, इधर दो बार और फिर उस 20 का एक बार इधर थोड़े एक और बार डेमो दिखा दिया जाए सर दिखा दो इस सवाल में भाई सर 20 परसंट चल रहा है और difference 1080 का दिया है 2 साल और 3 साल का difference का? हा सर सर 20 परसंट जो होता है वो 1 by 5 होता है और सर 1 by 5 में जब मैं time 3 years consider करने की कोशिस करता हूँ तो 5 का cube 125 से मैं अपने सवाल को शुरू करूँगा 125 का मैं जब 150, 150, 150 करूँगा तो 25, 25, 25 आएगा 25 का 1, 5 इधर एक इधर दो बार आएगा और 5 का 1, 5 इधर एक बार आएगा थोड़े practice के साथ आप इसी speed में करोगे तो ही बहतर है भाई और करोगे क्या इससे पहले जितने इससे पहले जितने ऐसा कितना गुमोगे अगर इतना तरीके से आप कर सकते हो तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि 3 years difference और 2 years difference में क्या होगा 2 years में यहां तक होगा अगरी करोगे और 3 years में यहां तक होगा agree करोगे तो आपको जब minus करोगे तो जो extra है वो third year वाला ही है वही आपको पता चलना चाहिए 25, 5, 35, 35, 36 part का जो extra third year में ही आपने प्राथ किया है जिसके वज़े से second year, third year, two years और three years के difference आ रहे हैं वही आपको सवाल में 1080 given था जिससे एक part आपने 30 निकाला था और जो assumed principle 125 है उसको एक part 30 के हिसाब से 3, 5, 6, सवाल का उत्तर देगे इस जगा पे आप controversy आ सकता है कि सर ये भी अच्छा है, वो भी अच्छा है लेकिन सर अगर question में थोड़ा change हो गया ये question थोड़ा पढ़ो मेरा पेर दुख नहीं लगा है थोड़ा एक मिनिट बैठी जाता हूँ बीच में आके बैठता हूँ उसी time पे चॉकलेट खा लूँगा जब आपके पास ये question रहेगा, जहां पे क्या है second year और third year भाई साब देख रहे हो, second year और third year चले है चले है आपके बाल और हुआरे है आपके बाला है उला है चलो, देखते हैं, क्या देखना है, तरह ध्यान से देखना है, एक सम है, 3,200 रुपे का, उसको इन्वेस्ट किया गया है, 25% पर अन्यम के compound interest में, compounded annually है, मुझे difference बताओ, जो interest आपको 2 साल, 3 साल नहीं, particular second year में, और particular third year में मिलना है, उसका difference, जब particular second, third, fourth, ऐसे years की बात आएगी, तो tree is the finest approach, तो आपको पता चल गया है, कि tree कहां पर आंग बन करके लगाना है, जहां second, third, fourth, ऐसे particular years की बात करें, particular, वैसे cases पर आपको tree लगाना है, कैसे लगाना है, सांदर तरीके से, आपको rate कितना दिया है, सर, 25%, 25% का मतलब कितना होता है, सर, एक बटा चार, साल आपको 3 तक तो जा नहीं है, तो मैं base लोगा कितना, 4 का cube, 4 सक, और कैसे करना है, सर, one-fourth करना है, इसका, इसका one-fourth, 16, 16, 16, 16 का one-fourth, 4, 4, 4, 4 का one-fourth, 1, यह याद रह सकता है, fast कर सकते हो, अब मैं आपसे कहना चाहत का, that is 20, यह है आपका 3rd year का interest, that is 25, तो जो difference है, वो कितने का है, सर, वो 5 का है, जब आप tree में घुश जाओगे अंदर ना, तो बहुत से लोगों को tree अच्छा लगता है, क्यों, क्योंकि उनको पता है, कि बहुत से चीज वो जान चुके है, वो direct अगर उनको बिना लिखे भ तो चुन तो वो जानते हैं, कि 1,16 का 1,4 और इस 4th का 1,4 यह ही इसमें extra बचेगा, और बाकी सब common होगा, जब आप इन दोरों का difference लोगे, 4,1,5, तो ऐसे logical thinking से tree काफी आसान बना देता है, लेकिन उसके लिए भीगर उस practice भीच आईए, तो आपको जो सवाल है, उसके लिए एक art line लिख लोगे, तो आपको कोई blender नहीं हो जाएगा, उसके पीछे बहुत जादा time invest करने के हमें requirement नहीं है, तो जो 5 part का, आपका second year और third year का difference है, वही मुझे निकालना है, नेकिन कैसे निकालो, मुझे जो sum दिया है, वो 32 है, अब सुनो, मेरा जो assume principle 64 part का है, वो अगर 32 ह तो एक part कितने का चल ला है, सर, 50, तो जिस 5 part के हमें तलाश है difference, वो कितने का हो जाएगा, सर, 22, मैंने का कहा है option में, सर, option number D, इस सवाल का सही होता है, कर सकते हो, खुपसूरत तरीके से, clear, अब हम बढ़ते हैं, आगे अपने इस सवाल पे, वही डिट्टो सवाल है, एक ब पह सकता हूँ, साल 3 साल तक जाना ही है, तो 216 को अपना base ले ही सकता हूँ, 216 को base लेते हैं, इसका 16, यानि कि आपको अगर पता होगा, तो 6 का cube यहां बैठा है, तो यहां पर 6 का square होता है, वो भी आप, फिर 6 खुद आता है, फिर 6 का 0 पावर वान आता है, भाई, बहुत यार, मुझे tree पसंद नहीं, इसलिए मैं इसके बारे में, आपको भी बता होगा, मैं मुझे जो पसंद है, मैं उसको बहुत बढ़िया से कर रहाता हूँ, इसके बारे में मुझे सभी पता है, सब कुछ पता है, each and everything बता है, बट मैं लगाता नहीं हूँ, तो मैं इसमें interest ज्यादा नहीं रखता हूँ, ये मत सोचना कि मुझे पता नहीं है, tree के बारे में, हैस, बिल्कुल नहीं, तो भाई साब, एक तो ये चीज में कह रहा हूँ, कि second year का जो interest है, वो 42 का है, third year का जो interest है, वो 49 का है, उनके बीच का difference seven parts है, या तो ऐसे जाओ, या तो सिर्फ यही जो 6 और 1 है, यही आपको extra मिलेंगे, वो भी आप अपने basic practice के हिसाब से निकाल सकते हो, मैंने पूरा basic method ही बता दिया आपको, यही 7 part जो difference है, वो 280 आपको दिया गया है, एक part आपका कितना चल रहा है, 40, तो जो sum आपने दिया था, 216 part का वो कितना हो जाएगा, एक शुन्य लिखना चाहते हो, तो लिख सकते हो, कि the difference between second year and third year is equal to base का zeroth power plus base का first power, लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, difference between second and third year in tree is equal to base का zeroth power plus base का first power, या तो base का 0 पावर किसी का भी 0 पावर वो तो 1 होता है और base का 1st पावर यानि कि 6 to the power 1 6 होता है तो यह आगया आपका difference साथ इस सवाल previous वाले में भी आप वही कर सकते हो base का 0 पावर यानि कि 1 और base का 1st पावर यानि कि 4 1 plus 4 का difference 1 plus 4 का sum 5 करो यार जो करना है करो comment मत करना किसार इसको ऐसा किया जा सकता था वो बूरा लगता है ऐसा लगता है कि मुझे नहीं आता आपको ही पता है और अगर आपको पता है और मुझे नहीं पता वो भी अच्छी बात है क्योंकि selection आपको लेना है हमें तो नहीं सेशन को लाइक और शेयर कर रहे हो थक चुकाओ मैं कुछ क्वेशिन के बाद थोड़ा रेस्ट लूँगा जेखते हैं नसीब में रेस्ट नहीं है मेरा नसीब में रेस्ट नहीं है मेरा वीरू ने बॉरो किया रुपीज पांच हजार जैसे at 20% per annum compound interest this is CL नहीं this is CI at the end of first year वीरू again borrowed Rs. X from more from J on compound interest at the same rate if at the end of second year वीरू paid total amount of Rs. 10,800 to J to completely settle his debt what will come in place of X इसको बहुत तरीके से आप कर सकते हो यह इकलौते एकात तरीके से नहीं बलकि variety ways में हो सकता है बट मैं आपको एक basic approach बता रहा हूं क्या आप मेरे साथ सहमती दोगे कि अगर सच में वीरू ने 5000 रुपे वोरो किया है जैसे और वो भी 20% पर आनम के हिसाब से और अगर end of the first year में वो कुछ और ले रहा है तो first year खतम होने तक 20% का interest चड़ गया होगा 20% का मतलव अगर मैं आपसे कहूं 1 by 5 तो आपका पैसा 5 पार्ट में से 1 पार्ट बढ़के 6 बटा 5 बन गया होगा सरी 6000 है अरे तुम लिखो ना 6000 है मैं आपको अगर ये calculation smoothly दिखता नहीं ये अगर ऐसा होता 7, 8, 9, 3 into 19 by 17 मुझे भी बता है तुम में कितना दम है तो जैसे आपको approach बताना है मैं बता दे रहा हूँ ठीक है कि आपका पैसा 5000 लिया गया था साल खतम होते वक्त 20% बढ़के 6 बटा 5 हो गया होगा ये आपको चुकाना था साल खतम होने के बाद लेकिन आप में से इसमें एक पैसा भी नहीं दिया उपर से at the end of the first year आपने उपर से और एक्स रुपे ले लिये तो अब अगर साल खतम होने के बाद मैं आपसे पूछो कि तेरे पास मेरा कितना पैसा है तो तुम क्या कोगे कि 5000 में इंटरेस्ट लगने के बाद ये उपर से मैं और एक्स तुझ से लेके चला आया मेरे पास तेरा इतना पैसा है इस पूरे पैसे को जानते हो क्या हुआ सेम रेट पे तो लिया गया और end of the second year में वीरू ने पे कर दिया पूरा का पूरा दस अजार आट सो लेकिन जब मैंने अगले साल पे किया होगा तो इस पूरे के उपर मुझे सालाना 20% का इंटरेस्ट तो देन के 6 वटा 5 बन गया होगा और जो ये बना है वो कितना है वो है 10,800 क्या ये चीज क्लियर है वो है आपका 10,800 जो टोटल बना है क्यूंकि यही पैसा दूसरे साल के बाद जितना बना है उसको मैं 10,800 देके अपना पूरा का पूरा डेट सेटल कर रहा हूँ तो X का वैल्यू क हो गया आपके पास 6,000, 6,000 प्लस X is equal to 9,000 तो X का वैल्यू कितना हो गया? सर X का वैल्यू हो गया 3,000, option number B, सर इस तरीके से मैंने नहीं किया, मैंने का तो सर मैं तो talented हूँ, मैंने का हाँ, मैंने क्या क्या मैं दिखाता हूँ आपको, सर आपने 5,000 रुपे लिये थे आपको याद है? मैंने का मैंने सर वो जो जय है, मैंने का okay, सर जानते हो 20% के हिसाब से 2 साल में इस 5,000 रुपे के 44% का interest बनता है, मैंने का तुम तो talented निकले है, सर 44% जब मैंने निकाला तो 44 का 5 गुना सर ये 2200 रुपे के interest बन चुके है, मैंने का ठीक है, सर आपने कुछ फील किय मैंने का क्या? 5,000 में 2200 रुपे जुड़ चुके है, मतलब 7,200 तो पुराने पैसे लोटाने है, तो जो 10,800 में से अगर पुराने पैसे मुझे 7,000 लोटाने है, 200, तो अभी और उसके अलावा कितने लोटाने है? 3600, यह X के वज़े से जो मैंने 1 साल के बाद लिया था, जो X है, मैंने 1 साल बाद लिया था, उसको अगले साल 20% के interest दे के close कर दूँगा, तो इसी X के उपर, जब मैंने 20% का interest लगा के, इसका 120% चुकाया होगा, तो मुझे यही 3600 चुकाने पड़े होगे, तो यह इस तरी but you need to stick with one and I prefer chain approach, मैं हमेशा chain single line approach prefer करता हूँ और आपको suggest भी करता हूँ, तो उमीद करता हूँ कि आप लोगों को clear होगा, एक खुबसरत सा सवाल और हमारे सामने है, यह हमारा 40th number of question होगा I guess, क्योंकि पहली एक ही question में, हमने simple interest को थोड़ा रखा था, इस question को में modify नहीं कर पाया, लेकिन यहाँ पर compound interest का सीखने लायक एक चीज है, उसके उपर focus करो, एक amount invest किया गया simple interest में, तीन साल के लिए और वो भी 5% rate of interest में, और जो simple interest receive किया गया उस amount पे, वो 180 का है, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर तुम सच में 5% के हिसाब से simple interest लोगे, तो हर साल 5% interest देना होगा, ऐसे करके, मतलब 5% का interest मिलेगा, ऐसे करके 3 साल में तुम्हें definitely 15% का interest मि मिला, वो कितना है, सर जो receive किया गया है, वो 180 का है, यहां तक बात साल, अगर 15% 180, तो 1% 12 के साथ, जो पूरा का पूरा simple interest में आपने पैसा लिया था, या invest किया था, वो 1200 है, वो आपने निकाल रखा है, हाँ सर निकाल तो रखे है, मैंने का आगे, सर मैं बताता हूँ, एक amount साथ, जिसको हमने invest किया, simple interest में 3 साल, 5% के इसाब से, उसके उपर interest आए 180, तो वो पैसा 112 रुपय है, यह confirm है, मैंने का ठीक है, अब आगे, उसने कहा, कि अगर same amount, यानि कि 12 रुपय है, वो invest किया जाएगा 2 साल के लिए, पहले साल 10% का compound interest, और अगले साल 8%, यही तो और एक बार R% के इसाब से लगाया, जो, पहले साल के लिए 10% और दूसरे साल के लिए R% लगाया, तो जो total compound interest निकला 2 साल में, वो 318 का है, सर दिमाग काम करना बंद कर दिया है, मैंने का, rest दूंगा, तो R का value बताओ, बता के जाओ, rest लेने, सर मैं बताता हूँ, मैंने का, क्या, सर अगर सच में, 1200 रुपे को पहले 10% interest में लगाया गया होगा, तो 1200 का 10% यानि की 120 का interest लगा होगा, मैंने का, हाँ, सर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, मैंने का, हाँ, अगर, दो साल में total interest 308 रुपे के बन रहे हैं, मैंने का, हाँ, और अगर पहले साल आपको 1200 का ही 10%, 120 रुपे का interest देना पड़ा होगा, तो अगले साल आपको कितना मिला होगा, मैंने का, 318 से माइनस करदो, मैंने का, कितना है, सर, 8 जोड देंगे 128, 98, 198 का interest मुझे, अगले साल मिलने वाल है, क्या, आपको पता है, कि अगले साल, जो compound interest 198 का मिलेगा, वो किसके का interest 120 का interest लगके already वो पैसा 1320 हो चुका है और इसी 1320 रुपियों पे आपको अभी कितने का interest मिलने वाला है बाकी का बाकी क्यों क्योंकि total 318 में से 120 कलेट कलियो तो बाकी का 198 का interest मिलने वाला है तो 198 का interest जिस 1320 के उपर मिल दा है उसका जितना परसंट है उस साल का rate उतना ही होगा 198, 1320 का कितना परसंट है 11 में काटा 12, 11 में काटा 1 और ये 8 6 में काटा 2, 6 में काटा 3 2 में काटा 5 और answer आया हमारे पास 15 परसंट उमीद करता हूं कि बहतरीन बहतरीन सवाल हो करवाने पर मैं बिल्कुल पीछे नहीं हट रहा जितने खुबसुरत-खुबसुरत सवाल आपके बन पा रहे हैं वो सारे के सारे सवाल मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं और इसी तरीके से आप इन questions को deal करोगे तो ही आप सांदर तरीके सवालों को कम समय में बनाके अपना ज्यादा समय बचा सकते हो और examination में अपना selection ले सकते हो तो अभी तक अगर आप लोगों को session पसंद आया होगा मज़ेदार लगा होगा तो आप सभी से request है एक बार session को like और share कर दें और मैं तुरंत अभी आपके लिए set करके लेके आ रहा हूँ simple और compound interest के mixed questions तो चलिए simple और compound interest का पहला set of questions मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ उसके उपर हम discussion करेंगे जल्दी अच्छा ये सवाल अच्छा समझ गया तो SICI के combined questions से पहले कुछ और compound interest के miscellaneous questions बाकी है वो मेरे दिमाग से अट गया मतलब अभी तक 40 questions completed है लेकिन number 50 तक मतलब 50 questions हमने basic के रखे थे मुझे है कि मैंने बाद में add किया था तो अभी भी हम compound interest के ही कुछ और miscellaneous concept सीखने वाले है क्योंकि यहाँ पर भी simple का कोई involvement नहीं है तो हम लोग compound के ही इस case को study करेंगे कैसे अब देखो जब मैंने क्योंकि मेरा ही काम है जो आपको मैं बताता हूँ आप मुझे थुरा ज़ादा ही seriously ले रहते हो मैंने आपको एक सवाल में कहा था कि जब ऐसे second year, third year, fourth year आए तो वहाँ पर tree लगा देना आप लोग ready हो, seventh year और fifth year देखके tree लेकिन ठोड़ा सोचो साथ और पांट जब वो देता है ना तो वैसे जगा पे अगर आप पूरा का पूरा calculation करना चालू करोगे तो paper वहीं खतम हो जाएगा, मतलब आपके दिमाग में यह होना चाहिए कि compound interest के तीन साल से उपर अगर कोई सवाल है तो वो logically है आपको solve करना है और वो logic कैसा है? उसने कहा कि जो compound interest seventh year का आता है और fifth year का, fifth, साथ साल बाद नहीं यह पांट साल बाद नहीं, particular जो seventh year का interest आया होगा, और जो particularly fifth year का interest आया होगा, वो आपके इतने और इतने है तो आपको बताना है कि rate of interest कितने का है, आपको बताना है कि rate of interest कितने का है अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ हाँ सर, पूछो क्या आपने zero से start किया था, मतलब आज जो पैसा आप देते हो, वो जैसे over की बात करते है, first over किसको कहा जाता है, 0.1, 0.2 0.3, तीसरा बॉल, चौथा बॉल 0.5, 0.6 जब complete हो जाएगा तो first over complete हो जाएगा उसी तरीके के जब मैंने पैसा दिया तो मेरा ये zero tenor चल रहा है अब मैं आपसे कहना चाहतो, एक साल के बाद, ये मेरा first year का amount है, थोड़ा इधर adjust कर दो ये seventh year का amount है ठीक है sir, मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहता हूँ, कि जब मैं बात कर रहा हूँ, कि compound interest साथ को थोड़ा दूर रखो, on fifth year, तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, कि इसी दौरान मुझे अपने first year का interest मिला होगा, हाँ ये न, इसी दौरान मुझे अपने second year का interest मिला होगा और इसी दौरान third year का, इसी दौरान fourth year का, और इसी दौरान मुझे अपने fifth year का interest मिला होगा मतलब fourth year के amount पे these are all amounts, fourth year के amount पे मुझे fifth year का interest मिला होगा, हाँ sir और आपके जब seventh year का interest है तो यहाँ पे 6th year, यहाँ पे 7th year, तो यहाँ पे थोड़ा जगा नहीं है तो adjust कर ले न, यहाँ पे 6th year के amount पे ही आपको आपका 7th year का interest मिला होगा, 7th year का interest मिला होगा, क्या यहाँ तक बात साफ है, हाँ सर बात साफ है, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, हाँ सर, ये एक साल का ही है, interest, ये एक साल का ही है interest, सर, आपके दिमाग में जो खुराफात आ रहा है, मैं समझ पा रहा हूँ, मैंने का क्या, सर, एक tenure में, एक fixed span में, जो interest का ratio होता है, वो ही ratio जिस principle से वो बनते हैं, या जिस amount से वो बनते हैं, उनके ratio के साथ बराबर होता है, पढ़ाय गया है, कुछी देर पहले rewind करके देख लो, मैंने का जो 5th year का interest, इतना paper में नहीं लिखना है, मेरा काम आपको समझाना है, 5th year का interest बाद में दिया है, क्योंकि respectively में पहले 7th, फिर 5th, तो ये वाला आपको दिया है 10240, और ये वाला आपको दे दिया गया है 12960, मैंने का हाँ अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, ठीके सर, इनके बीच का ratio कितने का है, सर अगर मैं काटा पिटी करूँ, तो सर क्या और काटा पिटी करें, 4 में काटते हैं, 2 बार, 4 में काटेंगे तो 22, ये 5 बार हो जाएगा, और 256, 4 में काटेंगे तो 3, और ये 2, और य इसको 12 में कट करूं तो, तो ये 12 दुनी, नहीं, ये जा ही नहीं रहा, इसी रही प्रॉब्लम, तो सर और किस में जाएगा, 12 में नहीं जाएगा, मुझे पहले चेक कर लेना था, 6, 5, 11, 12, 13, 56, 8 में जा रहा है क्या, 8 में नहीं जाएगा, 4 में ही जाएगा, और नहीं अमाउंट से ये उत्पन्न हुए है, 5th year का interest, 4th year के amount पर उत्पन्न होता है, और 7th year का interest, उससे पहले 6th year के interest पर उत्पन्न होता है, इनके बीच का ratio भी 64 is to 81 बना होगा, अब आपने क्या समझा, सर मैंने ये समझा, कि अगर ये पुराने चीज़ों को भूल जाओ, 4th year तक जो 64 बना होगा, उसको अगर मैं आगे 2 साल इसी rate में दोड़ा दो, तो 81 बन जाएगा, मतलब क्या मैं कह सकता हूँ कि 64 is to 81, 2 साल के बाद का ratio है, एक particular जगा से 2 साल बाद वाले का ratio है, तो क्या ये वही सवाल है, जहां पर मैंने आपको पढ़ाया था, सर कहां पर आपने प पकड़ा दिया, तो जब वो आपके और 2 साल के बाद आएगा, तो वो 81 बनेगा, मतलब जो मैं दे रहा हूँ, वो after 2 years क्या बनता है, 64 is to 81 का ratio बनाता है, मतलब पहले साल और दूसरे साल, आपका कहीं ना कहीं से ये चला होगा, अरे सब recall करवा रहा हूँ, तो मतलब किनी द होनों का multiplication कितना, 81, तो क्या मैं आपसे एक चीज़ कह सकता हूँ, हाँ सर कहो, कि कौन से नंबर का square 64 होता है, सर 8 का, कौन से नंबर का square 81 होता है, 9 का, तो मतलब आपका हर साल पैसा 8 से 9 होता है, इसलिए 2 साल के span में आपका पैसा 8 के square 64 से 9 के square 81 तक गया, क्या मैं आपसे पाना 8 के उपर होता है, और जब मैं percentage निकालू है, सब पढ़ा गया है, आप बस recall करो, तो 12.5% इस सवाल का सही उत्तर, 12.5% इस सवाल का सही उत्तर, that's it, इसी तरीके से बहतरीन अप्रोच लगा के आप इन सवालों को frame करके solve कर सकते हो, तो हमेशा मेरा आपका एक ही कहना ह कि जो मैं बताता हूं, उसको बहुत ज्यादा seriously मत लेना, जैसे कि अगर second year, third year ऐसे चीज़े आएंगे, वहाँ तक tree को लागू रखना, लेकिन जब साथ आपके range पार हो रहे हैं, तो सवाल logically ही कहीना कही solve हो रहा होगा, और यह इसका तरीका था, देखते हैं, और compound interest का क्या misunderstanding सवाल हमारे पास है, यह एक बड़ा खुबसरत सा सवाल है और examination oriented भी है, ठीक है, क्या है, यह सवाल जड़ा देखेंगे सभी लोग, okay sir, उसने कहा एक sum है, रुपी 16,820 का और इसको divide करना है मुझे A और B के बीच में, जो की 20 साल और 22 साल उम्र के हैं, वो invest करते हैं अपने 20% per annum के compound annually, at the age of 25 years, both receive equal amounts, दोनों के दोनों बराबर amounts बाते हैं, find the share of each, तो दोनों का जो share है वो कितना है, तो मैं आपसे एक सवाल कहना चाहता हूँ, समझे सवाल, सर नहीं सर, आपने 16,820 रुपे का जो total sum है, वो दो बच्चों के बीच में, A और B के बीच में बांट दि गया है, मान लेते हैं कि A के पास गया होगा X, तो B के पास, सर 16,820 माइनस X, हम किस से कर रहे हैं, सर हम तो ratio से कर रहे हैं, वाईल, ओके सर आप बोल लो तो ले रहे हैं, इससे कुछ benefit होगा, जब बरदस्त, कैसे, अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इसको आज 20 साल है अब देखो, इनको जो पैसा दिया गया है, वो पैसे 5% पर आनम के हिसाब से compounded annually में लगा दिया गया, मतलब इसको जो मिला था, इन दोनों को जो मिले थे पैसे, वो 5% पर आनम के हिसाब से लग गया है, और उसने कहा, जब दोनों को 25 साल हुआ, तो जो दोनों के पास amount है, वो बराबर है इसका मतलब अगर हमने इस X रुपीस जो A के पास था उस X रुपीस को अगर 5% के rate of interest है 1 प्लस R by 100 पांच साल इन्वेस्ट किया होगा सर पांच कहां से लाए अरे तुम्हें 20 साल था न हां सर तो जब तुम्हें 25 साल हुए होंगे तो 5 साल के लिए पैसा रखा गया ओके सर और Y जो इस B के पास था उसको अगर आज 22 साल है तो 1 प्लस वो भी 5% rate of interest में इस पैसो को कितने साल तक रख रहा है सर ये इस पैसे को 3 साल सर 3 कैसे आज 22 है तो 25 साल तक जाते जाते और 3 साल इसको इस पैसे को इन्वेस्ट करना है और जो इसके पास 25 साल के वक् चीज यहाँ पे 3 बार है तो 3 बार तो cancel हो जाएगा उल्टा यहाँ पे 2 बार रह जाएगा ये अगर आप ध्यान से देखोगे तो 1 by 20 है तो ये 21 by 20 का square है 21 by 20 का square 441 upon 400 होता है और इस Y ये तो पुरा का पुरा कट चुका है Q वाला चीज ये Y में ये X आके divide हो जाएगा अग अगर आपके पास Y by X 441 by 400 इसका मतलब समझ रहे हो कि B बंदे के पास जो share है वो अगर 441 पार्ट है तो इसके पास 400 पार्ट है ये ratio है इन दोनों के पास अगर मैं मिला दूं तो कितना पूछू तो आप मुझे क्या कहोगे सर दोनों के पास मिला के 841 पार्ट से है और दोन सबसे पहले में A का निकालूंगा फिर B का A के पास कितना है गलती मत करना X X यानि कि 400 पार्ट और 400 पार्ट मतलब पहले क्या आएगा सर एक पार्ट 20 के साथ 8000 फिर B का share जो कि 441 पार्ट हो रहा है एक पार्ट 20 के साथ वो कितना हो जाएगा 882 और ये उस दोन आएगा 0 तो इंटेश के कुछ बच गया था अच्छा अच्छा मिस्लैनियस कोईशन जो कि मैं वाइंड आप कर रहा हूं जैसे कि आपको आगे आने वाले दुनों में कोई तक्लीफ कोई प्रॉब्लम ना हो रोहित तुक रुपीस 20,000 तो पर्चेस वन LCD सेट फ्रम ए फिनांस कमपनी वह 20,000 रुपे लिया फिनांस कमपनी से कि भाही मुझे चाहिए एक LCD सेट घर में बोल ले और बीबी को मनाना प्रॉब्लम हो रहा है तो एक बार ले ही लेते हैं He promised to make the payment after 3 years, 3 साल के लिए उसने promise किया कि मैं 3 साल के बाद payment कर दूँगा पूरा का पूरा पैसा तुमारा चुका दूँगा The company charges compound interest at the rate of 10% पर आनम, company जो है वो 10% पर आनम के compound interest rate चार्ज करता है But suddenly company announce करता है जो rate of interest है वो 15% पर आनम है For last one year, ऐसा नहीं कि starting से, आखरी एक साल के लिए company बोल ला है कि 15% का interest लगेगा तो कितना extra amount रोहित को देना पड़ेगा इस announcement के वज़े से at the new rate of interest मतलब आपको सिर्फ ये focus करना है कि आपको extra कितना देना पड़ेगा अब देखो अगर आपने इतने समय से मेरे से compound interest सीखा है तो आपका दिमाग तरह तरह के approach डूण रहा होगा जो कि सारे लगा सकते हो, आपकी मर्जी आप जो लगा नहीं लगा हो लेकिन मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूँ, सबसे बहतरीन चीज क्या है? मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, तुम्हारे announcement होने तक दो साल complete हो गया था, क्योंकि आकरी साल के लिए 15% लगा? हाँ सर, 10% होता क्या है? सर, 10% होता है एक बटा 20, sorry, एक बटा 10, यहां तक बात साफ है तो जो पैसा तुमने लिया है 20,000, वो 20,000 रुपे आपके 10 पार्ट में से 1 पार्ट बढ़के 11 बटे 10 पहले साल के अंत में हो गया होगा और दूसरे साल के अंत में 11 बटे 10 हो गया होगा, पहले मैं एक गिसा बिटा basic आपको दिखा रहा हूँ फिर इसका advance भी दिखाऊंगा, लेकिन जब मैं तीसरे साल के बात कर रहा हूँ तो genuinely, genuinely मुझे 10% देना था, यानि कि इतना देना था लेकिन जब announcement होके यह चीज आपका 15% बन गया तो 15% का मतलब होता है 3 by 20, यानि कि वो पैसा 20 से 23 पार्ट बन चुका होगा आखरी में क्या यहां तक बात साफ है, तो आप ये वाला अलग से निकाल सकते हो ये वाला अलग से निकाल सकते हो, और इन दोनों के बीच का difference निकाल सकते हो अब मैं आपको कुछ और talent बताना चाहता हूँ, हाँ सर बताओ, आप talent बताओ अगर मैं अलग-अलग calculate ना करके, इनके वो directly difference निकालू, minus करू तो क्या 20,000 common दिख जाएगा, 11 by 10, 11 by 10 दो बार common दिख जाएगा, इस case में ज्यादा interest देना पड़ रहा है 15% का, तो 23 by 20 से आपको minus, क्योंकि ये तो common ओर नहीं जा पाएगा 11 by 10 minus करना है, सर यही तो आपका advance है, सुनो, तो तुम थोड़ा patience तो रखो, बिना patience के quant कभी हुआ है, क्या आपने ये 11 by 10 को 22 by 20 feel के असर ऐसा क्यों, क्योंकि 20 by 20 जब यहाँ पर direct आ जाएगे, तो 23 से 22 जाएगा, तो ये 1 by 20 बन जाएगा, सर, मैं कुछ सोच रहा हूँ, मैंने का क्या, ऐसे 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 ना करके, इसको एक advance तरीका लगाऊंगा, मैंने का, अ आया, उट पहाड के नीचे, कैसे हमारे methods खेल रहे हैं, सर कैसे, सर देखो, 20,000 रुपे तो हमने लिया, 10% के इस साल से पहले साल के अंत में ये और दूसरे साल के अंत में यहाँ तक बन गया होगा, सर सुनो ना मेरी बात, मैंने का, हाँ, इसी पैसे पे, जो भी मुझे extra द particularly, मैं दूंगा 5%, मैंने का, हाँ, तो इसी पैसों पे, जो एक्स्ट्रा 5% मुझे देना पड़ रहा है, वही तो additional एक्स्ट्रा जो सवाल पूछ रहा है, मैंने का, रहे, वह, talented हो तो, 5% का मतलब 1 बटा 20 है, तो आपको इसी पैसों का, 1 बटा 20 ही निकालना है, और आपका का खतम, आप अगर देखोगे, तो simplification में 20,000, 11,10, 11,10, 120, 20,000, 11,10, 11,10, और ये वुरा का पूरा value क्या है, 120, यही है आपका logical approach, तो इसी तरीके से आप खुराफाती way में questions को deal कर सकते हो, अगर आप यह नहीं चाते हैं, तो आप और भी कुछ कर सकते हो, कैसे, आप 10% का 3 साल क AB method का result जानते हो, नतीजा, 33.1% होता है, हाँ सर, होता तो वही है, 10% का 2 साल, 21% सा 2 ही क्यों, क्योंकि अब अगले साल मुझे 15 लगने वाला है, तो 21 और 15 का successive कितना होगा, 21 into 15 बटे में 100, यह हो जाएगा आपके पास 315 बटे 100, यानि कि 3.15 और यह हो जाएगा 36, यानि कि 39. 9.15% और जो एक्स्ट्रा देना पढ़ रहा है, क्या आपने वो चीज़ फिल किया, सर क्या, वो है, 50.6.05% हाँ सर, इसको जब मैं calculate करूँगा, तो यह आया कितना, सर मैं बताता हो, 121, 0, यह ही आया, हाँ सर, और जब मैं 6.05% निकालूँगा किसका, पूरे लिए गए पैसों का, यानि कि 20,000 का, तो वो मुझे कितना रिजल्ट देगा, सर मैं बताता हो, मैंने का बताओ, सर परसेंटेज के साथ 2, 0, पॉइंट के बाद 2 डिजिट से 2, 0, 605 का डबल, 1210, जिदर से जाना है, तुम जाओ ना, मैं सारे मेथर्स आपके बता चुका हूँ, उससे बहतर हम कुछ और सवाल करते हैं, चलो सर, देखते हैं, संजो पुट्स इक्वल अमाउंट्स ऑफ मनी, वना 10% पर अनम कंपाउंड इंटेज, अभी तक आप सिंपल में इंट्री नही है, वो हाफ यह ले, भाई साब स्क्रीन शॉट लेकर आप या फिर पॉस करके खुट ट्राय करोगे, तभी डेवलोपमेंट तरक्की होगा, नहीं तो नहीं होगा, मैं बोदल दे रहा हूँ, and the second at a certain percent per annum, second का percent वाला rate नहीं दिया गया, interest payable early, but वो yearly ही दिया जाएगा, if he gets equal amounts after three years, अगर वो दोनों cases में बराबर amount पाता है तीन साल के बाद, then what is the value of second rate of interest, तो आपका second rate of interest का value कितना है, अब देखो जो धिमाग में आ रहा है, वैसे करो, basic, basic, खेलो basic से, sir, basic से कैसे खेले, निया मनुसार साल में 10 percent मिलना है, तो half yearly में 5 percent मिलेगा, 5 percent का मतलब 1 बटा 20 ह एक बटा 20 इसको ratio से क्यों करें, क्योंकि भाई साब यहाँ पे half yearly के case में आपने यह देखा कि 3 साल चलाने, अब 6 बार कौन लगाएगा ऐसा interest, तो sir, क्या करेंगे, मैं बताता हो आपको, मान लेते हैं कि equal पैसा जो यहाँ पे भी लगाए है, वो X है, यहाँ पे जो इसी 5% का interest, आपको कितने बार लगाना है, 6 बार, और 6 बार लगाने के बाद आपका amount यह बनेगा, लेकिन जो दूसरा पैसा, जो की बराबर है पहले पैसों के साथ, वहाँ पे एक particular R rate of interest में invest किया गया yearly, और वहाँ पे 3 साल के बाद जो amount आया, वो इस amount के साथ बराबर, त क्योंकि जब भाई साब यह दूसरा वाले rate ही missing है, तो आप successive भी करोगे किया यहां पे, कुछ कर सकते हो, benefit नहीं है ला, तो ऐसे methods भी basic वाला, previous में भी basic help किया, वो जो आपका 20-22 साल, 25 साल उसमें भी basic help किया, आपकी language को देखते रहे न, कि कौन से language में कैसे questions को में use कर रहा मैंने का हाँ मैं भी नहीं कर सकता है, सर एक काम करते हैं, मैंने का हाँ, दोनों का cube root करते हैं, सर cube root, 6 का cube root तो होता ही नहीं, मैंने का भाई सार, दोनों का cube root करना मतलब whole to the power, सर और indices पढ़ो, cube root मतलब power one third करना, ओके सर, गौचिव, सर इससे क्या benefit, इसका power कट गया, और यह बचा तो, 21 by 20 का square, यानि के 441 by 400 बचा, यह plus 1 इधर आके minus हो जाएगा, इधर क्या minus कर रहा हो है, तो यह बचेगा आपके पास 41 बटे में 400, और यहाँ पे बटा आपके पास R बटे 100, 00, 00, 00, 41 by 4 कितना होता है, सर, 41 by 4, 10.25 होता है, तो आप में से जितने लोग 10.25% को अप अरदस चल लेए, आपके तेहरी, ऐसा नहीं कि मैं आपको कुछ धोका दे रहा हूँ, बहुत से लोगों को अभी लग रहा होगा कि मैं उनको धोका दे रहा हूँ, कि सर, आप जो न, ratio मिथर में कर के क्यों नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको सारे सवालों का सबसे finest approach बता वैसे करके मुझे 20 से 21 कितने बार जाना पड़ेगा मुझे 6 बार जाना पड़ेगा तो जो मैं पाऊंगा वो 20 to the power 6 और 21 to the power 6 है बात साथ है लेकिन उसने मुझे कहा कि मैंने दोनों जगा समान पैसे दिये थे इसमें भी होगा लेकिन थोड़ा दिमाग लगाना मतलब यहां शेटर सेटर चाल जाना प यहां पर जाना प करना मतलब यहां पर जाना मुझे 6 और यहां पर मौC को जापड़ेगा हो सब्सक्राइब होगा जार जो च्वतलब गया इसमें तो तीन कहलेट किया ज तो तीन फेजस में interest calculate किया गया होगा आप मेरी बात से सहमत हो हाँ सर हम आपके बात से सहमत है तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि कौन से नंबर को तीन बार multiply करने से 20 to the power 6 आएगा सर ये तो गड़ा घातक question पूछ ले मैंने कुछ नहीं पूछे रहे दिमाग लगाओ 20 का square 20 का square और 20 का square हाँ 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 multiply करेंगे 202 कोई मत सोचना इतना talent मत लेके आना घर से ठीक है वैसे भी कम नहीं है 20 square 20 square 20 square is equal to 20 to the power 6 अगर मैं इधर की बात करूँ तो 21 square 21 square और 21 square तीन बार multiply होगा तो 21 to the power 6 तो मैं यहाँ पे 20 नहीं बलकि 20 का square और यहाँ पे 21 के square से ही जा रहा हूँ कि 20 के square को 3 और 21 के square को 3 बार multiply करने से same होगा क्या यह मैं conclude कर पा रहा हूँ कि मैंने अपने पैसों को हर साल 400 से 441 बनाया है हाँ सर तो हर साल मुझे interest 41 का म पतलब आप अगर मुझे अपना टैलेंट दिखाने के लिए कोगे मैं पीछे नहीं ओटूँगा मैं तो टैलेंट दिखाऊंगा लेकिन वर्थी ठीक है क्या रिक्वार्मेंट है क्या कोई ज़रूरत नहीं या सिंपल बेसिक से लिखो एक लाइन में आपके सामने आपका आं यह भी आपका CI के उपर होगा तो 50 इस एलिगेशन के बाद कंप्लीट होगा फिर हम करेंगे 20 प्लस सिंपल कंपाउंड के मिक्स्ट कोईशन आप कितना एफट्स डे रहा हूं श्रशन को लाइक और शेयर करते रहा ना यह रिक्वेस्ट है अभी चो हमारा पार्ट है वो है how to apply allegations in SI and CI question SI और CI के questions में हमें allegation कैसे लगाना चाहिए उसके लिए मुझे सवाल पढ़ना होगा कि सवाल हमें क्या दिया है कैसे questions में लगता है किन questions का type कैसे दिखता है वो सब पढ़ना एक बार screenshot लेके या फिर pause करके जरूर से try मारो मेगना के पास 3000 रुपीस था उसने invest किया X रुपीस 30% पर आनाम के simple interest पे वो भी 5 years के लिए और remaining sum जो था बचा वो आपके 50% पर आनाम के इसाथ से compound interest में 2 साल के लिए लगा दिये गए अगर जो total interest receive किया जाता है वो 4050 का निकल के आता है तो मुझे X का value बताओ मैं आपको allegation पूरा पढ़ाया हूँ आप लोग एक बार उस वीडियो को जरूर से देखिएगा लेकिन उससे पहले मैं आपको कहना चाता हूँ कि आज आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगा ला है आपको बस ये दिखाना है कि आपने जो पहले case में invest किया वहाँ पे overall आ आपको overall कितने percent का return मिल रहा है और उन्हीं के बीच में जब आप allegation लगाओगे तो आपको बता चल जाएगा कि case 1 और case 2 में जो आपके पैसे लगाए गये हैं वो किस ratio में है सर अगर हम सच में पूरे के पूरे 3000 रुपेयों में से कुछ रुपिया x के बार में interested नहीं हो कुछ रुपे 30% पर आनम के simple interest में 5 साल लगा है कि आप सभी को पता है simple simple होता है 30% में अगर आप 5 साल के लिए simple में invest करोगे तो आपको return 150% का मिलेगा तो case 1 में आपको return मिल रहा है वो 150% का है done done जो बचा हुआ पैसा है उसको अपने 50% पर आनम के इसाब से compound interest में 2 साल लगा दिया अब 50 का ये भी लगा होगे 50 plus 50 plus 50 into मुझे पता है 125 आपके लिए कर रहा हूँ कोई ये सोच रहा है रहे बेवकुफिन सान इत्रा भी नहीं जा है अगर मैं आपसे काऊं कि overall interest रुपे 3,000 रुपे के उपर प्राप्त करना मतलब overall कितना percent प्राप्त करना है into 100 double 0, double 0, 135 percent काटो ना तो overall 135 percent यहां रखा अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाता हूँ हाँ सर पूछो किसा allegation कैसे लगाते 150 percent से 135 percent जाएगा तो यहां पे हो जाएगा 15 percent 135 percent से 125 percent जाएगा तो यह हो जाएगा 10 10 percent और क्यों रखोगा percent तो रेशो में कटी होगा तो यह 135 से 125 कितना होगा 10 अगर मैं आपसे पूछों कि यह जो वास्तविक में रेश्यो निकला वो कितने का है तो तुम कहोगे 5 में काटने के बाद 2 और 3 मतलब जो पहले हिस्सा है वो अगर 2 पार्ट है तो जो दूसरा हिस्सा है वो 3 पार्ट का है हमारा क्लेर होगा और हमें सवाल बोल रहा है कि find the value of x एक समने कहां पर लगाया था आपने पहले केस में जहां पर 30% पर आणिम के हिसाब से 5 सा लगाया था तो x यही है और इसी के साथ मैं कह सकता हूं close करेंगे अपने answer b को lock करके लेकिन आप लोग जो है वो मुझपे अभी चड़ जाओगे बोलोगी कि सर आप से यह उम्मीद नहीं था मैंने का क्या direct allocation लगा रहे हो basic थोड़ा बताओ मैंने का हाँ बिलकुल आपके पास मैंने सुना कुल 3000 रुपे हो है हाँ सर मैंने सुना उसमें से x रुपे 30% के इसाब से 5 साल के लगाया है हाँ सर जहां से आपको interest 150% का मिला होगा हाँ सर तो पहले case में आपने जितना लगा है उसका 150% आपको interest मिला है दूसरे case में आपने कितना लगा है सर 3000 में से x जा चुका है तो बाकी अभी 3000-x से सर मैंने का अच्छा यह जिस पे लगाया वहाँ पे मैंने सुना 50% के इसाब से 2 साल compounded annually 125% का interest मिलता है हाँ सर तो इसका 125% का interest मिला होगा और इधर से और इधर से जो total interest मिला है वो सवाल के इसाब से कितना था आपको याद होना चाहिए 4050 अब आपकी मर्जी आप इसको कैसे solve करते हो मैं उसमें कर दूँ और अगर मैं यह 5 by 4 कर दूँ तो जल्दी से बताना कि यहाँ पे 3x by 2 आएगा प्लस यह आपके पास 4 से काटोगे तो यह कितना हो जाएगा 750 का 5 गुना 3500 3750 माइनस हो जाएगा 5x by 4 और यहाँ पे हो जाएगा आपके पास 4050 यह जब उधर जाके माइनस होगा त तो 300 बचेगा और 3x by 2 से जब 5x by 4 जाएगा क्या इसको मैं 6x by 4 लिख सकता हूँ डिनोमिनेटर को सेम करके हाँ सर तो 6x by 4 माइनस 5x by 4 क्या यह x by 4 है हाँ तो x कितना आ गया सर x 300 into 4 1200 आ गया आप अगर ट्रेडिशनल में भी करना चाहते हो कर सकते हो मुझे उसमें कोई प् करूंगा यही नहीं बलके बहुत complex complex सवाल विया बना सकते हो कैसे मैं दिखाता हूँ लेकिन उससे पहले एक सवाल और उमीद करता हूँ आप लोग pause करके कर रहे होंगे प्रतीक के पास 68,000 रुपीज है उसने इंवेस्ट किया कुछ 20% पर आनम के simple interest में वो भी 5 साल के compound interest में वो कितने का है बड़ा खुबसुरत सा सवाल यार वही same protocol मैं change नहीं करूंगा protocol और हाँ आपको अगर यह protocol खुबसुरत तरीके से लगाना है तो कैसे करोगे सब 20% में 5 साल मुझे पहले case में 100% का interest मिला होगा agree और 20% के compound में 3 साल याद रखवाए था 72.8% रटे नहीं अभी तक लिख के दिया था यार उत्रा नहीं करोगे तो पढ़ोगे क्या और अगर मैं देखूं तो मुझे 5,440 का total interest मिल रहा है किसके उपर पूरे के पूरे 68,000 के उपर तो कितना percent है 80% तो सर यह अगर 80% आ गया तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं सर 100 में से 80 जाएगा तो यह कितना बचेगा सर यह 20 यह पूरा का पूरा चीज मेरे simple intention आपको पढ़ाया हुआ है और 80% से 72.8% जाएगा तो यह कितना है 0.2 यह हो जाएगा 73 7.2 अगर मैं आपसे ratio की बात करो तो ratio कितना आएगा सर ratio में बताता हूँ आपको point के बाद एक यहाँ पे 0 आ जाएगा अगर हम इसको 8 में काटेंगे तो 9 बार और हम इसको अगर 8 में काटेंगे तो यह 25 बार जगा मिला के 68,000 दिया और दोनों जगा मिला के 9,25, 34 पार्ट दिया तो आप मुझे क्या कहोगे सर दिया हुआ 34 पार्ट अगर 68,000 के बराबर है तो एक पार्ट हमारा चल रहा है 2000 का और अगर एक पार्ट 2000 चल रहा है तो प्रतीक ने compound interest में जो दिया वो second वाला case है तो आप आपको चाहिए यह 25 पार्ट का वैल्यू एक पार्ट 2000 होने के साथ वो कितना बन गया वो बन गया हमारा 50,000 और इसी के साथ option number D सवाल का सही होता है एक और चीज में आपको कहना चाहता हूँ कि यह जब overall निकाल रहे होंगे तो यह fraction में भी आ सकता है और fraction के जब यहाँ पे 140 के उपर 150 बटा 7 आ जाए मान लो ठीक है 150 बटा 7 खुब सुरत करते हैं सर यह मेरा overall यहाँ पे 20% आ रहा था यहाँ पे इसा आ रहा था जब मेरे overall interest देखा तो यह ऐसा आ रहा है सर ऐसे case में आप मुझे बचा सकते हो मैंने का बिलकुल कैसे आपको problem इस denominator के वज़े से 160 माइनस करोगे तो 10 ratio आगे आपके पास 6 अनुपात एक पहले scheme और दूसरे scheme का तो ऐसे वाले चीज़े और अगर आपको practice करना है तो simple interest का complete video जरूर से refer करना ठीक है उसमें और variety में ने allegation जो लगाया ना allegation का बाप लगाया वहाँ पे ठीक है एक बार जरूर से देखना आपको भी मैं देखना चाहता हूं आपका दिमांग कहां कहां कैसे कैसे दोड़ता है कर लिए आओगा try क्यूंकि हम समय क्यों वेस्ट करें आप तो pause करके करी रहे होगे Amit gives money to his two friends Amit जो है वो पैसा देता है अपने दो दोस्तों को नेहा और शयाना शयाना अच्छा राव है at the rate of interest compounded at the rate of interest compounded annually पहले लिखा गया है वो बात में लिखा जो था at the rate of interest 8% पर आनम और 9% पर आनम respectively compounded annually वो उपर चला गया इसलिए मैं भी confused हो गया मतलब बात simple है Amit ने दो दोस्तों को पैसा दिया एक को 8% पर एक को 9% में और उसने जो total amount पाया दोनों लड़कियों से 2 साल के बाद वो इतना है अगर जो total amount दिये गए हैं दोनों लड़कियों को वो 28,000 है तो बताओ जो money नेहा को दिया गया था यानि कि पहले दोस्तों को दिया गया था वो कितना percent है अब देखो भाई लोग आप इसमें equation frame करके कैसे solve करते हैं मैं मान के चलता हूँ कि नेहा है शनाया या शयाना जो है शनाया होगा शयाना बड़ी सयानी वो जो बोलते हैं न चिडिया राणी बड़ी सयानी इस type का शयाना तो इसको suppose x रुपे दिये गए है अमित दौरा इसको suppose y रुपे दिये गए है तो दोनों को मिला के उसने कितने दिये है 28,000 रुपे दिये है जितना मुझे याद है इसको 8% के हिसाब से दिया गया है इसको 9% के हिसाब से दिया गया है अब देखो बहुत से लोग अगर 8 का अमाउंट निकालने चले जाएंगे 108 बटे 100 करके या 27 बटे 25 करके और उसको इक्वेट करने की कोशिस करेंगे कि हमारे पास यह वैल्यू के साथ तो आप से बड़ा इस दुनिया में नहीं होगा क्योंकि इतने बड़े कालक्रेशन में कभी गुसना ही नहीं था आपको उल्टा आप एक काम करो ना कि अगर आपने सही में दोनों को 28,000 दिया और दोनों से इतना रूपे टोटल कलेक किया तो इसी दौरान 5,006.4 का आपको इंटरेस्ट मिला है और यही जो 5,006.4 का इंटरेस्ट है वो कैसे मिला होगा सर 8 परसेंट में जब 2 साल कंपाउंड में पैसा लगा होगा तो प्लस 8 प्लस 8 प्लस 8 इंटो 8 बाइ 100 तो 16 और यह 64 बटे 10 यानिके 16.64 क्या आप मेरे लिए दूसरा भर्बली कर सकते हैं सर भर्बली नहीं आएगा सर मैंने का मैं बताता हो ना जब मैं हूँ क्यों नहीं आएगा सर कैसे जिसमें अगर single digit में है double digit में थोड़े complex आ सकते हैं फिर भी अगर आप try करो practice करो तो हो जाएगा जो number लिखा उसका double गर दो 18 और उसमें decimal लगा के उसी number का square लगा दो यानि कि 18.81 कल अगर कोई आपको 7 बोलता 7 का double 14 7 का square 4 9 6 6 का double 12 36 5 5 का double 10 25 4 4 का double 8 16 3 3 का double 6 09 इसे type के आप और ये 09 point के बाद 2 digits होने चाहिए जैसे square बगरा पढ़ते हो इसी तरह अगर कल आपको 12 का जरूरत हो गया तो सेम चीज़े 12 का double मैंने किया था 24 लेकिन 12 का square 144 point के बाद अगर 2 digit चाहिए तो ये कितना बन जाएगा 25.44 आप समझे मेरी बात को क्योंकि point के बाद 2 digit है जब 7 की बात आ रही थी तो उसका square double digit था इसका double digit इसका double digit इसका double digit जहाँ पर solo digit था एक 0 लगाया जहाँ पर triple digit आया एक carry कर दिया मतलब कल अगर मुझे कोई 13 का बोले तो मैं उसको क्या कहूंगा 26 169 2769 सही है तो इतना fast तो कर रहा हूँ 22 का पूछा जाए 22 का double 44 22 का square 484 4884 अगर गलत थोगा तो कमेंट करके रता ना सब्सक्राइब 17 का चाहिए 17 का double 34 17 का square 289 36.89 इस तरीके से कर सकते हो आपको क्या क्या सिखा रहा हूं मैं यार अपने तरह बना दूँगा शहिए किसी दिन तो सर ये हो गया इतना इतना percent तो x रुपेओं पे जब 16.64 परसंड का interest लगा होगा और y रुपेओं में 18.81 परसंड का interest लगा होगा तो ये इतना होगा क्या आपको सच में इसको कलने की मन कर रहा है सर आप मुझे बेफकूप बना रहे हो मैंने का क्या आप इसको दो variable क्यों लिए आप एक को x और दूसरे को 28000-x लो भाई सार इन percentage के साथ calculation easy कभी भी रहेगा रहेगा क्या हाँ सर रहेगा मैंने का इससे असन रहेगा क्या सर क्या दिखा हो एक बार मैंने का मैं दिखाता हू बाई साब 8% के इसाब से जब मैंने पैसा लगा दिया या फिर दे दिया किसको नेहा को तो 2 साल में जो उससे percentage return आएगा वो 8 का double और 8 का square इतना का आएगा और शनाया को जो मैंने दिया या शयाना को जो मैंने दिया 9 का double और 9 का square वहाँ से इतना आएगा अब बस देखना है यह जो 5,006.4 का total interest मिलना वो मेरे पूरे दिये है 28,000 के उपर आ रहा है तो उसका कितना percent है सर 00, 00 काटा point को काटा एक और 0 मेंने लाया या 100 को छुपा के रखो एक 0 है एक 0 और मैंने point के लिए 100 को छुपा के रखो ये क्यों मैं last में 2 decimal डालूंगा ठीक है सर डालो रही बात 28 से cut करने की तो 7 से cut करूंगा 4 बार 7 से 7 बार 1 बार 36 पांच बार और 2 बार 4 में cut करोंगे 17 बार 38 35 यानि कि 8 और ये 8 और बटे 100 जब में करूंगा तो ये 17.88 का overall interest मिल रहा है डर रहे हो हाँ सर डर तो लग रहा है डरो मत सर क्यूं? क्यूंकि जब आपको तीनों चीज़े मालूम है इससे इसको minus करो सर कैसे करेंगे? मैंने का सुनो अगर ये 88 होता कितना मज़ा आ जाता? हाँ सर मज़ा तो आ जाता एक बढ़ा देता एक का गया प्रेता लेकिन यहाँ पे 81 है यानि कि एक तक पहुंचने की नौबात ही नहीं आ रही है उससे 0.07 कम है तो 0.93 यह आप अपना तरीका लगाओ ना अगर मैं 2,4 जोड़ दो तो ये बन जाएगा और ये आपके पास 6 में 1 ये 1.24 ये रेशियो है मैंने सुना रेशियो में पॉइंट के बार यहाँ पे 2 डिजिट यहाँ पे 2 डिजिट तो पॉइंट का कोई रोल नहीं क्योंकि रेशियो में तो 100 भी मल्टिप्ला किया जा सकता है तो रेशियो 93 अपन 124 आया थोड़ा बुरा लगा होगा लेगिन बुरा लगने वाली कोई बात थी नहीं 31 में काटोगे 3 बार 31 में काटोगे 4 बार तो जो यहाँ पे और यहाँ पे निवेश किये गए है पैसे वो 3-4 के अनुपाथ में है मैंने सुना है कि जो टोटल 3 और 4 यहाँ यहाँ लगे हुए है साथ पार्ट नहा और शनाय के पास वो टोटल इस बंद ने 28,000 उपे लगाए है 28,000 के साथ एक पार्ट आपका 4,000 बन गया तो अगर आपको नहाँ वाला पैसा चाहिए पहला वाला तो 3 पार्ट जब आप निकालोगे तो वो कितना हो जाएगा 12,000 आप समझे तो समझा नई कि कैसे हम खुबसरे तरीके से एलिगेशन लगाके इन सवालों को solve कर सकते हैं उमीद करता हूँ काफी हद तक मैंने चीज़ों को clear कर रखा है अगर मज़ा आ रहा होगा शेशन तो एक बार शेशन को जमके like और share कर दीजिएगा ताकि जादा से जादा लोग इस शेशन को अनन्द ले पाएं और हमारी efforts ये महनत रंग ला पाएं और हम अभी बढ़ने वाले एक बहुत ही powerful concept के साथ जो concept है किसका simple और compound interest के mixed question अभी आया बहुत स्वेशन से बोल ले थे का आप लोगों का extra minute लगबग 40 minute ले लेकिन भाई साब extra 40 minute बोर नहीं किया हूँ बहुत से चीज और डिलीवर किया हूँ compound interest के based शायद ही आपने कभी पढ़ा होगा उमीद करता हूँ अब इस पार्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं इसके बारे में एक जानकारी देना चाहता हूँ कि this is examiner's favorite category why the reason behind it is कि when we are expecting any arithmetic problem from these two chapters हमारे पास लगबख बहुत से arithmetic chapters है और जब हम PO की बात करते हैं या clerical की बात करते हैं तो हमें 10 to 15 misliness arithmetic word problems मिलते हैं और number of chapters उससे ज़्यादा होते हैं जिससे के हर chapter से एक question आना भी संभर नहीं होता और उस case में वो अगर एक question अलग से simple का और एक question अलग से compound का दे देगा तो वहाँ पर examiner का ही loss है तो examiner पूरा अपना दिमाग का शांत करके क्या करता है कि भाईसा दोनों knowledge check करने के लिए एक ही question में simple compound mix करके डाल दिया जाए and that's why this is the most important type of question for examination point of view and when it comes to pre as well as mains mains में बस उसका level बहुत तगड़ा हो जाएगा प्री में आपको direct direct मिलेंगे और थोड़े थोड़े indirect में सब करवाऊंगा इसी एरिया से मैं अभी लगभग आपको 20 plus questions तो करवाऊंगा 20 से 25 question तो मैं आपको इसी एरिया से करवाऊंगा सोच रहे हो तो दिल थाम के बैठ जाओ इस 20 question 25 question को complete करने के बाद और इसके 20 में आपको कोई doubt नहीं रहेगा लेकिन एक बार आप सभी से request पर आनम भी रूपेस 2419 what would be the simple interest on the same sum for two years at the same rate सवाल कह रहा है कि जो compound interest एक certain sum of money में 2 साल के लिए वो भी 5% पर आनम के हिसाब से वो इतना है तो आपको बताना है कि 2 साल में उसी rate of interest में simple interest कितना होगा मैं आप से एक सवाल पूछो हाँ सर जब भी simple और compound का mixed question आएगा आपके दिमाग में सबसे primary चीज़ क्या होना चाहिए यह सबसे primary होना चाहिए इससे अगर आपको percentage critical मिले तो आप successive वाला ratio के पास यह secondary होना चाहिए लेकिन मेरे हिसाब से या तो यह primary के बाद जो secondary आपको जाना है वो है आपका direct formula या फिर trick मैं आपको सारे categories के formula प्रोवाइड करूँगा और basic भी बताओंगा अब आपका call है आप कितना लोगे लेकिन अगर आप इस category से चार formula याद रखो पांच formula याद रख लोगे तो आपका यह topic complete कैसे उसने कहा कि 5% के इसाब से 2 साल में compound interest उतना मिलता है मैं आप से कुछ सवाल पूछना चाता हूँ अगर मैं इसको AB method के basic से करो तो 5% के इसाब से 2 साल में कितना मिलेगा ऐसे ऐसे करके और मत लिखना plus 5 plus 5 plus 5 समय नहीं है 5 का double 10 5 का square 25 point के बाद दो clear यही जो आपका 10.25% का compound interest है वही कितना है वही 2419 rupees है agree करोगे हाँ तो आपको same rate 5% में जब 2 साल के लिए simple interest पूछा गया simple तो simple है भाई 5 into 2 10% का interest मिला होगा क्योंकि simple में हर साल same रहता है तो आपको निकालना है 10% कैसा है unitary method लगा सकते हो 2419 अगर इतना percent है तो 1% कितना बटे में 10.25 और 10% कितना into का 10 जब मैं solve करने के लिए गया point के बाद 2 digits को हटा है तो यहाँ पे 1000 आ गया मैंने का हाँ future 20 guys 25 से मैंने काटा तो यह कितना हो गया यह हो गया 401 और 250 में काटा तो यह कितना हो गया मीरे पास 40 40 401 यह 401 यह और जा रहा है कोशिस करो यह बहुत गंदा तो आ रहा है चलो बार घुम के आते हैं अगर मैं 401 में काटूंगा तो यह जाएगा आपके पास अगर 6 बार 6 बार नहीं जाएगा यार यह जाएगा तो जाएगा कितने बार 5 बार जाएगा कितना? 2005 2005 बनने के बाद यह कितना बन जाएगा यह 369 बन जाएगा बिना calculation में फसके भी आप question answer दे सकते हो उसके लिए आपको बस एक formula याद रखना है ये question जब भी आता है आपको maximum 2 साल के लिए पूछा जाता है अगर 3 साल के लिए आएगा तो आप अपने हिसाब से question को कीजेगा क्योंकि उसका formula रखना ही बेफकुफी है बहुत बड़ा होगा दो साल के लिए हमेशा याद रखिएगा ये याद रह जाएगा बोलते ही याद रह जाएगा दो बार अपलाए करते ही जो simple interest और compound interest दो साल में निकल के आता है जो rate जो भी चले उसके बीच का ratio हमेशा 200 upon 200 प्लस आर का रहता है सची सची इसका derivation भी मैंने आपको पुराने वीडियो में दिया था compound interest का आज मुझे और mood नहीं है तो मुने आपको basic ना बताता तो derive करता मैंने basic बताया तो अब इसका derivation आप लोग खुद try कर सकते हो si is equal to ptr by 100 लिख लेना si is equal to p whole into 1 plus r by 100 to the part t minus 1 t के जगा 2 डाल देना क्योंकि formula derive हो रहा है 2 साल के लिए जब मैंने इसको solve किया तो मुझे क्या मिला sir मुझे निकालना है simple interest मुझे का निकालो है अरे एक ही बात है यार मेहनत दोनों में है क्योंकि यहां पर भी 5 में cut करोगे तो यह 45 में cut करोगे तो यह 41 41 को अगर मैं इसमें cut करूँगा तो यह कितना हो जाएगा सरी हो जाएगा आपके पास 5 बार 205 205 के साथ 36369 यानि कि 9 59 into 4 236 और सुन्या तो si is equal to दोनों में equal effort है दोनों में equal effort है मैं नहीं कह सकता कि वो easy है लेकिन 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 इसके benefit है कहा यहां उसने कहा कि जो simple interest है certain sum दो साल के लिए वो 50 रुपए compound interest 55 रुपए rate कितना है अब भाई साथ तुम्हारे पास पिछले दवाल में rate था इसलिए आपने 10.25 वो 10% का सफरते कर लिया था अब rate नहीं है सर तो यह question impossible है वैसे प्लीज ऐसा मत बोलना क्यूंकि math से यार बिना concept के कभी नहीं होगा तो इसका में एक बार आपको basic logical explanation तो दूंगा ही दूंगा नहीं तो मेरा और क्या roll रहेगा आपके जन्दगी में हाँ या ना लेकिन उसके साथ आपको वो trick भी बताओंगा सबसे पहले क्या आप trick के लिए ready हो हाँ सर जब दो साल की बात की जाती है SI और CI के बीच में ratio 200 upon 200 प्लस R का रहता है मैंने का ठीक है सर उसने मुझे जो simple interest दिया वो 50 का है और जो compound interest दिया वो 55 का है तो मैंने का 50 upon में 55 200 प्लस भाई 200 प्लस R यही से R निकाल देने किसे काम खतम हाँ सर काम खतम 5 में 50 में काटोगे 4 बाद 55 इंटू 4 cross multiply हो जाएगा कितना बन जाएगा 220 यहाँ पे आ जाएगा 200 प्लस R 200 प्लस R अगर 220 है तो R कितना 20% ओहो सम भी पूछा है पहले हम R निकालते हैं इधर से logical explanation से यह तो trick था उसके बाद जाएंगे यह तो दोनों कट हो चुके हैं क्योंकि 20% इन ही दोनों में है तो 20% का R हमें formula से मिल चुका है अब हमें logical explanation देखना है क्या मैंने आज ही आपको बताया था कि compound interest में interest amount पे लगता है और जब मैं पहले साल की बात करता हूं तो पहले साल और amount क्या होता है amount होता है principle plus interest जब मैं पहले साल की बात करता हूं तो उसमें कोई interest होता ही नहीं जो starting principle है उसमें कोई interest होता नहीं है तो पहले साल के लिए principle और amount same होते हैं जिसके चलते पहले साल में simple interest और compound interest same हैं यह जिस्ट है आपको पता होगा अगर पहले साल simple interest same है और दूसरा बात कि simple interest हर साल same रहता है तो जब आपको simple interest 2 साल में 50 मिले तो आपका दिमाग क्या कहा做 मेरा पच्चिस मिला होगा और दूसरे साल भी आपको 25 मिला होगा मैंने का बहुत सही लेकिन जो compound interest की बात की जाए सर उसका दूसरे साल का पता नहीं मैंने का पहले का पता है हाँ सर मैंने का क्या सर पहले साल के लिए ना simple और compound बराबर होते हैं तो यह अगर 25 रुपय है तो यहां मैंने का सुनो मुझे तो दूसरा भाला भी मिल गया सर कैसे अरे अगर दोनों साल में मिला के 55 यहां अगर 25 तो यहां पे कितना सर यहां पे 30 क्या मैंने आज ही आपको पढ़ाया हुआ है कि हवर successive years में साब पढ़ा दिया हूँ आप कितना याद रख रख रहो मुझे नहीं पता हर successive year में मतलब एक के जो adjacent next year में जो extra interest आता है 5 रुपे का वो इसी interest के उपर आया होगा पढ़ा के आज मैंने rate ऐसा निकाला है जाके flashback में देखना तो मतलब अगर एक साल में हमारा interest 25 है और उसके अगले साल ही interest 30 है जो जो extra 5 आया है वो just उसके immediate preceding interest के उपर ही मिला तो 5 का interest 25 के उपर यानि कि कितने percent के बराबर सरिये 20% के बराबर तो दोनो method से R20 तो निकलना confirm है लेकिन जब वो मुझे sum का demand करता है principle का demand करता है तो अभी हमारा सवाल simple interest में भी solve हो सकता है और compound interest में भी solve हो सकता है लेकिन मैं compound interest के complexity पे जाओ ही क्यों मैं रहूंगा simple interest में क् कितना conclude कर लिया है कि आपका जो rate of interest चल रहा है वो 20% का है हा सर अगर 20% rate of interest में आप अगर दो साल invest करोगे तो आपको interest कितना मिला होगा सर दो साल ना क्यूंगी दो साल condition चला था सर 40% का मिला होगा और आपको 2 साल में simple interest मिल कितना रहा है सर मिल तो 50 रुपे रहे हैं अगर 40% 50 रुपे हैं तो जो पूरा principal sum जिसके उपर ये interest calculate करते हो 100% वो कितना होगा सर 50 बटे 41% और इंटो 100 कर दिया 00 काटा 4 में काटा 25 25 पंजे 125 काम खतम तो आपका जो 60 गुत्तर है वो क्या हो जाएगा कि सर rate 20% और आपका जो principal है वो 125 यानि कि option number डिया अगर किसी ने answer का होगा तो heads up के प्रफ़ब गजब जब वर्दस चल लगी आपके तैयारियत क्या मैंने आपको formula के बारे में भी बता दिया खुबचुरत तरीके से अब हम बढ़ेंगे आगे यह सवाल देखो अरे यार सवाल नहीं है एक certain sum of money में जो compound interest earn किया जाता है 2 साल सर 3 साल आ गया आपका formula fail है सुनो 2 साल में आपका आ रहा है इतना और जो आपका 3 साल के बाद आ रहा है simple interest वो इतना है तो मुझे principal amount बताओ अगर जो rate of interest है वो same है principal दिया है लेकिन rate पूछा है यहाँ पर option में दिया है इसको हटा दो rate निकाल दो खाली या तो इसको हटाओ find the rate of interest कर दो क्या मैं आपको किसी भी दरीके से समझा सकता हूँ हाँ सर कैसे सर आप अगर हमें formula डालना चाहते हो कि si by ci is equal to 200 by 200 plus r तो उसके लिए तो आपको 2 साल का simple interest चाहिए मैंने का है ना सर कैसे अरे भाई साथ 3 साल के लिए simple interest 8100 simple interest हर साल से मिला होगा तो 3 हिस्सो में आपको simple interest कैसे मिला होगा by 3 कर दो 2700 2700 हर साल के हिसाब से 3 साल में 8100 क्योंकि simple interest का fund आई वही है तो पहले 2 साल के अगर मैं बात करो तो 2 साल में मुझे simple interest कितने का मिल दा है 5400 compound interest कितने का मिल दा है सर्थ 2 साल में वो तो दिया है 5805 और यही अगर 200 by 200 प्लस R है तो प्लीज R का वैल्यू हम तुरंत निकालेंगे यहां से मैं equation certify कर दूँगा आपका risk है आप मेरे पीछे मत भागना अगर 215 is equal to 200 plus R मुझे मिल चुका है R 15 आप अपना solve करो ना मैंने आपको सारा देखता दिखाया फिर मुझे क्यों chase कर रहे हो हां इतना क्यों chase कर रहे हो मुझे मैं नहीं हूँ वो सार अगर हम इस method से जाते तो मैंने का बताते हैं वो भी बता देते हैं आपको आपको यह तो प्रमानित हो चुका है कि सालाना आपको 2700 का simple interest मिलेगा और simple और compound interest पहले साल के लिए same तो यहां पे अगर 2700 है तो पहले साल के लिए यहां पे भी 2700 होगा तो सर यहां पे जो second year में interest है वो कितना है मैंने का अगर दो साल में मिला के 5,8,05 इसमें से 2700 हटा दोगे तो 31,05 आपको दूसरे साल मिला होगा और सर दो consecutive years में जो interest होते हैं यहां पे जो extra interest मिला होगा वो इसके previous year के interest के उपर ही आया होगा यह पढ़ा दिये है या फिर अगर आप भूल गे तो recall करवा दिये तो सर यहां पे जो extra 405 निकल दाना अगले साल वो इसी 2700 के उपर ही मिला होगा मैंने का percentage कितना है सर 0000 27 में काटा एक बार 135 15% तुम जिदर से भी जाओ अंसर वही है अगर principle निकालना होता तो 15% के हिसाब से 3 साल में आपको 45% का interest मिलता और 3 साल में आपको 8100 दिया है या फिर आप 15% हर साल का 2700 भी ले सकते हो कोई problem नहीं तो 100% कितना होगा जिदर से कर रहा है करो अगर निकालना है तो शायद 18000 बहुत तुरंत किया है चेक कर लेना एक बार अगले सवाल पर चलते हैं जल्दी से इसको एक ट्राय मारो एक ही फॉर्मला अभी तक पढ़ा है मैंने SI by CI is equal to 200 by 200 plus R and that too applicable on 2 years problem only और कहीं मतलगा दे रहा सवाल सॉल्व करें हुँ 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 वट इस दिफरेंस बिट्वेंग एंट्रेस्स अपड़ा कुप्शुद से सवाल है अक्सर यह क्वेश्चिंज आपको देखने के लिए मिल जाते हैं पेपर में टेंशन डालेना कैसे आपको बोला गया है कि मुझे difference निकालना है compound interest और simple interest के बीच में वो भी 2 साल के लिए अगर आपका principle 30% का है और जो annual rate है वो 40% का है same rate दे रहा है जब जब आपको वो same rate देगा जब जब वो आपको same rate देगा तो आपके radar के अंदर है question उन्हीं को मैं direct questions कहता हूँ मैंने कहा था ना simple compound के direct questions भी मिलेंगा और indirect questions भी मिलेंगे जहां rate में परिवर्तन ना हो वो direct questions है वो सब कुछ formula से यूँ बन जाएगा लेकिन खाली formula सिखाना मेरे मतलब consigns के बाहर है तो मैं पूरा detail में आपको बताऊंगा तो मैं आपसे एक चीज कहना चाता हूँ हाँ sir कहो अगर 40% rate of interest में 2 साल तुम simple interest में कोई भी पैसा लगाते basic तो आपको कितने का interest मिलता sir मैं बताता हूँ मैंने कहां बताओ sir 40% के हिसाब से 2 साल simple में 80% का interest मिलता है सुनो हाँ sir थोड़ा 40 के compound में बताना sir आपने कहा था 40 का double 80 40 का square 1600 last के 2 digit तो मैंने रख दिया अब sir 80 और 16 96% ऐसे कर सकते हो हाँ sir अगर नहीं तो क्या करोगे sir 40 का 2 साल के लिए a b लगाएंगे 80 16 96% क्या आपको उसने कहा है कि अगर हम उस पैसे को 2 साल simple और उसी पैसे को 2 साल compound में लगाएं तो पैसों के बीच का interest के बीच का अंतर है वो कितना है हाँ sir तो मैंने कहा अंतर कितने का आएगा sir यहाँ पे 80% यहाँ पे 96% तो difference 16% का है मैंने कहा 16% का value दे दूँ तो तुम खुश 16% यह जब AB लगता है यह किसके उपर calculated होता है आपके original principle sum पे यानि कि 3000 का अगर मैं 16% निकाल के उसको दे दूँ तो वही मेरा difference कहलाएगा percentage के साथ 2-0 16-38 में एक सुन्य 480 रुपे का difference है लेकिन आप एक चीज हमेशा याद रखना यह इतना frequently asked question है अगर समय दो साले सर तीन साल आ सकता है बिल्कुल आ सकता है इसका दो आ सकता है उपर नहीं जाएगा तो अगर दो साल के लिए अगर कोई आपसे बोले कि difference between SI and CI क्या होता है तो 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 मुसे कहना principle 100 by principle r by 100 का whole square होता है principle r by 100 का square होता है क्या इसी सवाल में उसने मुझे difference पूछा था हा सर क्या इसी सवाल में उसने जो principle वो मुझे 3000 दिया था हा इसी सवाल में जो rate उसने दिया था वो 40 दिया था हा तो इसका square जब मैं करूँगा तो ये value कितना होगा आप उसको जैसे भी open करो मुझे उससे कोई मतलब नहीं यहीं पर cut करो या फिर 3000 into 40 बटा सो यह आपके लिए लिख रहा हो 1111 1111 16 48 सुन्या कुछ calculation नहीं और answer आपके सामने तो दो साल का formula सभी को याद रह गया चब गया paper में p whole into r by 100 का whole square होता है आपका खुबसूरत सा formula अब आगे अगर मैं बढ़ूं तो क्या है हमारे पास अब उसने game change कर दे हैं उसने कहा कि अगर जो different simple interest compound interest के बीच में वो 4% के हिसाब से 2 साल के लिए 25 रुपे हैं तो मुझे sum ग्याद करके दो तो पहले तो एक बार भाई मेरा विबेक कहता है कि मैं आपको एक बार basic दिखा ही दो तो मेरा जो basic है वो कैसे करेंगे सर्थ 4% के हिसाब से अगर मैं simple interest 2 साल के लिए लगाता तो मुझे 8% का interest मिलता है लेकिन 4 का ये भी कैसे है वो तो मैंने आपको रटवा दिया है 4 का डवल 8, 4 का स्क्वेर 16 8.1, 6% का interest मिलेगा या फिर बेवकूफों के तरह करना है मेरा क्या ये ही काम रह गया हर question में ये डुग-डुग-डुग-डुग-डुग-डुग करके इसको लिखो तो निया मनुसार जो difference आना चाहिए simple और compound interest के बीच में वो कितने का आना चाहिए वो तो 0.16% का आना चाहिए और ये ही जो 0.16% का difference है वो इस सवाल में दे दिया गया है 25 का 25 रुपे का difference तो जब मुझे sum निकालना है तो पूरा का पूरा principle जिसके उपर में हिसाब percentage में लगा रहा हूँ वो 100 का होगा तो 25 बटे में 0.16 into का 100 क्या मैं आपसे कह सकता हूँ point के बाद 2 digits को हटाने के लिए जब मैंने by 100 किया तो वो उपर आके और 2 0 जुड़ गया सोला में अगर मैं इसको काटूंगा तो कितना होगा सर सोला 6 96 और ये 40 40 यानि की सोला दुनिया और ये 625 का 25 गुना क्या आपको पता है ये खुद 25 into 25 है और 25 का cube जो है वो 15625 होता है सर नहीं पता मैंने का नहीं पता तो पूरा calculation करना पड़ेगा अगर पता है तो जल्दी से ही आपका answer आ जाएगा ये था आपका basic तरीका लेकिन आप formula वाला approach भी कर सकते हो मैंने आपसे कहा था कि जो simple और compound interest के बीच का difference है वो p whole into r by 100 का whole square है लेकिन जब उसने ये वाला value दे दिया ये वाला value दे दिया तो ये वाला value आप निकाल नहीं सकते हैं मैं पढ़ाता हूँ इसलिए मुझे दूसरा वाला भी formula याद है p is equal to difference 100 by r का square लेकिन आप किसी एक formula को रटके वहाँ पे भी value substitute करके answer निकाल सकते हो मुझे उससे कोई problem नहीं इस सवाल में आपको जो difference दिया है वो कितना दिया था 25 रुपे का और 100 by जो rate दिया था इस सवाल में वो 4% का है और जब मैंने इसका square किया तो 4 यहां का 25 सेम चीज निकला 25 25 का square यानि कि 15625 क्या ये चीज clear है कि कैसे formula लगाना है बड़े खुपतर तरीके से हम इन questions को कर सकते है एक और सवाल हमारे सामने है चलो देखते हैं जब आप थोड़े खुश हो रहे होंगे तो मैंने question के types change कर लिए अब देखो मैं आपको एक और चीज कहना चाहता हूँ अगर मैं कहूँ कि ये चीज जो मैंने लिखा है गलत है तो आप मुझे क्या कहोगे सर क्या और कहेंगे आप अगर खुदी गलत ही करने लगोगे मैंने यहाँ पर लिखा ना two years यहाँ पर मैं heading में थोड़ा change करना चाहता हूँ क्या if interest is calculated two types और in two phases जब दो phases में interest calculate होते है then यह चीज होता है सर आपने two years किस confidence लिख लिया जब तक annually चलेगा तो दो साल में दो ही बार calculate होगा तो original चीज है कि जब जब interest दो बार calculate होता है तब तब यह formula लगता है और जब मैं annually की बात करता हूँ तो दो बार लगने के लिए दो साल लगता था इसलिए मैं दो साल लिख दिया था लेकिन सर अब आपने क्यों परिवर्तन किया इसको क्योंकि यह चीज आपको इस वाले सवाल में भी help करेगा कैसे आपको difference बता रहा है simple compound interest के बीच में 16,000 रुपे अगर आपने 25% पर आनम के compounded half yearly के लिए एक साल क्या आपके दिमाग में मन में लड़ू फूटा कि half yearly जब calculate होगा तो 6 महीने में एक बार interest मिलेगा और एक साल में ऐसे 6 महीने के spend दो बार आते हैं तो interest दो बार calculate होना है तो इस जगाब पे भी वो formula लगेगा कि sir अगर हमें such way difference चाहिए तो difference कितना मैं यहाँ पे सब बता के जाओंगा नहीं तो मजा नहीं आएगा sir आप क्या बताना चाहते हो पहले basic फिर formula जब मैं basic लगाने जाओंगा क्या आपने कभी भी simple interest में half yearly का case सुना है नहीं न क्यों क्योंकि simple में तुम half yearly लगाओ ना लगाओ मुझे उसे कोई मतलब नी sir कैसे जरा मुझे बताना अगर मेरे सालाना 20% का interest simple में लगा रहा हूँ और interest half yearly accumulate कर रहा हूँ तो 6 महीने में 20 का आधा मुझे 10% मिल जाएगा लेकिन वो 10 रुपे अगर 100 के उपर मेरे account में आके जुड भी जाए तो भी कोई फरक पड़ेगा क्यों क्योंकि simple interest का fund है जो अगला 10% मुझे अगले 6 महीने पर मिलने वाला है वो मेरे जमा किये गए मुल धन पर ही मिलेगा तो पैसा जितने भी जुड़ते जाए जुड़ते जाए 6 महीने के बाद जुड़े 4 महीने के बाद जुड़े 3 महीने के बाद जुड़े उसका कोई फरक नहीं पड़ेगा अंतिम रेजल्ट तो आपका सेम ही रहेगा लेकिन जब compound interest की बात की जाती है तो 3 महीने के बाद अगर मैं कभी पैसा जुड़ दू तो अगले 3 महीने मुझे जो interest मिलेंगे वो पहले 3 महीने के ब्याज के उपर भी मिलेंगे जब मैं half yearly 6 महीने के बाद interest जुड़ दू तो अगले 6 महीने के बाद इस पहले 6 महिने के interest के उपर भी interest मिलेगा इसलिए compound interest में half yearly quarterly का case एक feasible condition है लेकिन simple interest में ऐसा कोई बेकार बकवास चीज़ ना करना simple का बड़ा simple fund आ है 25% साल आना एक साल में 25% तो मगर पहले आधे साल के लिए ढाई लोग है तो जोडना ही होता है न दो बार तो ये आपको total purchase देगा तो there is no such case of half yearly and quarterly exist for simple interest अगर दिया है तो सिर्फ आपको बेवकूप बना रहा है और कुछ भी नहीं लेकिन compound interest में क्या हो जाएगा सर अगर उसने मुझे सालाना 25% देने की सला दी थी तो सर जब half yearly calculate करेगा वो मुझे साड़े बारा परसन देगा और साड़े बारा के साथ एक गड़बड हो गया क्या सर जो मैंने आपसे कहा था promise क्या कि आप हमारा सबसे पहला जो priority है AB method को दोगे वो AB का ताला बंद हो गया क्योंकि साड़े बारा साड़े बारा प्लस साड़े बारा इंटू साड़े बारा कौन करेगा मैं तो नहीं करूंगा तो साड़े बारा पर्सन के साथ मेरे सामने एक और एकलोता second option दिखा मैंने पढ़ाया है वो है ratio का की सर ये तो होता है 1 by 8 मतलब मेरा पैसा 8 से 1 वड़के 9 हुआ होगा और 8 से 1 वड़के 9 हुआ होगा 2 phases में तो मेरा पैसा पूरा basic देखना इसका बहुत interesting basic है या अरे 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 बहुत interesting basic है इसका तो सर अगर मैं compound interest में लगाऊं मैंने का हाँ तो 8,8,64 से मेरा पैसा 9,9,81 बन जाएगा तो मेरा जो interest है सर वो 17 parts का आएगा मैंने का छीख है लेगें सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ सर सेम पैसा अगर मैं सिंपल में लगाऊंगा तो मुझे क्या मिलेगा मैंने का सालाना 25 परसंट है तो एक साल में 25 ही मिलेगा तो महाफियर ली करो पाटर ली करो मंत ली करो दो दिन के हिसाब से इंटरेस्ट चलू करते करो मुझे नहीं साल में 25 परसंट ही मिलेगा सर किसके उपर मेरे दिये हुए प्रिंसिपल के उपर क्या आप सभी ने देखा कि मेरा दिया हुआ प्रिंसिपल यही है हाँ सर इसी प्रिंसिपल के उपर अगर मुझे simple interest में 25% का interest मिल रहा है, यानि कि इसी का 1-4 तो मुझे 1 साल के बाद मिलेगा यानि कि 16, तो मैंने ये feel किया कि अगर मैं 64 parts compound में लगाऊं, half yearly तो मुझे इतने का interest मिलेगा और अगर simple में लगाऊं तो मुझे इतना interest मिलेगा, दोनों interest के बीच का difference कितना है, एक part, अगर ये difference दिया होता, तो मैं लेके चलाता लेकिन उसने 16,000 का starting sum दिया है और difference पूछा है जो आपका starting sum है, वो यही तो है, 64 part, अगर 64 part बहुत complex हो रहा है, आप formula को इस्तेमाल कीजेगा, अगर 64 part 16,000 है, तो एक part कितना हो जाएगा, sir, एक part चलेगा मेरे पास 128, 32, 2.5 और यहाँ पे 250, एक पाट चला है, 250 का, तो यह जो एक part का difference है, वो भी कितना आएगा 250 है, option में, हाँ लेकिन इस चीज को हम कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताना चाह रहा हूँ क्या आप compound interest में 25% per annum के हिसाब से, एक साल में half yearly, दो phases में interest लेने वाले हो, और जब दो phases की बात आती है, तो each phase में आपका interest साड़े बारा हो जाता है, सरबात तो यह समझायत है, और एक बार क्यों बता रहे हो, मैं बता रहा हूँ अब भाई साब मैं आपसे चीज कहना चाता हूँ, हम इसको ऐसे ले ले कि पहले मेरे पैसे में एक बार साड़े बारा परसन मिला, फिर मेरे पैसों पे साड़े बारा परसन मिला होगा, और simple में साड़े बारा 2 बार मिला होगा तो भी 25, तो अगर हम वो जो 2 बार formula इस्तिमाल करें क्या वो मुझे सेम रिजल्ट देगा हाँ देगा कैसे सर आपने कहा था डिफरेंस निकालने के लिए आपको पी होल इंटो वन प्लस आ भाइसा पी आर बाई हंडर का होल स्क्वेर लगाना मैंने का तू लगाओ ना सर कैसे प्रिंसिपल कितना दिया सर इस हर चे महिने में साड़े बारा का लगाना है भाई लोग एगरी करोगे सर ये सारे बारा का 25 ना लेना क्योंकि वो आपका सालाना है और आपको फेज में 12.5 मिलता है यही चेज आपको ध्यार लखना था सर यह समझ तो आया लेकिन थोड़ा और अगर आप अच्छे से समझाते तो सर कसम से मज़ा आ जाता है मैंने का मैं हात नहीं छोड़ता इतना जल्दी बावा ने बोला हात नहीं छोड़ना साथ नहीं छोड़ना मैं नहीं छोड़ता इतना जल्दी एक certain sum of money में जो difference आ रहा है compound interest एक साल में payable half yearly और जो simple interest एक साल के लिए है वो 180 है क्या सवाल में उसने मुझे difference ही दे दिया है अगर जो rate of interest both the cases में 10% का है तो sum कितना है आपको पता है कि sir difference P r by 100 का square और sir अगर हमें sum निकालना है तो आप तो ये रख लिए हो मैं इधर से ही चला जा रहा हूँ यही है यहां तक पहुंच गए तो करो न क्या आपने एक चीज feel किया कि sir जब बात की जा रही है एक साल की और compound interest में interest half year ली मिलेगा तो interest दो बार मिलेगा तो दो बार वाला formula इस्तेमाल किया जा सकता है यानि कि ये वाला लेकिन दो बार जब मिलता है सालाना 10% दो बार 5-5% के इसाब से मिलते है तो बस एक चीज make sure करना कि जो difference आ रहा है 180 वो यहां रख लेना लेकिन 100 by जो rate है उसको 10 मत डालना है यूँकि दो बार आपको 5-5 मिलने वाले 10-10 नहीं तो 5 जब मैं डालूँगा तो उसका square तो ये 20 का square 400 चार 18 into 4 हो जाएगा आपके पास 72 में 2 सुनिया इधर एक सुनिया इधर तो क्या आपके पास 72,000 option में है बिल्कुल सही बोरा था ना हाथ नहीं छोड़ूँगा तुरंद कर सकते हो बस इस rate का half करके half yearly में भी उस formula को डाल सकते हो सर थोड़ा और complex के और बढ़ा जाए मैंने का मैं हूँ जो difference आ रहा है compound interest और simple interest एक certain sum में 2 साल 20% per annum के हिसाब से वो 200 रुपे का है सर यहाँ पे जब पहला line मेरा खतम हुआ क्या उसने half yearly के बारे में कुछ जिकर किया और जब उसने जिकर ही नहीं किया तो 2 साल में तो 2 बार ही interest calculate होगा और सर अगर 2 बार interest calculate होगा तो मुझे पता है कि principal निकालने के लिए मैं इस formula का इस्तेमाल कर सकता हूँ सर जब मैं इस formula का इस्तेमाल करने गया तो जो 2 साल का difference है वो मुझे दिख गया 200 है 100 भाई जो rate of interest तर दिया है वो 20 है क्योंकि इसको रादा नहीं क्योंकि है तो half yearly नहीं न यह पूरा पर annum ही है और compounded annually ही चल ले कुछ बोला नहीं गया तो इसका square जब मैंने कर दिया तो सर यह 5 का square 25 इंटू 2 50 में 2 सुनिया 5000 का मेरा principle है मैंने का इतना जल्दी निकाल तो लिए आगे if the interest is compounded half yearly अगर वो interest compounded half yearly होता तो जो difference compounded or simple interest में एक साल के बाद आता वो बताओ सर अगर compound interest में compounded half yearly होगा तो एक साल में interest दो बार calculate होगा और सर अगर दो बार calculate होगा तो difference is equal to P P R by 100 का whole square का formula तो इस्तमाल हो ही सकता है मैंने का हाँ हो सकता है बिलकुल हो सकता है लेकिन सर जो difference मुझे निकालने के लिए दिया गया है half yearly में दो बार calculate होगा इसलिए मैंने ये formula लगा है वो principle कितना है same ही sum की बात की जा रही है अगर same ही sum की बात की जा रही है तो इसलिए तो उसने मुझे इतना hint दिया था कि आपका जो principle वो 5000 निकल के आए काफी complex सवाल था लेकिन कैसे बड़ी खुपसर तरीके से हम इसको कर रहे है और rate कितना है सर rate हमारा by default 20% का था मैंने का डाल दो ना साथ छोड़ा कितने complex सवाल आपको करवा रहा हूँ जो 20% पर annum है ना सर जब वो एक साल के लिए half yearly में दो बार calculate होगा तो वो 20-20 नहीं बलकि 10-10 का मिलेगा तो 10 by 100 का square जब मैं करूंगा तो 1-0 कटा 1 by 10 का जब square होगा तो 2-0 कट जाएंगे इसमें से तो final answer आपको अगर कितना मिलेगा कोई पूछे तो आप क्या कहो गया option number A50 देखा कितने complex चीज को हमने कितने सरल तरीके से सवाल करना सीख लिया बस इसी एक formula से कितने varieties के question बन सकते हैं आपने देखा ये clerical mains में भी आ सकता है ऐसे type के सवाल तो मैं आपको low level questions करवा के आपको मज़े नहीं देना चाहता है मैं आपको कुछ और करवाने चाहता हूँ एक सवाल आपके सामने है मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग बेफपूफ है सर ऐसा क्यों सर डिफरेंस निकालना है 4% 3 साल 608 सर मौसम बिगड़ चुका है साल कितने आ चुक है 3 मैंने बार बार चीक चीक के लिखा था कि अगर interest दो बार calculate होगा तो वो formula यहाँ पे 3 साल compounded कुछ हाफियले नहीं दिया गया मतलब यहाँ पे interest 3 बार calculate होगा अगर interest 3 बार calculate होता है तो उस case में जो principal होता है क्योंकि उसने principal पूछा तो मैं direct इसको ले रहा हूँ वो difference 100 का r cube r square 300 प्लस r होता है सर इस formula से direct answer आएगा बिलकुल आएगा सर कैसे जरा हमें बता एक तो तुम अपना basic को अपने मैंने basic बताया था दो वाले का इसका भी basic कैसे 4% में 3 साल जब आप compound लगाओगे कितना गंदा आएगा क्योंकि दूसरे बार ही आपको 8.16 मिल चुका होगा उसके उपर जब आप और चार चड़ाओगे हालत खरा तो उस type पे जगा पे आपको 3 साल के लिए तो formula रठना ही पड़ेगा जब मैंने रठा तो मुझे क्या मिला सर difference हमें already दे रखा है 608 रुपे का और आपने कहा 100 का cube कर दो तो मैंने 100 इंटो 100 इंटो 100 लिख लिए बेफकुफों के तरह ऐसे सारे 0 एक साथ मतलिक देना काटने में इसमें easy रहता है अगर मैं r square की बात करूँ तो rate चल ला है 4 4 का square 16 और 300 प्लस जब मैं r की बात कर रहा है तो 304 क्या आपने सवाल को सुरू करने से पहले खतम कर दिया 304 दो बार जा रहा है दो यहाँ पे 8 बार जा रहा है 4 में काटोगे 2 बार 4 में काटोगे 25 बार 2 में काटोगे यह 50 बार 25 इंटो 5 125 होता है 1 सुन्य एक सुन्य एक सुन्य तीन सुन्य अगर मैं कहूं तो 1,25,000 option number A सवाल का सयुत्तर आ रहा है मतलब आपको करना कुछ भी नहीं था principle is equal to difference 100 का cube R square 300 प्लस R लगाना है नहीं तो basic जो 2 साल के लिए मैंने सिखा है उसी इसाब से आपको 3 साल लगाना है सर हाथ मत छोड़ो न मैंने कहा इतना जल्दी में कभी नहीं छोड़ता है और भी complex चीज़ों के और लेके जा रहा हूँ सर कैसे आपको जो difference simple और compound interest के बीच में है 3 साल के लिए 10% पर आनम के इसाब से वो 15.50 है आगे और प्लीज मत जाना सर प्लीज मत जाना भूल जाओ के आगे कुछ सवाल है अगर सच में आपको starting case में कोई quarterly, half yearly की बात की नहीं गई तो वो मैं annually समझोगा annually में जब 3 साल की बात की जारी है तो 3 बार interest calculate किया होगा तो वो ही formula लगा सकते हैं जहां पर principle कैसे निकाला जाता है कि जो difference है उसको multiply करेंगे 100 के cube से और नीचे रखेंगे जो rate है उसका square और bracket में रखेंगे 300 प्लस जो rate चल रहा है सर अगर मैं difference की बात करूँ तो जो normal case में difference हमा रहा था वो 15.5 का था मैं डर नहीं रहा हूँ सर मैं आपके साथ चल रहा हूँ मैंने का चलो काफी खुपसरत तरीके से आपको answer मिलेगा rate कितना था आपका 10% का था तो 10 का square 100 और ये हो गया 310 क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ इसको इसके साथ हटाया जा सकता है इस point के बार एक digit को 10 को लेके absorb किया जा सकता है 155 का double ये कहा जा सकता है 2 का 5 गुना कहा जा सकता है 5 इंटू 100 500 कहा जा सकता है ये क्या है ये वही sum है जिस sum को सच में आपने 3 साल के रिए simple compounded 10% के इसाथ से invest किया था और difference 15.5 का आया था अब सवाल को पढ़ते है उसने कहा मुझे compound interest बताओ जो की same sum पे मिलेगा 1 and half years के लिए और वो भी rate of interest जब 40% compounded half yearly का होगा question बाटी बदल दिया गया आपको आपका sum मिल चुका है हाँ sir अब देड साल में आपको compound interest चाहिए वो भी 40% rate भी उसने change कर दिया सिर्फ पुराना principal लेकिया आने आपको और compounded half yearly क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हो अगर आपका 40% का rate annum पे देने की promise की गई है तो half yearly आपको कितना मिलेगा sir 20% 20% होता कितना है sir 20% होता है 1 by 5 और देड साल के अगर मैं बात करो half yearly चलेगा हर 6 महिने में एक बार तो देड साल में कितने बार interest calculate किया जाएगा sir वो total 3 बार interest calculate किया जाएगा अगर एक में 5 का interest 3 बार मिलेगा तो क्या आपको scenario कुछ इस तरह दिख रहा है 5 में 1 मिलके 6 5 में 1 मिलके 6 5 में 1 मिलके 6 यानि कि 125 से मेरा सफर 216 का ते किया गया है जब यही सफर ते किया गया है तो आपको interest निकालना है तो इसी दोरान मुझे जो interest मिला है वो कितने का है sir 9 अगर मैं 1 add कर दूं तो 26 और 26 में अगर मैं 91 तो 91 parts का interest है वो 91 parts का interest में निकाल कैसा सकता हो sir जो 125 part का principle नहीं है वो हमें दिया गया है मैंने का कितना sir हमने 500 रुपे इंवेस्ट किया रहा वो तो हमने पहले ही फंडे से निकाल लिया था तो एक part कितने का चलना चार का तो 91 parts का interest है वो कितना हो जाएगा 364 अगर यही option में है तो heads up की बड़ गजब जब जबरदस चल लेगी है हम सब की तैयारी में बढ़िया तैयारी करवा रहा हूँ आप बढ़िया तैयारी कर रहे हो एक खुबसूरत सा प्यार हम लोगों के बीच में connection बन चुका है और उमीद करता हूँ उस connection को आगे लेके इस सवाल का उत्तरहन देंगे यह एक बहुत ही important सवाल है काफी बार पूछे जाने वाले सवालों में से एक एक person है जो कि lent out करता है एक certain sum को वो भी simple interest और same sum को उसने compound और एक चीज मैं आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आपको previous सवाल में कभी देड़ साल के लिए half yearly में SI और CI के difference के उपर भी question दिया गया है तो वो हाँ पे देड़ साल में half yearly में interest तीन बार calculate किया जाएगा और अगर तीन बार calculate किया जाएगा तो वो जो आपका formula है उसी से ये question बन जाएगा agree करोगे सभी लोग एक बर इसको comment करके मुझे बताएंगे क्योंकि उसके उपर मैंने question नहीं रखा लेकिन मैंने two years में two times में काफी चीज़ें clear किया है half yearly वाले में तो अगर कभी जिंदगी में आपको देड़ साल में half yearly लगा के simple compound के difference मांग रहा है तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि वहाँ पे तो तीन बार ही लगेगा और तीन बार के लिए सर ने यह formula बता है तो बस एक चीज़ का आपको ध्यार लखना है जो rate वो दिया होगा उसको खूद लेके कूद मत जाना है वो पूरा एनम का दिया होगा और अगर हाफ लेके ही आपको चलना ही यही मैं आपको सज़ेस्ट करना चाहता हूँ सला देना चाहता हूँ उमीद करता हूँ वो clear है अब इस question को कैसे आएंगे इस question का approach बड़ा simple है मैंने already सब कुछ complete कर रखा है बस common sense लगा और answer निकालो एक person ने lent out किया एक certain sum simple interest में और जो same sum है compound interest में at a certain rate of interest पर आनम उसने notice किया कि जो ratio निकल के आता है difference का किसका किसका simple interest और compound interest जो 3 साल में और 2 साल में काफी खुबसरा सवाल है पढ़ना इसको यह जो क्या क्या है वो दिखो difference जो simple interest और compound interest में 3 साल में बनता है और difference जो simple interest और compound interest के बीच 2 साल में बनता है उन्हीं का जो ratio है वो 25 is to 8 का है मतलब difference between SI इसको लिखना बहुत ज़रूरी and CI in पहले दिया है 3 years और difference between SI and CI in 2 years इन्हीं के बीच का जो ratio है वो ratio आपके पास कितना है वो ratio आपके पास 25 अनुपात 8 का है क्या यहां तक बात साफ है तो आपको बताना है कि वो rate of interest कितना है काफी कुपसुरत सवाल लेकिन आप डर होगे नहीं क्यूंकि आपको बता है कि अगर certain sum यानि कि same sum at a certain rate of interest यानि कि same rate में अगर आप लगाते हो तो simple compound में जो difference 3 साल में बनेगा वो difference कैसा निकलेंगा सर वो difference का formula होगा p r square 300 plus r बटे में 100 का क्यूब सर यह कहां से लाए अरे भाई लोग पी is equal to इतना है तो difference जब में निकालूंगा यह चीज इधर आके multiply हो जाएगा p r square 300 plus r बटे में 100 क्यूब पी r square 300 plus r बटे में 100 क्यूब सर रट ली हो क्या talent है बढ़ा पढ़ा के आदत है divided by सर दो साल का difference जो आता है वो क्या होता है मैंने का p r by 100 का whole square और इनके बीच का ratio कितना है सर इनके बीच का ratio 25 का है अगर मैं आपको direct कहूं ने हम तो इतना लिख चुके हैं तो direct और क्यों अगर मैं कहूं कि p p के साथ cancel होगा तो आप मुझे क्या कहोगा सर कहेंगे बढ़िया है अगर आप इस bracket को खोलोगे तो आपको क्या मिलेगा मैं इसको bracket खोल के एक बार दिखाना चाहता हूं क्यूं क्यूंकि मैं cutting कर सकता हूं तो इसको r square 100 का square लिखा जा सकता है हां सर इससे क्या हुआ इसका r square क्यूंकि ये बड़ा सा denominator का numerator है न और 100 का cube जब मैं काटूंगा तो ये 100 के square से कटेगा और 100 आपके पास रह जाएगा क्या आप सभी को LHS में खाली 300 प्लस r बटे में 100 ही दिखा हां क्या यही आपका चौथा वाला फॉर्मुला था हां सर पहला फॉर्मुला क्या था दो साल के लिए SI और CI के बीच का रेशियो 200 बटे 200 प्लस r था दो साल के लिए जो principle और simple interest और compound interest के बीच का difference का फॉर्मुला था व वो था P r square 100 प्लस 300 प्लस r divided by आपका 100 का क्यों जो की यही है और लास्ट चीज कि अगर आपको रेशियो चाहिए simple compound interest के बीच के 3 साल difference और simple interest compound interest के 2 साल difference का तो वो रेशियो हमेशा 300 प्लस r बाइट 100 का रहेगा और यही अगर आपके पास सच में 25 अनुपात 8 का दिया है तो चालू करो इसको solve करना कैसे करेंगे चार में काटेंगे दो चार में काटेंगे तो यह बनेगा 25 तो यह 25 का square जाएगा 625 और यह हो जाएगा 600 600 प्लस r is equal to 625 सौरी 2 r क्योंकि 2 into 300 600 2 into r इतना और 25 25 625 तो 2 r बराबर 625 माइनस 600 जब आप करोगे तो आपको मिलेगा 25 और r मिले आपको 25 बटे दो यानि कि साड़े 12 आप में से जितने लोगों ने पहले solve करके answer दिया है hats off किवडवगाज और जवर्दस चल लिए आपकी तैयारी इसी तरीके से जब आपको कोई भी सवाल यही मिलेगा कि जो difference है compound interest simple interest का 3 साल और 2 साल का 237 ratio तो rate of interest कितना है तो उसको कहना कि सर अगर हमें पता है कि 2 साल के लिए 3 साल के लिए हम difference वाला और 2 साल के लिए difference वाले के formula को पूरा derive करेंगे तो ultimate conclusion हम एक ही जगा पर पहुंचेंगे वो क्या है कि सर जो difference आएगा वो 300 plus r बटे में 100 का रहेगा और यही ratio हमारे पास कितना है यहाँ पे 23 upon 7 का है cross multiply किये तो यह 2100 plus 7 r is equal to 2300 7 r is equal to 200 और r is equal to 200 by 7 क्या यह 100 by 7 का दुगना है 100 by 7 14.28% होता है उसका डबा यह value आएगा 28.56% तो जितने लोगों ने option number D को अपना answer mark है अभी तक हमने जितने भी सवाल किये वो सब क्या है वो सारे के सारे आपके direct questions based on simple interest compound interest and I have explained why these are called direct questions because in all the previous conditions the sum and the rate of interest was fixed simple में जो sum था compound में वही sum था simple में जो rate था compound में वही rate था बस साल अंतर करके सवाल बन रहे थे लेकिन अभी हम indirect सवाल independent सवाल जाएंगे जहां पर simple compound के बीच का कोई relation कुछ भी नहीं होगा सवाल नमबर एक आप सभी के सामने है मैं एक मिनिट कुर्सी में बैठ जाता हूँ फिर चलेंगे आगे करें स्टार्ट सर एक मिनिट नहीं हूँ आप रेष्टी नहीं लेते क्या करूँ रुकना नहीं है भाग दोड भरी जिंदेगी है ठकना मना है रुकना मना है यार रिवाइटल खालो एक कोटक महिंद्रा बैंक है जहांपे 100% increase हो जाता है एक amount 8 साल में वो भी simple interest में मुझे compound interest बताओ अगर हम 8000 को 2 साल के लिए उसी rate of interest में रखें तो normal पूरे zero level question से मैंने स्टार्ट किया सर मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ मैंने कहां बताओ सर अगर सच में simple interest 100% से बढ़ जाता है आपका 8 साल में मतलब हमने अगर principle 100% दिया होगा मैंने कहां तो वो चीज 100% बढ़के आपका 200% का amount बन गया होगा मैंने कहां और इसी बीच में जो 100% बढ़ा है वो simple interest के वज़े से बढ़ा होगा मैं कहां और simple interest हर साल same same percentage से बढ़ता है तो 100% बढ़ने के लिए अगर 8 साल लेता है यह मैंने complete किया simple interest में वो जाके देखना तो आपका क्यूंकि अभी से जो question आएंगे वो थोड़ा simple interest का logic मांगेंगे तो मैं जितना हो से कि आपको deliver करने के कोशिस कर दा हूँ 100% का interest बात करने के लिए 8 साल तो सालाना कितना rate चल रहा है सर सालाना 12.5% का rate चल रहा है अगर उसी 12.5% के rate में मैं 2 साल के लिए 8,000 रुपे इंवेस्ट करूँ तो मुझे compound interest कितने का मिलेगा क्या आप सभी को पता है कि 12.5% का interest 1 by 8 कहलाता है हाँ सर 8 दोगे तो 1 interest के साथ 9 मिलेगा 8 दोगे तो 1 interest के साथ 9 मिलेगा तो 2 साल के बाद 64 दोगे तो आपको 81 से मिलेगा तो जो interest है वो आपको 17 parts का मिलेगा मैंने का चीक है सर जो पैसा मैंने जमा किया है bank में जो हम 64 part अजीम कर रहा है वो सवाल का 8,000 है भाई साब तो speed बढ़ा सकते हो सब पढ़ा गया है तो एक पाट कितने का चल रहा है सर 16 में काटा 4 बार 16 में काटा 500 एक पाट 125 का चल रहा है अगर 17 into 125 कर दो तो 125 को 500 बटे 4 कर दो 500 कर दोगे तो 8,500 बटे 4 जो आएगा वही आपका answer है सर इसको काटा मैंने 21 बार और यह गया आपके पास 100 यह 21 मेरे ख्याल से तो 21 पच्चिस option number D इस सवाल का सही उत्तर है थोड़ा calculator लगा के चेक कर देना comment box पर answer कर देना अगर कोई गलतिया हो ताकि मैं उस comment को pin कर सकूँ और बाकियों के गलतियों को परदा फास कर सकूँ नहीं बच्चे बोलते हैं सर वो option में नहीं था आपका calculation mistake हो गया सर मैंने का sorry यार इतने concept पड़ा है वो उसका कोई नहीं छोड़े मोटे calculation mistake हो गया उससे आपको problem है calculation तो calculator भी कर सकता है लेगिन arithmetic word problem solve कर सकता है वाह क्या scene था बढ़िया था नहीं calculation तो calculator भी कर सकता है लेगिन arithmetic word problems कर सकता है क्या आप नहीं तो वो अपना काम करने कर रहा है मुझे अपना काम करना है एक sum है जो कि रूपी इस 20,000 का वो बन जाता है 32,000 वो भी 12 साल में जब उसको हम simple interest में invest करते हैं आगे मत जाओ सर क्यों इससे पहले rate निकालो सर कैसे मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर आपने 20,000 रुपे जमा किये और वो 20,000 रुपे अगर 32,000 रुपे बन गए तो इसी दौरन आपको 12,000 का interest मिला कितने साल लग गए इसको interest को प्राप्त करने के लिए सर 12 साल तो क्या आपको हर साल 1000 का interest मिल रहा है हर साल का 1000 simple interest में इसी एक principle के उपर मिल रहा होगा तो rate कैसे जानेंगे सुचो हर साल 1000 रुपे मिल रहा है जिस 20,000 के उपर मिल रहा है उसका जितना percent है मेरा rate उतना होगा मैंने का 1,2,1,2,1,2,1,2 10 बटा दो 5% का rate चल रहा है सवाल को पढ़ते ही उसका approach आपके दिमाग में आ जाना चाहिए अगर same sum को हमने invest किया scheme compound interest में जहां पे same yearly rate of interest चल रहा है यानि कि 5% और वो भी compounding interest is done yearly लिखने ही जरूत नहीं थी यरली चल रहा है तो आपको बता रहा है जो amount आपका 2 साल मतलब ये भी एक easy level का सवाल है तो amount 2 साल के बाद कितना होगा same sum यानि कि हम अभी बात कर रहे है 20,000 की उसको अगर हम 5% के इसाब से 2 साल के लिए चलाएं तो आप सभी को पता होना चाहिए कि 5% का मतलब एक बटा 20 होता है यानि कि अगर आप 20 दोगे तो आपको 21 20 दोगे तो आपको 21 इस हिसाब से अगर आप 400 दोगे तो आपको 441 का amount मिलेगा जो आपने 400 जमा किया है वो कितना है सर जो 400 आपने जमा किया है वो 20,000 है एक पाट कितने का चलना है सर 50 का तो जो उसने कहा कि what will be the amount वो तो आपका 441 पाट है तो इसका 50 गुना करना एक तो यह सुन्य कर दिया 400 का 5 गुना 2000 और यह आपके पास 200 और यह 5 2200 और यह 5 में एक सुन्य option number B सवाल का सहीवत तरह कुछ है सेंस इस सवाल में आपको मजा भी नहीं आ रहा होगा यह आप सवाल बस मैं basic करवा रहा हूँ कि simple compound के link जब same principle और same rate नहीं होते तो उसका zero level basic यहीं से start होता है लेकिन जाएगा तो घातक दूर बहुत जाएगा जैसे कि एक और सवाल आपके सामने यह भी आसान है ट्राइ जो amount receive किया जाता है जब 1600 रुपे invest किये जाते हैं आर परसेंट पर आनम के compound interest में compounded annually वो भी 2 साल के लिए वो 3600 है अगर मुझे simple interest बताना है जो 2200 रुपे पे R-20% के हिसाब से 8 साल में मिलेगा तो सर अगर मैं R निकाल दूँ तो काम खतर और R मुझे कैसे मिलेगा पहले compound interest का उस चूटे से टुकडे को solve करके क्या आपको पता है कि आपने जब 1600 रुपे जमा किये 2 साल के लिए तो वो 3600 बन गया मतलब अगर मैं कहूं कि after 2 years मैंने अगर 1600 रखा था तो वो आपका 3600 बन गया मतलब इनके बीच का ratio कितने का है 0000 काट किया 4 से कट किया 4 बार 4 से कट किया 9 बार अगर 2 साल के बाद ये चीज हो रहा है तो first year कहीं से कहीं और second year कहीं से कहीं जाके ये ratio वहां तक पहुंचा होगा एक number जिसको दो बार multiply करने पे 4 एक number जिसको दो बार multiply करने पे 9 क्या यहीं से मुझे पता चलना है कि मेरा पैसा 2 से 3 होने का जो relation रख रहा है तो एक का interest 2 के उपर ला रहा है मतलब जो regular rate of interest है वो 50% का है और वही जो है वही को R लिया था question में R पर आना अगर R हमारे पास 50% आ चुका है तो question उसने क्या कहा मुझे बताओ simple interest जो हमने 200 रुपे पे accumulate किया होगा R minus 20 R 50 होने के साथ 50 minus 20 यह 30% की बात की जारी है 30% में 8 साल में जो interest मिला होगा क्या आप लोग मेरे साथ हो 30% अगर मैं rate of interest में simple में 8 साल रखूंगा तो मुझे interest 240% का मिलेगा हाँ सर बिल्कुर तो 240% का जो interest बनेगा 2200 रुपे के उपर वो कितना है वही निकाल दू तो काम खतम तो हाँ सर काम खतम तो 2200 का 240% निकालने के लिए में गया percentage के साथ मैंने 1010 काटा तो बस 10 तो यह आएगा बस 22 into 24 करने के देरी वेदिक मैंस में मैंने पढ़ाया है कि consecutive even number का product उनके बीच वाले number के square से एक कम होता है 22 और 24 के बीच में कौन रहता है 23 उसका square 529 से एक कम तो यह हो जाएगा 528 और उसमें एक 0 और इसी के साथ बन जाएगा option number B इस सवाल का सही उत्तर कितने असान सवाल है नहीं solve करने के बाद पता चलना है एक और सवाल चलते हैं लेखते हैं मजा आता है हाँ अब कुछ मजा आएगा सरीए क्या है मैं बताता हूँ राहुल ने invest किया rupees 2000 scheme A में जो कि offer करता है simple interest और वो भी 12% पर आनम के हिसाब से उसने also invest किया 6000 रुपे जो कि scheme B में है जो offer करता है आपको interest on the condition जो interest है वो double होता जाएगा हर साल के बाद डरा रहा है यार डरा रहा है scheme A और scheme B में अब देखो अगर मेरा variable rate of interest एक तो यहाँ पे 12 है एक तो यहाँ पे 10 है उपर से यह बहुरूपी है बहुरूपी मतलब यह 10% पहले साल के लिए और हर साल double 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 होता जाएगा तो rate के इतने changes के साथ मैं और formula नहीं लगा सकता भले ही उसने मुझे difference between interest पूछा what is the difference between the interest amount वो पूछ रहा है लेकिन अब में direct formula नहीं लगा पाऊंगा क्योंकि आपका principle के साथ principle भी change हो रहा है तो करना क्या है बड़ा simple सा funda पहले में राहुल के 2000 रुपे जो scheme A में 12% के हिसाब से लगे है तो 12% के हिसाब से दो साल में 24% का interest मिला होगा 2000 के उपर तो 2000 यह होता है न हमारा default हाँ वो thickness default है तो हमें पता चल गया कि राहुल ने जब 2000 रुपे इंवेस्ट किये 2000 रुपीज और वो भी 12% के हिसाब से जब उसने 2 साल के simple में invest किया होगा तो 2000 का 24% उसको interest मिला होगा percentage के साथ 2-0 कट कर दिया सर यह तो कब का निकल चुका है मैंने का कितना सर 480 सर निकालना तो problem दूसरा वाला हो रहा है मैंने का क्यों सर एक तो उसने 6000 रुपे जमा किये किम्बी में मैंने का हाँ अब उपर से यहाँ पर पहले साल 10% चलेगा और वो double होता जाएगा अरे double होता जाएगा क्या अरे double होगा एक ही बार सर यह क्यों क्योंकि जब 2 साल की बात आती है तो second year 20% का interest पास इतना है अगर आपको पहले साल 10% मिलना दूसरे साल 20% मिलना क्या दोनों percentage values खुबसूरत है 10, 20, 20, 30, 30, 40, 50 क्या लगाएंगे successive ratio वाला नहीं A, B वाला कैसे अगर मुझे पहले साल 10% का मिला होगा और अगले साल 20% का मिला होगा तो 10 के उपर 20 10 into 20 approach देख रहे हो methods जब जानते हो तो कितना खुबसूरत हो जाता है 30 और ये 2 32% का interest 32% का interest जब उसको 6000 के उपर मिला होगा तो 6000 का 32% कितना है percentage के साथ 2-0 काटे 32 into 6 कितना होता है 180, 192 और उसमें एक शुन्य ये interest है और अगर आपको इन दोनों interest के बीच का difference चाहिए तो कितना हो जाएगा सर, 1920 और 480 के बीच का ग्या 80 में 40 जोडते ही 520, 500 में 14 जोडते ही इतना, तो 1440 आप यहां से AB method का ना रास्ता लेके आप इसको successive में भी कर सकते थे कि 10% का interest मिलना मतलब 10 से 11 20% का interest मिलना 5 से 6 यानि कि 50 से अपने सफर को 66 तक टे करवाना या फिर 25 के 50 ही ले लो, अच्छा है, क्यों? क्योंकि 50 जो आपने दिया था, वो 6000 था मैं रेक हो, याद है तो एक पार्ट कितना है? 120, तो यह जो interest आएगा इसका 120 गुरा, एक सुन्या तो आएगा यह हो जाएगा 660 और उसमें 132 यानि कि 792 तो यह अगर इतना है यह है, बीच पे ला 16 पार्ट निकाल देता अच्छा होता, कोई नहीं, तो difference कितने का है? तो तुमने कहा, 1920 का तो यह 1920 ऐसा नहीं कि आप सिर्फ A, B से ही निकाल सकते हो आप रेशयो भी डाल सकते हो, 3 डाल सकते हो, जो डालना है आप डालो बट, questions को complete करो अगले सवाल हमारे पास है, दुरंत करेंगे सबी लोग एक बार इसको try अभी तक हम simple interest, compound interest के basic basic question जो आपको must know question से mislearnia सो जा रहे है, उसके बाद high level भी जाएंगे भाई लोग question के selection देख रहे हो, question बदल repeat नहीं हो रहे है सब format, सब category अलग और वो भी एक proper chronology में है इतना क्यों बोला पता है like कर दो compound interest और रोने certain sum for 2 years at a certain rate of interest is Rs. 86.4 जो compound interest है, एक certain sum पे 2 साल के लिए एक certain rate of interest में, वो 86.4 नहीं है इस Rs. 86.4 more than that by simple interest on the same sum at same rate of interest for 2 years अगर एक ही पैसों को, मैं एक ही rate of interest में 2 साल में simple में लगा दूँ और compound में लगा दूँ तो जो compound interest निकल के आएगा, वो simple से 86.4 रोपीज ज्यादा आएगा, मतलब difference दिया है ना rate है, ना principle है तो भाई साब अगर इसमें से कोई एक होता, तो में निकाल देता counterpart P देता, R निकाल देता, R देता, P निकाल देता नहीं दिया तो नहीं दिया, मतलब question गुमा रहा है अगर जो simple interest है same sum के लिए and at half the previous rate of interest for 5 years is 1800, then find the sum sum तो बाद में बात है पहले तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ हाँ सर पूछो अगर जो simple interest आपको मिल रहा है same sum पे same sum मतलब जिस sum के बारे में चल्चा चल लई है at half the previous rate of interest for 5 years is इतना आपको 5 साल के लिए जो interest दिख रहा है question में क्या वो 1800 रुपे है हाँ half में मिला है जानते हो जब आप rate को half कर देते हो तो आपका जो interest वो भी half मिलता है 5% कर दूँ 10 रुपे के जगा 5 रुपे interest मिलेंगे तो जब मैं rate of interest को half कर देता हूँ तो मुझे जो interest मिलता है वो half हो जाता है तो अगर मैं अपना normal की बात करूँ तो जो normal interest मुझे 5 साल के लिए मिलता वो कितना होता सर इसका double मैंने का इसका double मतलब सर वो तो 3600 मिलता अब मैं एक चीज बस आपको conclude करना चाहता हूँ अगर 5 साल में आपको 3600 रुपे का interest मिलता तो हर साल आपको कितने का interest मिलता sir हर साल हमें 720 रुपे का interest मिलता बटे में 5 कर सकते हो अब देखो वहाँ पे आप लोगों के पास difference है वहाँ पे आप लोगों के पास simple interest और compound interest के बीच का difference है और यहाँ पे आप लोगों के पास 1 साल का simple interest है तो 2 साल का simple interest भी आप निकाल सकते हो वो अप्रोच ये है कि अगर आपको simple interest में एक साल में 720 रुपे मिलने चाहिए तो पहले साल भी आपको 720 रुपे मिलने चाहिए और दूसरे साल हम कैसे करें हमें सम से मतलब है न हम दो साल का वो ले ले 200 by 200 plus R वो भी लगेगा वो भी यहाँ पे लग सकता है basic भी लग सकता है difference वाला formula भी लग सकता है भाई साब सब लग जाएंगे तो ज़्यादा tension है कि कौन सा करूँ जो मुझे अच्छा लगेगा मैं वही करूँ start तो कर दिया इसी से तो यही कर रहा हो सर क्या अगर मुझे पहले साल 720 का interest मिला होगा हाँ इसमें कुछ नया सीखने के लिए भी मिलेगा तो simple interest दूसरे साल का भी generally 720 का मिलना चाहिए अगर मेरा normal rate of interest चल रहा हो अगर पहले साल 720 तो पहले साल compound interest को भी 720 होना चाहिए मत बोलना कि सर और भी method है अरे मुझे पता है सारे method में हो सकते है तो लेकिन जब मैं देख रहा हूँ कि मेरा जो compound interest है दो साल का वो 86.4 रुपीज ज्यादा है तो क्या आपके दिमाग में हिट हुआ क्या सर ये दो साल का पूरा compound interest इस दो साल के simple interest से 86.4 ज्यादा होना चाहिए अब ये इसके साथ बराबर है तो ये ही वाला हिस्सा जितना होना चाहिए उससे 86.4 ज्यादा है इसलिए बात ये चल लिए क्या आपको ये निकालना है क्यों सर क्योंकि आपको अगर पता है कि ये वाला हिस्सा इससे 86.4 ज्यादा होने वाला है तो मैं यहीं से आर निकाल सकता हूँ कैसे कि सर जो 86.4 का interest मिल रहा है successive next year में extra वो उसके preceding year के interest 720 के उपर ही आया होगा तो जब मैंने percentage निकाला तो यह point के साथ एक 0 72 में मैंने एक बार काटा 72 फिर 144 यानि कि यह हो गया 2 तो rate of interest चलना है 12 नहीं तो आप बेवकुफों के तरह पूरा कर सकते हो सर पूरा क्या कि सर मैंने का हाँ दो साल का total जो interest है वो 1440 है यहाँ पे 1440 तो यहाँ पे साथ कितना होगा सर उससे 86.4 ज्यादा पूरा number लिखते हैं उसमें से 720 निकालते और यह वाला value निकालते हैं फिर जब आप difference निकालते हैं तो ही आपको वही 86.4 ही मिलता और अगर मैं कह रहा हूँ कि आपको इसी की तलास है तो इतना पापड क्यू बेलना आपको direct पता होना चाहिए कि यह total चीज़ अगर इस total से 86.4 ज्यादा है और यह दोनों बराबर हो चुके हैं तो यही जो फूरा ज्यादा होने का responsibility इसी के पास होना चाहिए कि मैं 720 से 86.4 ज्यादा रहूँगा तभी इस condition को satisfy करूँगा rate 12 आ चुका है हाँ sir rate 12 आ चुका है अगर rate 12 के हिसाब से आपको हर साल 720 रुपे का interest मिल रहा है वो हमने देखा तो 12% का principle का 720 रुपे है तो 1% principle का 60 रुपे है और पूरा principle 100% जो है वो 100 इंटो 60 6000 का बन जाएगा मतलब जितना आसान तो आपने सवाल को सोचा होगा उतना आसान नहीं है और जितना cutting भी हमें बीच में लगाता उतना cutting भी नहीं है तो mixed type का question था अच्छा level का question था उमीद कर रहे होंगे अगले सवाल पर चलेंगे देखते हैं क्या है question थोड़ा बदल चुका है अब दीरे दीरे थोड़ा लेवल बढ़ेगा फिर हम high level के पास जाएंगे दीरे दीरे अब थोड़ा लेवल बढ़ेगा फिर हम high level के questions करेंगे हमने बहुत high level कर रहे हैं अभी भी tension ना लेना अब है invested a certain amount at the rate of 20% per annum at compound interest and obtained rupees 704 as interest in 2 years अब है ने invest किया एक certain amount वो भी 20% per annum के हिसाब से compound interest में और उसको जो interest मिला वो 704 रुपे का मिला 2 साल में अगर same sum को invest किया जाए 8 plus R percent के simple interest में same time period के लिए तो आपका जो interest मिलेगा वो 800 रुपे का मिलेगा तो R का value बताओ काफी खुपसरत सवाल है काफी खुपसरत क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ जो आप भूल गए हो कि अगर सच में आपने 20% के इसाब से 2 साल compound में कभी लगाया होगा आपको याद है कि आपको 44% का interest मिलता है ओके सर गोच यू लेकिन यहाँ पर मैं आपको box approach बताओंगा वो box approach क्या है जो आपको paper में लगाना है एक line approach, single line approach, एक ही line में आपका answer कैसे आपको बता है कि आपको 20% के इसाब से 2 साल में compounded 44% interest मिलता है रटली हो और वो ही 44% आपका जो interest है वो 704 है तो 44% अगर 704 तो 1% कितना होगा सर 704 upon में 44% और जिस पूरे sum के उपर ये बात चर्चा चल लही है वो sum कितना होगा सर 100% यानि कि into का 100 क्या मैं आपसे पूच सकता हूँ कि इस step को आप directly लिख सकते हो हाँ सर मैंने का कैसे सर जो 704 का interest नहीं मिला मैंने का हाँ वो सर 20% के इसाब से 2 सल compound interest वही 44% है तो सर 1% बटे में इतना और जो principal है 100% वो इतना आप एक line में लिख सकते हो हाँ सर लिख तो लिए आगे सर क्या करना है सेम सा calculate मत करो इसी को अगर मैं 8 प्लस R परसेंट पर simple interest में सेम टाइम यानि कि 2 साल लगा दूँ तो आपको 800 रुपे का interest मिलेगा तो आर बताओ जो बंदा इस 8 प्लस R इसी लिए आपसे बेस सवाल नहीं होते आपको डरा दिया गया है कि इनको 8 प्लस R नहीं डरो मत regularly condition consider करो यह 8 प्लस R को मेरे लिए भूल जाओ ठीक है सर मान लेते हैं कि इसको X percent rate of interest में हम लोग invest कर रहे हैं logic पस approach देखते रहे ना ठीक है सर जब X percent rate of interest में तुम सेम टाइम दो साल के लिए invest करोगे तो आपको 2X percent का interest मिलेगा agree करोगे तो आपको इसी principle के उपर 2X percent का interest मिलेगा और इसी principle के उपर जब आपको 2X percent का interest मिलेगा वही 2X percent का interest आपका 800 है तो पूरे principle का 2X percent 800 है तो आहां से आप X निकाल सकते हो मैं तो निकाल सकता हूँ आपका पता नहीं सर कैसे percentage के साथ मैंने 2-0 काटा 2 में मैंने काट दिया इसको 22 कर दिया 11 में काटा 2, 11 में काटा 6 और ये 4, 2 में काटा तो ये बन गया आपके पास 32 और 32 से मैंने काटा तो दो बार 64 और 160 यानि कि ये हो जाएगा 5 तो X आ गया हमारे पास 25 क्या ये दिखा सर लेकिन अब क्या करूं हमें तो आर चाहिए था आपने तो फसा दिया हमें मैंने का रुको रे ये जो X 35 है ना पूर सवाल का कितना है ओके सर वो 8 प्लस आ रहे कैसा रैकेट खुला देख रहे हो हाँ हाँ मिरेकल मिरेकल 8 प्लस आर जिसको हमने X लिया था वही 25 निकल के आ गया तो आर कितना है 25 माइनस 8 यानि के 17 ओप्शन नमबर ए इस सवाल का सई उत्तर तो खतरनाक अप्रोच ही आपको बचा सकता है पेपर में और कोई चीज नहीं तो अप्रोच के उपर खासा ध् एक स्कीम में जहां पे आपके फ़र टू यर्स ओके विच ओफ़र सिंपल इंट्रेस्ट अड़ रेट ऑफ 18 पर संट पर एनम और शाम इन्वेश्टेट रुपेज एक्स प्लस पच्छिस सो इन अनाधर स्कीम फॉर सेम पिरिएड ऑफ टाइम ऑन कंपाउंड इंटेस्ट अच्छा बढ़िया सवाल है बढ़िया बढ़िया इसका भी एप्रोच बहुत मैटर करता है और यह पेपर में हर बार पूछा जाता है पीओ प्री का एक डाइरेक्ट सवाल है मतलब अभी तक मैंने कुछ नहीं लिखा था मतलब यह आएगा ही आएगा उस टाइप का 30% के compound interest पर और उसको जो total interest मिला वो इतना है एक लाइन लिख दो कैसे बस ध्यान से देखना approach एक्स रुपे के ऊपर 18 दुनि 36% का interest मिला होगा लेकिन 36 by 100 मत करना complex मत करना please okay sir और श्याम को x plus 2500 के ऊपर 30% के हिसाब से आपको 2 साल मिला होगा 30 का double 60 30 का square 969 या फिर आप direct करो ना 30 plus 30 30 into 3500 69 तो मिली जाएगा तो आपके श्याम को इस पूरे पैसों पर 69% का interest मिलने वाला है और इन दोनों को मिला के जो total interest मिलने वाला है वो कितना है वो है 6450 बात यही है बात ही है अब इसको solve करना कैसे वो ध्यान से दिखना जो लोग यहां पे बटे में 100 लगाते हैं वो जब आप 2500 का 69% निकालोगे तो percentage के साथ आप इन दो 0 को कट करके 25 into 69, 25 को 100 बटा चार यानि कि 6900 by 4 करके यह वाला calculation कर सकते हो 17 और यह आपके पास 25 और यह जो 17 25 है वो RHS में इस 6450 से जाके minus होगा क्योंकि पेपर आपका कोई चेक करने वाला नहीं है कि आपने कैसे solve के पू और यह हो गया 4725 अब मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूं हां सर अगर किसी चीज का 105% इतना है तो वो चीज कितना है सर वो चीज 4725 यह भी unnecessary step है आपके लिए लिख रहा हूं बटे में 105 into का 100 है 5 में काटोगे 20, 5 में काटोगे 21, 7 में काटोगे 3, 7 में काटोगे 6, 42, 52 25 का डबल हो जाएगा 450 और उसमें 0, 4500 अप्शन नमबर भी बस approach matter करता है नहीं तो डर जाओगे देखके इतना बड़ा क्या करूँं कैसे calculation करूँं तो approach क्या है इसको ऐसे percentage में रखना इसको ऐसे percentage में रखना दोनों के percentage को directly add कर सकते हो और 25 का percentage को निकाल के उधर से minus कर सकते और फिर solve करना कि X का 105% अगर इतना है तो X खुद कितना है बटे में 105 into solve लेके काफी खुबसरत सवाल काफी खुबसरत उत्तर शाम और रागव इन्वेस्ट के बहुत तूफानी सवाल है बहुत तूफानी सवाल है शाम और रागव इन्वेस्ट के P और P प्लस 2000 एक कंपनी में sorry in compound interest at the rate of 5% और 15% पर आनम के हिसाब से कितने साल के लिए दो साल के लिए अगर दोनों ने exchange कर दिया होता अपना यहां पर क्या कर रहा है यह compound के miscellaneous में रखता मज़ा आता ने यह यहां पर रहके गरबड होगे वह वहां पर compound के miscellaneous में रहता मज़ा आता चलो कोई नहीं यह पार्ट भी खतम होने को है last में है अच्छा है अगर दोनों ने अपना investment exchange कर दिया होता तो जो compound interest उन दोनों को मिलता पहले और जो compound interest अभी मिलता है दो साल के बाद two more years is rupees 4250 the sum of the compound interest received by both earlier and now after two more years is rupees 4250 find the amount invested by रागव कुछ गलत लिखा है क्या लैंग्वेज में शार्ब चलो एक बाद try मारते है कैसे करना है मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं श्याम रागव का नाम नहीं लिखूँगा मैं बस लिखूँगा कि इसने invest किया कितना P और इसने invest किया कितना P प्लस 2000 यहां तक बात साफ है हा सर यहां तक बात साफ है जब compound interest में invest किया जाता है 5% और 15% के लिए 2 साल के लिए तो उसको और इसको जो interest मिला होगा वो कितना कितना सर 5% के इसाफ से 5 का double 10, 5 का square परचेस 10.25% का interest इसके उपर मिला होगा agree करोगे थोड़ा अच्छे से लिखते हैं इसी का 10.25% का interest मिला होगा और इसका कितना percent interest मिला होगा 15% के इसाफ से जब चला होगा तो 15 का double 30 और 2.25 यानि कि 32.25 यह याद करो या फिर थोड़ा fast करो जो मर्जी है लेकिन उसने कहा कि अगर exchange कर दिये जाते उनके investment को मतलब इसका investment यहां आ जाता और इसका investment अगर यहां आ जाता तो आपका जो sum of compound interest रिसीव किया जाता है पहले और अभी दो साल के बाद वो आपका इतना बन जाता तो sir मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ क्या मैं इस investment को इधर और इस investment को इधर लेके आऊंगा मैंने का नहीं उल्टा मैं क्या करूंगा अप्रोच मैंटर करता ना अप्रोच काई खेले भाई साब जब तुम इसके investment को इधर लाते तो purpose क्या है परपोस यही है कि इसको अभी इस P के उपर 32.25 क्योंकि और दो साल के लिए 15% पर जब चड़ेगा तो उसका जो revised investment है इसी के उपर 32.25% मिलना लेकिन यह आपको कुछ benefit नहीं देगा लेकिन कहा benefit मिलेगा अगर मैं इसके यहाँ पर यह investment को change ना करके यह सोच के रखता कि P अभी भी यहीं है और P प्लस 2000 जो है वो अभी भी यहीं है ओके सर लेकिन नियम अनुसार P यहाँ पर 32.25% का interest मिलना चाहिए था तो यहाँ पर लगा दूँगा और P प्लस 2000 जब इधर आता तो उसमें 10.25% का interest मिलता तो पहले दो साल का जो interest था और अभी दो साल और के बाद उनको ऐसे add करूंगा यह question है type है important type तो क्या बनेगा सर P common चला आएगा और 32.25 का 10.25 के साथ addition हो जाएगा तो सर यह बन जाएगा हमारे पास 42.5% तो यह बन जाएगा आपके पास P common जाने के बाद P का 42.5% मैंने का ठीक है अब यहाँ पे सर यहाँ पे P plus 2,000 P plus 2,000 common तो उसका भी सर 32.25 और 10.25 के addition के बाद इसका भी 42.5% बन जाएगा किसका P plus 2,000 का P plus 2,000 का 42.5% बन जाएगा और यह जो इसका यह परसंड और यह इसका परसंड है इसको जगर मैं आड करूं तो 4250 सबसे पहला चीज मैं आपका क्लियर कर देना चाहता हूं वो क्या है कि सर परसंटेज का मतलब 200 परसंटेज का मतल तो एक और 0 आ जाएगा अब तो स्ट्रेट खतम हो चुका है कैसे 425 और 425 में जाएगा कितने बार तो 10,000 क्वेशन बना ही इसलिए था P plus P कितना होता है सर P plus P 2P होता है और 10,000 से जब 2,000 जाएगा तो 8,000 बचेगा तो 2 से जब कैंसल करोगे तो P का वैल्यू कितना अगर इतना करने के बाद आप 4,000 को मार्क कर रहे हो तो आपसे बड़ा बेव को इस दुनिया में नहीं है इतना एफर्ट से इतने खुप सुरत अप्रोच में को सॉल के और लाश में गलती कर बैठे रागव जो है वो दूसरा वाला बंदा दूसरा वाला बंदा P से 2,000 र बस यह मोटो में रखना कि amount interchange करके वो करवाना क्या चाता था वो इस P पे 32.25 प्रतिशत का interest लगवाना चाता था वो में यहीं लगा दूगा इस P प्लस 2,000 को उधर लेके उस पर 10.25 का interest लगवाना चाता था वो में यहीं लगा दूगा इस से common लेना आसान होगा और cutting एक बार like or share जरूर से कर दे और अगले सवाल के पास हम बढ़ेंगे यह हमारा इस category का last सवाल है इसके बाद मैं जाओंगा उधर थोड़ा एका setting करके आपके लिए next set of questions लेके आओंगा high level questions for simple interest and compound interest combined वाले और उसके बाद हमारा topic खतम होगा हम मान सकते हैं लग गए सभी सार 20% 24% के वज़े से ही इतना interest मिला है सर 1% है रुकोरे अगर वीर ने invest किया 2.5x 15% पर आनम के simple interest में 3 साल के लिए और आयूश ने invest किया 1.5x 10% पर आनम compound interest में 2 साल के लिए तो ratio interest जो दोनों के द्वारा मिलेगा आयूश और वीर का वो कितना होगा सबसे पहले मैं आपसे चीज कहना चाता हूँ आपको जो अयूश चाहिए और वीर चाहिए उनको लिखो क्या आपने देखा कि अयूश का investment में भी x है और वीर का investment में भी x है और इनहीं x के certain percentage ही आपको interest मिलेंगा अगर मुझे इनके बीच का ratio निकालना है तो percentage तो percentage के साथ कट होगे उल्टा x और मैं कैसे जाओंगा आयूश चो है वो कितना दे रहा है 1.5x लिखूंगा 1.5x 10% के compound interest में 2 साल मतलब उसको इसी के उपर 21% का interest मिलेगा वीर ने invest किया 2.5x और इसी के उपर उसने 15% के simple interest जब 3 साल के लिए लगा है तो 15 तिया इसके उपर उसको 45% का interest मिला होगा और जब मुझे ratio पूछा इसका और इसके interest के बीच का तो इसके ratio मिझे कितना मिल जाएगा sir x के साथ x कटना नजर आया percentage के साथ percentage कटना नजर आया point के बाद एक digit point के बाद एक digit वो भी नहीं चाहिए 5 में काटेंगे 3 बार 5 में काटेंगे 5 बार और कुछ है 3 में काटेंगे तो ये 7 बार 3 में काटेंगे तो ये 15 बार और कुछ है तीन में काटेंगे तो ये पांच बार ये बचा 7 और ये बचा आपके पास 25 तो जितने लोगों का रेशियो 7 अनुपाद 25 आया है फ़िटने लोगों का 25 अनुपाद 7 आया वो जोस में होस्ट खो बैटे पहले वीर फिर आयूस दिया था लेकिन पूछा आयूस और वीर था तो ध्यान से आप इस सवाल को कर सकते थे और जितने लोगों ने तो भाई साब उधर ही तबाही मचा दिया कि 44 परसेंट का वैल्यू 528 एक परसेंट का वैल्यू 12 प्रिंसिपल 1200 वो तो और तबाह हो गया कि भाई साब सवाल को पढ़ लेना एक बार की पूछा क्या है खास अब मैं जा रहा हूँ आपके लिए next set of questions high level questions for mains examination के लिए लेके आने वाला हूँ तो एक मिनिट का समय दीजे मैं देखता हूँ क्या कुछ सवाल हमारे पास है mains के उस set को आपके सामने display किया जाए ठीक है ready तो दोस्तों आ चुके हैं हम अपने सबसे last part पे इस topic का जो की है high level what problems for mains examination जब भी mains exam और high level लग जाता है तो आपके दिमाग में सिर्फ वो सारे सवाल घुमने लगते हैं कि ये सवाल solve करना असंभाव बिल्कुल कभी solve भी नहीं होगा मुझसे तो ना हो पाएगा कभी एक्स्ट्रा आपको requirement आ सकती है एक है logical thinking मतलब सब कुछ आपके सामने होगा लेकिन आप सोच ही नहीं पा रहे होगे जैसे कि सवाल नमर एक भी आपको देखने कुल मिल जाएगा कि कुछ नहीं होगा लेकिन सोच नहीं पाएंगे आप उतने दूर तक तो एक तो logical thinking demand करेगा कि क्या hidden hidden चीज़े हैं जिसको आपको grasp करना है और दूसरा जब बात आती है main examination की तो चीज़े थोड़े calculated थोड़े time consuming होते हैं तो उसके equation को solve करना थोड़ा समय लग सकता है तो उस पे थोड़ा समय दीजेगा ये नहीं कि उसमें कोई trick लगा दिया तो ऐसे बन गया 2 सेकंड में वैसा नहीं यहाँ पर थोड़ा आपको मेहनत करना होगा और steps भी थोड़े बारी की से लिखना होगा क्यूंकि एक एक silly mistakes पूरे खे पूरे आपके time को तबाह कर सकते है बरबाद कर सकते है जो आपने already उस question को solve करने में invest किया है तो जब आप ऐसे क सब्सक्राइब होगे इतना guarantee में लेता हूँ चलिए सवाल नंबर एक सही शुरू करते है यहाँ पर question और डिस्पले नहीं हो पा रहा क्यूंकि आप बड़े-बड़े questions आने लगे न तो मैं आपके समने से हट जा रहा हूँ आप pause करके एक बार question को पढ़ सकते हो उमीद करता हूँ आपने pause करके पढ़ लिया होगा अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ A lent rupees 25,000 to B A ने B को 25,000 रुपे दिये for 10 years at a 30% rate of annual compound interest but due to some problem B was unable to return the amount in time so he promised A to return the amount in few more years मतलब क्या हुआ A ने 25 रुपे B को दिये 30 साल के अंदर तुझे चुकाने है 30% का साल आना तेरा compound interest चलेगा but वो जो T years में वो चुका नहीं पाया क्योंकि उसका कुछ problem था तो वो आपको B जो है वो A को बोला कि नहीं भाई अभी नहीं दे पा रहा हूँ लेकिन मैं कुछ और साल मुझे दे मैं आपको आपका पैसा पूरा का पूरा इंटरेस्ट सहित चुका दूंगा but A applied 20% annual compound rate of interest for the extended time हम लोग हमेशा negative पे से मिस्ट्रिक होते हैं हम लोग यहाँ पर 20% कोई additional कर दिया होगा मतलब 30% के जागा 20 बढ़ा के 50 कोई 30 का 20% 6 बढ़ा के जिये जबकि आपको बढ़ाने का कोई सब्द ही नहीं इस्तमाल किया गए more increase ऐसा कुछ वाड है उसने clearly 20% का annual rate of compound interest charge किया इस extended time के लिए मतलब उसको दया आया वो अच्छा इंसा नहीं कि भाई साब लेट कर दिया पैसा और ब्यास बढ़ा दूंगा ना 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 समय नहीं है कुछ मतलब problem है शादी वगेरा का scene होगा या कुछ होगा थोड़ा उस पर उपर महरबानी किया जाए 30% ना दे के 20% से चला लेते हैं यार काम दोस्त है और क्या करें now B has to pay rupees इतना more to A अब B को A को इतने ज्यादा देने पड़ते हैं after T plus 2 years then after how many years we return the money after T plus 2 years का आपने कुछ मतलब निकाला हा सर चुकाने थे आपको T साल में लेकिन आपने चुकाया पूरा पैसा T plus 2 साल के बाद मतलब 2 साल एक्स्ट्रा आपने जो लिया उसके चलते ही आपको ये एक्स्ट्रा देना पड़ा ब्याज तो ये जो ब्याज आपने दिया होगा वो किस rate से दिया होगा वो 20% के rate से दिया होगा मैं आपसे एक सवाल कहना चाहता हूँ कि पहले starting से लेके T साल T तो मुझे idea नहीं है वो T को प्लीज भूल जा ओके सर भूल गया इसी time पर आपको आपका पैसा चुकाना था ल एक्स्ट्रा इंट्रेस्ट देना पड़ा होगा इतना यही तक बात से तो T के बारे में भूल जा रहा हूँ एक्स्ट्रा दो साल के वज़े से आपको यही देना पड़ा क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ यह जो extended time जो time आप बौरो कर रहे हो उस extended time period के लिए आपके rate कितन रुक जाता है लेकिन वही पैसा वो चुकाया नहीं है इसलिए ब्याद तो अगले दो साल के लिए इसी के उपर देता रहेगा ना तो इसी के उपर जब मैं 20% के हिसाब से 2 साल इंट्रेस्ट चुकाऊंगा तो compound इंट्रेस्ट में यह मनुसार 44% का इंट्रेस्ट चुकाना है यही 18,590 है तो क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं कि जिस सम पे इंट्रेस्ट लगा है वो सम कितना है जो आपको सही में 20 years के बाद चुकाना था सर वो तो 100% होगा उसी के उपर ही तो बात चल लही है तो 18,590 upon मैं 44 into का 100 क्या यहां तक बात साफ है हाँ सर यहां तक बात सा मैं आपको और लोड देने के लिए नहीं कहूंगा 11 में काटेंगे 4 बार 11 में काटेंगे 1 और यहां पे हो जाएगा 75 75 यानि की हो जाएगा 690 और यहां पे हो जाएगा आपके पास ऐसा और 4 से काटोगे तो यह value हो जाएगा आपके पास इतना तो 16,90 into 25 मेरा अभी mood नहीं ह मैं क्या करने जा रहा हूँ आप लोग देखके अभी enjoy करोगे यह वो पैसा है जो मुझे सही में 30 साल के बाद चुका देना था जिसको मैंने नहीं चुका है इसी वज़े से मुझे उसी के उपर यह interest देना पड़ा था अब मेरा आप से एक सवाल है जो 30 साल तक आपका interest चल होगा वो 30% के हिसाब से चला कितना साल मुझे नहीं बता लेकिन 30% मुझे यह पता है कि 30% का मतलब 3 by 10 होता है जिसका मतलब 10 पे 3 का ब्याज मिला के आपको 13 देना होता है हर साल ऐसे करके कितने साल तक दिये वो मुझे नहीं पता है लेकिन यह पता है कि जो भी मैंने दिया था, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, मैंने लिया कितना था, सर मैंने लिया था, after tiers, ये scene क्या हुआ होगा, मैंने जो 25,000 लिया था, वो बन कितना चुका है, अगर आप इस calculation को देखोगे, तो 1690 into 25, 1690 into 25 बन चुका है, क्या मैं आपको ये ratio मांग सकता हूँ, हाँ सर, 1010 सर काटे, 25 में काटा, सर, ये हमारे पास 100 सर, हाँ, हाँ, मिराकल, मिराकल, मैंने का, क्या हो गया मिराकल भाई, सर, ये जो after tiers है, वो 10 और 13 के powers में बैटने चाहिए, क्योंकि हर साल 10 से 13 ऐसे करके, कितने powers में बैटे, सर, ये दूसरे power, मतलब सर, ऐसे 10 से 13, दो बार कितना है, 2 साल है, लेकिन अभी भी बत्ते उत्ते जित, बच्चे सोच रहे हैं कि मैंने थोड़ा तो कुछ कर दिया, अंसर निकल गया, और क्या, नहीं, अब भी आपका अंसर गलते, चेक करो, क्यों, क्योंकि अगर मैं देखो, तो उसने कहा, after how many years, B returned the money, B कितने साल के बा जबरदस चल ले है, आपके तैयारी, क्या हम अगले सवाल पर बढ़ सकते हैं, पूरी एनर्जी के साथ, पूरी प्यार तरीके से, बिलकुल, ऐसे काइन के multiple questions, multiple options वाले questions आपको देखने के लिए मिलते हैं, जरा एक बार, सवाल को पढ़ लो, मैं हट गया हूँ, आपके साम A and B, एक आदमी है, जो रुपीस X, each scheme A में भी, और B में भी जमा कर रहा है, A जो है, वो offer करता है, compound interest, जहां पर rate चल रहा है, A percent का, और scheme B जो है, वहां पर compound interest, half yearly चलता है, लेकिन B percent per annum के हिसाब से, ठीक है, अगर जो interest earn क्या जाता है, अगर जो interest earn क्या जाता है, दोनों के schemes में से, from both the schemes, at the end of T years, T साल के बाद, वो same होगा, दोनों cases में T साल के बाद, जो interest है, वो same होगा, then which of the following can be the value of A and B respectively, then इन में से, A और B का क्या क्या value हो सकता है, मैंने का सुनोगे, हां सर सुनाएंगे, मैंने का जब उसने rate ही हटा दिया मेरे सामने, A percent, B percent, time ही हटा दिया, तो भाई साब मैं सीधा और आपका ना ratio कुछ भी नहीं, मैं सीधा आपको basic में खेलने के लिए कहूंगा, कि सुनो, अगर हमने यहां पे भी X, जिस X की requirement तो नहीं है, वो तो कटेगा, तो यहां पे भी X दिया है, हां सर, पहले case में आपका A percent का rate of interest चल रहा था, हां सर, और वो पूरा का पूरा कुछ बोला नहीं, मतलब compounded annually होगा, annually लिखा भी है, तो इसी principle पे 1 plus rate of interest A by 100 to the power T साल में, आपका amount इतना बना होगा, सर, amount नहीं interest चाहिए, मने का सुनो पहले, okay सर, ठीक है, B scheme में जो X पैसे दिये, X रुपे दिये, वो कितने rate of interest में, B percent per annum, लेकिन यहां पे चल रहा है interest half yearly, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि B by 2, क्योंकि आधा हो जाता है, B by 2 rate of interest में, कितने साल तक चलेगा, गलती बिल्कुल मत करना, सिल्ली मिश्टेक में, बिल्कुल effort नहीं कर सकता कि जब आप T साल के लिए half yearly वाला चीज कालकुलेट करते हो ना, तो आपका interest जो साल आना मिलना चाहिए, वो आधा मिलेगा, क्योंकि 6-6 महिने में एक बार मिलना चालू हो गया, और जितने साल आप invest कर रहे हो, उसके दुगने बार interest कालकुलेट होगा, क्योंकि हर साल में दो बार, तो T years में उसके double times, 2T times आपका interest कालकुलेट किया गया होगा, इसी X पे B by 2 के rate से, यह आपका क्या है compound amount, और question के हिसार से, यह दोनों amount आपके बराबर है, सर पागल मत बरो, मैंने का क्या है, सर interest बराबर है, आपने उसी point पे तो बार बार focus किया था, इसी रहे तो ह session में, आज ही में, कि अगर दोनों जगा सेम पैसे लगाए गए है, दोनों जगा अगर interest आपको बराबर मिल रहा है, मतलब मैंने भी 100 दिया, मैंने example लेके करवा है आज, आपने भी 100 दिया, मुझे जितना interest मिल ला है, आपको अगर उतना interest मिल ला है, तो हम दोनों का amount भी त सेमी होगा, तो आप अगर इस amount में से minus x करके minus x करके interest को बराबर करोगे, minus x minus x तो रह सेलह से कटेगा, तो थोड़ा common sense तो मैं आप सभी से मांगी सकता हूँ, यहां तक बात साफ है, हाँ sir, इसको जब मैं solve करने के लिए गया, इसका resultant क्या है, sir, यह x के साथ x कटा, क्या आ 1 by t, क्यों, क्योंकि 1 by t times जब आप करोगे, तो tt cancel हो जाएगा, और यह tt cancel होके, यह आपके पास क्या होगा, 1 plus a by 100 is equal to 1 plus, यह 2 नीचे चला जागा, b by 200 का whole square, यही है न, अब वो आपके पास 1 plus a by 100 है, और जब 1 plus b by 200 का whole square करूंगा, तो वो क्या होगा, sir, वो बराबर होगा, a square, plus 200 था, अब इसको कौन करेगा अभी, कुछ करबड नहीं तो कर रहे न, 200 का square, यानि कि अगर मैं बात करूंगा, तो 4 followed by 40 plus 2ab, 2ab, 2ab मतलब b by 400, यह यह न, एक बार देख लेने पड़ते हैं, b by 200, भाई साब अभी गलब हो जाते हैं, b by 200, क्या आपने कुछ feel किया, जो मैंने feel किया, sir, क्या, सबसे पहले तो feeling यह आना चाहिए, कि 1 और 1 कट जाएगा, कि अगर दूसरी बात अगर मैं कहूं, तो यह हमारे पास कितना हो गया, b by 100, काफी खुप श्रत, क्यों, यह जब इधर जाके minus होगा, तो a by 100 से जब b by 100 जाएगा, तो a minus b by 100 हो जाएगा, और rhs में बचा, b square by 4, 1, 2, 3, 4, double 0, double 0, भाई साब equation आपके पास एक ही है, condition के option का इस्तेमाल करने के लिए कहा, कैसे, कि आपको जो भी a और b होने चाहिए, उनके बीच का difference, that to a minus b, it should be equal to b square by 400, ठीक है सर, हम करते हैं कुछ जगा, क्या आपने यहाँ पे देखा option number a 40 और 44, मतलब वो कह रहा है, a और b के value respectively, मतलब a का value 40 और b का value 44, क्या यह संबब है, कभ negative चीज आएगा, और 400 positive है, और b का जो भी square होगा, वो एक positive value होगा, मतलब वो कभी भी आपका a minus b जो है, negative नहीं हो सकता, मतलब a should be greater than b, यह confirmation मिल चुका है, क्या इसी condition से आप कुछ option eliminate कर सकते हो, तो बेवकूफों की तरह हर एक option के पास मत कुछ जाना, सर, जहाँ पे a, b से चोटा है, वो चला जाएगा, वो चला जाएगा, यहाँ तक बात साफ है, हाँ सर, जहाँ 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 a, b से बड़ा है, यहाँ पे 44 और 44 को लेकर चेक कर सकते हैं, हाँ सर 44, मैंने का कैसे, सर अगर मैं 44 minus 40 करूँ, तो यह value 4 होगा, और अगर मैं b square by 400 करूँ, यानि कि 40 into तो 40, बटे में 400 करूँ, तो 00, और यह 00, 44 कटा, तो यह भी 4 आया, तो क्या यह satisfy कर रहा है, 44 minus 40 is equal to 40 का square minus 400, yes, तो यह satisfy करने के साथ, option number 2 satisfy कर रहा है, जिस option में 1 और 5 है, उनको अटा दो, all of the above और नहीं हो सकता, 2 होने लगा है, तो 2 के साथ यह option भी चला गया, तो अब यह हो सकता है, और यह हो सकता है, अब मेरे ख्याल से आपको किसको चेक करना है, 4 को बिल्कुल मत चेक करना है, सर क्यों, क्योंकि 4 satisfy करेगा ही करेगा, चेक करना 3 को, सर वो तो वैसे भी रास्ते में आता, तुम्हारा नसीब, समझ रहा है अगर यह option नीचे होता, वो उपर होता, तो आप पहले उसी को चेक करते हैं, ठीक है, तो अगर मैं चेक करूँ 69-60 को, तो सर मैं आपको बता रहा हूँ, कि अगर मैं 69-60 इन दोनों के बीच का difference की बात करो, तो वो हो जाएगा मेरे पास 9, और अगर मैं 60 के square, यानि कि 60 into 60 में, अगर 400 का भाग दूँ, तो यह 4 और यह हो जाएगा, आपके पास 4 निटे, डबल जिरो, डबल जिरो, यह तो गंदा है, नहीं, गंदा नहीं है, दो से काटोगे 3, दो से काटोगे 3, तीन ते 9, और अगर यह 9 हो गया, तो मैं आपसे कहना चाता हूँ, कि यह भी satisfy हो रहा है, तो आपका यह वाला भी satisfy हो रहा है 2 और 3, आपको यहाँ पे दिख रहा है क्या, नहीं, तो आपका answer क्या हो जाएगा, option number E, इस सवाल का सही उत्तर, तो ऐसे तरीके के questions को आपको इस तरीके से deal करना होता है, यहाँ पे मैंने अपने दूसरे किसी method का सहरा क्यों नहीं लिया, वो भी मैं आपको बता देना चात करता हूँ, previous वाले question को भी means था, वहाँ पे मैंने ratio लगा लिया, लेकिन यहाँ पे क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे दोनों के rate of interest missing है, time भी missing है, सब कुछ missing है, तो इसी के साथ मेरा question का approach यह बन जाता है, थोड़े length को बढ़ा दिया गया है, आराम से कीजेगा, सवाल का एक परते हैं, ठीक है, सवाल कहे रहा है कि, P, Q and R invested the amount in the ratio 10 is to 12 is to 15, उन्होंने जो amount है, वो 10 is to 12 is to 15 के ratio में invest किया, P, Q, R, A ने जो invest किया, वो 10,000 जादा है, P के investment से, B ने जो invest किया, वो 5,000 जादा है, Q के investment से, ठीक है, and invested their amount in different schemes X and Y, यह किस की की बात की जारी है, A और B की बात की जारी है, जो की invest कर रहे हैं, X और Y में, और scheme X जो है, वो offer करता है, compound interest, जहाँ पे 20% पर आनम का चल रहा है, और साल 2 साल के लिए, और scheme Y में simple interest चल रहा है, 10% पर आनम के इसाब से 3 साल के लिए, अगर, जो rate of interest है, both the schemes, इनको अगर हम interchange कर दें with each other, exchange कर दिया जाए, अगर एक amount invested by A, भाई साब, heavy level का सवाल है, कैसे, सबसे पहले P, Q, R का investment, 10X, 12X, 15X ले सकते, 10X, 12X, 15X, R तो सिर्फ बेवजा दिया है, क्योंकि पैसा A और B को invest करने है, और A का investment, P से 10,000 ज्यादा, यानि कि 10X से 10,000 ज्यादा, और Q का investment, sorry, B का investment, Q के investment से 5,000 ज्यादा, यानि कि इसका अगर 12X है, तो इसका 12X प्लस 5,000, ठीक है, एक variable में आ चुके हैं दोनों, आप इनको अलग-अलग भी treat कर सकते हो, XY करके बाद में relate कर सकते हो इसके साथ, लेकिन एक ही बार में चलना मेरे ख्याल से ज्यादा बहतर हो 10X प्लस 10,000, 12X प्लस 5,000, यहां तक बात साथ है, फिर मुझे पता चला, पहले स्किम में 20% चलता है, compound का 2 साल, और यहां पे 10% चलता है 3 साल, जितना असान आप समझ रहे हो, उतना नहीं है, आप फस चुके हो, मैं guarantee दे सकता हूँ, तो यहां पे आपके पास चल रहा है, 20% मैं खुद पस गया क्या, 20% दो साल और 10% सिंपल इंट्रेस्ट तीन साल, 10% लेकिन यहां तक आप सीमित मत रहना, एक और चीज लिखना क्या, यह वाला, सिंपल है, यह वाला compound था, पहला वाला, एक साफ़र compound interest, यह आपका compound interest है, सरी लिखना जरूरी है, बहुत जरूरी है, और यह वाला आपका simple interest है, यहां तक बात साफ है, पहले मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, पूछो sir, 20% दो साल compound में मिलता कितना है, 44%, जादा दिमाग मत लगाओ, 10% 3 years simple में मिलता कितना है, 30%, जादा दिमाग मत लगा इसी का आपको 44% मिलेगा, तो कितना हो जाएगा, 4.4x प्लस इसका percentage के साथ 2,0 कटते ही, 4,400, डरना नहीं है, अच्छे अच्छे values अब भी है, और 30% जब मैं इसका निकालूंगा, तो 3.66, प्लस इसका 30% निकालूंगा, तो 1500, यहां तक बात साफ है, यह आपको मिलना चाह जाएगा, और यह वाला 10 बन जाएगा, जिससे बहुत से changes होंगे, कैसे, अब जो आपका 10% में 2 साल का compound interest है, वो 21% का मिलेगा, और भाई लोग, यह जो 20% के हिसाब से 3 साल में जो simple interest है, वो अभी 60% का मिलेगा, तो अभी जो interest है, वो 21% यानि कि कितना मिलेगा इसका, सर वो मिलेगा, 2.1x, प्लस 2100, और यह अहाँ पर मिलेगा, 60% के साथ, 7.2x, इसका double होगा, और क्या, यही, हाँ सर, अब instruction ने मुझे क्या कहा था, instruction ने मुझे कहा था, अगर जो rate of interest, बोद दा scheme में हमने interchange कर दिया, एक दूसरे के साथ, जो नया interest मिलेगा, वो इक 30 सो जादा है, पुराने interest है, तो पुराना interest यह था, पुराना interest यह था, और यह नया interest है, तो इनके बीच का difference कितना है, 3100 और प्लस नीचे वाला ज्यादा है, तो जब मैं आपसे कहूं, क्या सर, यह total कितना है, तो तुमने कहा कि सर, 9.3, उसमें से minus कितना होगा, सर, यह हो जाएगा, 7.8. 8.1, sorry, चारतिन साथ, बराबर 8, तो यहाँ पे 9.3 से बराबर 8 जब मैं minus करूंगा, तो यह 1.3X का difference बच जाएगा, और 3,2100, 5,100 में से, जब मैं 4,400 निकालूंगा, तो यहाँ पे 700 बच गया, 700 में से और 1500 जाएगा, तो अब minus का 800 आ जाएगा, और यही जो है, यह difference, नीच 9.3X को यह 800 उदर add होते हुए, 3900, point को काटते हुए, यहाँ पे एक 0 देते हुए, और 13 को 3 times काटते हुए, आप सभी को मेरे ख्याल से X का value 3000 अगर दिखा है, तो heads up, keep it up, गजब, जबर दस चल लेगा, आपकी तेही आरी, अगर X 3000 है, तो उसने मुझे क्या कहा, find the amount invested by A, अ 30,000 एक option देता, तो मज़ा आता, चलो कोई नहीं, तो correct answer क्या होगा, 40,000, इतना भी कुछ high level था क्या, लेकिन यही level आपके में में पूछे जाते हैं, बस थोड़ा दिमाग logically लगाना है, थोड़ा patiently calculation करना है, और answer आपके साबने, अगले सवाल पे चलते हैं, पूरी energy के साथ थोड़ा इसका screenshot लेंगे, सभी लोग में ये, आप सभी से request करूँगा, जल्दी से भाई लोग इसका screenshot ले लेंगे, screenshot या फिर pause करके एक बाट ट्राइ कर दो, मैं आ रहा हूँ, एसे multiple option वाला एक और सवाल, easy हूँगे यार, सिर्ट मेंस देखके डरना मत, रुमा बॉरोड रुपीज, रुमा ने रुपे उधार लिये, रुपीज कितना, फार्म ने, अच्छा, तो यहाँ पे एक fill in the blanks लगा दो, यहाँ पे एक blank लगा दो, रुमा ने बॉरोड किया, dash from नीरच, और वो भी 20% पर आनम के हिसाब से, तीन साल, simple interest में, कवीता ने बॉरोड किया, same amount as रुमा, जितना रुमा ने बॉरोड किया है, वो भी किस्से, नीरच से, same rate में, यानि कि 20% पे, और same time के लिए, यानि कि 3 साल, लेकिन compound interest में, जो difference निकल के आता है, ऐसा question अमने किया है, लेकिन वहाँ पे predicted answer होता है, यहाँ पे unpredicted, multiple answers हो सकते हैं, क्योंकि questions, इतने values मुझे provide ही नहीं कर रहा है, कि मैं exact answer तक पहुंच पाऊं, difference between the interest earned by नीरच from कवीता and रुमा is dash, तो क्या आपने वो dash लगाया, हाँ सर, क्या दोनों जगा आपके नीरच पैसा दे रहा है, हाँ सर, एक case में रुमा को दे रहा है, और एक case में आपका कवीता को दे रहा है, सबसे पहले तो रूमा को और कभीता को जो दिया गया है वो अगर डियाश है तो वो पहला फिल इन दा ब्लैंक्स है और दूसरा फिल इन दा ब्लैंक्स क्या है जो उनके द्वारा इंट्रेस्ट रिसीव किया जा रहा है उसके बीच का डिफरेंस मैं आपसे एक सवाल पूछ क्या 20% पूरे क्वेश्चिन में कॉपीपेस्ट है हाँ तो क्या आप मुझे कह सकते हो इतना कि 20% के हिसाब से जब 3 साल सिंपल इंट्रेस्ट में मिलेगा तो 60% का इंट्रेस्ट मिलेगा यस और 20% के हिसाब से जब 3 साल कमपाउंड में रखोगे तो 72.8% मिलेगा हाँ ये जिस पैसों पर लगेगा ये भी उसी पैसे सर नहीं नहीं अलग अलग नहीं रहे एक कैसे ये रूमा के पैसों के उपर लगेगा और ये कविता के पैसों पर लगेगा वही बोले हो ना दोनों ने सेम बो攻 किया है question बोलला है और जब मैं आपको पूछ से रहा हूँ 0.8% कितना है अगर वो second filler को perfectly fill कर रहा है तो वो आपका suitable है percentage के साथ 2-0, point के साथ 1-0 120 का 6 times 720, 8 into 6, 48 720, 48, 768 followed by 1-0, क्या यहाँ पर वही है यही है, तो यह तो आपका हो रहा है लेकिन 1 के साथ 3 भी आ सकता है only और 1, 2, 3 कुछ भी हो सकता है तो मैं क्या चेक करूँ, क्या चेक करूँ मुझे सभी चेक करना होगा क्योंकि 1, 2, 3 भी एक option है second condition, लेकिन इतना महनात और बचा नहीं 4000 रुपे दिए उसका 12.8% इतना जादा हो सकता है कि उससे बढ़ा 100% से उपर है second value, impossible 80,000 का 12.8% 10,240 हो सकता है परसेंटेज के साथ 2,0 काटा पॉइंट के साथ 1,0 128 का 8,960 8 का 8,964 यह हो जाएगा आपके पास 1024 followed by 10,240 बिल्कुल सही है तो आपका पहला सही, तीसरा सही दूसरा गलत, तो इसी के साथ अरे यार, हमारा only one नहीं था न चेक नहीं करना था, extremely sorry, sir क्यों, one आ रहा है, confirm two गलत हो चुका है, तो यह गलत यहाँ पर one नहीं है only two नहीं है, two होगा नहीं तो यही एक लौता बचा, तो थोड़ा दिमाग इदर उदर चला गया था, तो आप इसके साथ जा सकते थे बिना तीन को चेक किए, कि एक और तीन होगा, लेकर फ्लो में था, असान था, इसलिए किया यार, अगर असान नहीं होता, तो मन दूसरा रास्ता ढूनने के लिए मजबूर ही हो जाता सवाल अगला आपके के सामने, जल्दी से पढ़िये है, एक बार में, साइड होट रहा हूँ, पानी पी के आ रहा हूँ, उसी टाइम पर, कुश्चिन को पढ़ते हैं, रमनी अगर रेट और टाइम को आपस में इंटरचेंज कर दिया गया, बस क्वेश्चिन को एक बार प्रॉपरली समझना होता है, अब त्रीके के लिए मुझे के चाहिए होगा, थ्रीके बाई टू, अगर मुझे निकालना है, तो क्या करना होगा, इन थ्री येर्स, अर्निंग कंपाउंड इंटरेस्ट अप 20%, वो सब बात की बात हैं, पहले तुम्हें जाओंगा, रमनी ने जो स्टार्टिंग इंवेस्टमेंट किया है, अगर सच में उसने तीन साल तर दो परसंड के इसाथ से इंटरेस्ट लिया होगा, तो आपका कितना परसंड का इंटरेस्ट बना होगा, तो देखो भाई साथ, अब 50-51 लेके कोई फाइदा नहीं है, तो पहले बार आज मैं एक और चीज़ आपको बताना चाह रहा हूं, कि तीन-तीन में कभी कभार AB म लगाना ही अच्छा है, क्योंकि बाकी सारे मेतड इससे डेंजर बन जा रहे हैं, तो AB मेतड के इसाथ से अगर सच में मैंने 2% के इसाथ से 3 साल इंवेस्ट किया, पहले तो 2 साल का आप लोग निकाल लोगे, कैसे, मैंने कहा था, 2 का डबल, 4, 2 का स्क्वेर, 4, लेकिन रख इसका लेता हूँ, सब बताया गया है, और एक बार जब 2% लगेगा, तो प्लस 2, प्लस इन दोनों का प्रड़क्ट, अपॉन में 100, डरना नहीं, यह हो जाएगा 6.04, प्लस, यह हो जाएगा 8.08, लेकिन 0.0808, भाई साब काफी खतरनाख है, जब मैं इन दोनों को ऐड होगा, सर, यह 8.04.12 और यह 0.08, यानि कि उसको इतने परसंट का इंटरेस्ट मिला, इसलिए कह रहा था कि उसके पास मत जाना, 51 का क्यूब, बहुत घाताक होता, डिफरेंस निकालने में हालत खराब हो जाता, लेकिन अगर आपका जो रेट है और टाइम पिरेड है वो इं का डबल 6, 3 का स्क्वेर 9, लेकिन डालूँगा 0.9%, तो मुझे इतना इंटरेस्ट मिलता, तो आपका जो इंटरेस्ट है, वो 24.64 कम हो जाता, मैंने का मेरा वैसे भी कम हुआ है, कितने परसंट से जरा बताओगे, सर मैं बताना चाहता हो, मैंने का क्या, सर इसमें 2 0 followed by लग का डिफरेंस आ रहा था, और पैसें का कितना डिफरेंस आ रहा था, 24.64 का डिफरेंस आ रहा था, 24.64 का डिफरेंस आ रहा था, पहले मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हो, इसको बैलन्स करने के लिए, पॉइंट के बाद, 1, 2, 3, 4, तो यहां पे, इंटू, 1 में 4, 0, लेकि ये इसका 8 गुना है और followed by 2 0 यानि कि 1,5,800 1,5,800 तो जो 100% का पूरा पैसा जिसको हम K के नाम से भी जानते थे तो वो कितना हो जाएगा 800 followed by और 2 0 यानि कि 80,000 अब अगर ये 80,000 रुपेओं को हम लोग लगाएंगे 80,000 नहीं लगाएंगे तो आपको जो interest receive किया जाएगा वो बताना है मैंने का सुनो मैंने सुना है 20% के इसाब से 3 साल में 72.8 रटवाया है 72.8% मिलना है तो सर अगर मैंने इतना जमा किया 3K by 2 3K by 2 का मतलब समझे तो 3K by 2 का मतलब 1.5K तो जो K निकला उसका 1.5 टाइमस किया इसी पर अगर मैं 20% के इसाब से 3 साल 72.8% ड्रॉ करूंगा तो मेरा कितना आएगा सर परसेंटेज के साथ 2-0 पॉइंट के बाद पॉइंट के बाद 2-0 वैसा बहुत गंदा है 15 x 8 120 और यह हो जाएगा 728 क्या यही आ रहा है 87360 87360 option number B C इस सवाल का बहतरीन सही उत्तर है ओके इसके लिए आप एक बहतर काम कर सकते थे मैंने अभी option देखा option अगर उसी slide में होता तो मेरे नजर में आ जाता कैसे आपने देखा सबके ending तो 0 थे लेकिन 0 के पहले वाला digit हर जगा अलग है सर उसका भी कुछ हो सकता है हो सकता है कैसे बाइस साब क्या आपने देखा कि आपको ultimately 728 into 12 करना पढ़ रहा है हाँ सर 8 दूनी 16 का 6 0 से पहले ही रहेगा तो जो भी option आपका 6 शुन्य में ending हो रहा था वही उत्तर होना चाहिए था तो थोड़ा option अगर मेरे सामने रह जाता तो मुझे पता चल जाता कि वैसे करने से अच्छा होता लेकिन option अगले slide में रहा न दूसरे पिछले वाले slide में तो इसलिए दिमाग में आया नहीं चलो जरा इस question का answer देंगे सभी लोग जितने लोगों को compound interest का concept नहीं पता था और आज वो मुझसे सीखे हैं मैं बताता हूँ इसके बारे में पानी पी के एक बात मैं आप सभी को सीना ठोक के कहना चाहता हो अभी हम भले ही mains level के questions कर रहे हो बट जितने लोगों को compound interest क्या है उसका basic concepts क्या है वो नहीं पता था आज के जो moderate level के question जहां पर मैं concept बिल्ड कर रहा था compound interest के basic मतलब जो foundation blocks होते हैं जब वो डाल ला था वो ज़्यादा tough लग रहा होगा in questions के comparison में क्योंकि ये सब तो सिर्फ calculation वगेरा है जो के आपको एक concept clear होने के बाद तुरंद बन जा रहे हैं लेकिन वो जो concept आप लोग नहीं जानते थे बीच वाले सवाल आपको ज्यादा tough लगा होगा ये मेरा guarantee है मतलब समझ रहो concept ही decide करता है कि question pre का है means का है clerical means का है क्या है length calculation कुछ नहीं सर्फ concept एक ही चीज़ रेनू इंवेस्ट रुपीज 3,000 in scheme A which offer simple interest at 10% per annum for 6 years and Richie invests his amount in scheme A which offers simple interest at the rate of 10% per annum for 4 years if France invests his amount देखो ऐसे अगर आप पढ़ते चलोगे न तो आप भूलते चलोगे और बार बार multiple reading आपको देना पड़ेगा अब decode करना चालो करो mains का approach भी होना चाहिए कि रेनू ने invest किया रुपीज 3,000 3,000 रुपे invest किया रेनू ने scheme A में जो कि offer करता है 10% per annum का simple interest 6 साल के लिए तो 10% के इसाथ से 6 साल में उसको 60% का interest मिला होगा इसका 60% वो भी मैं निकाल सकता हूँ 18,000 उमीद करता हूँ यहाँ तक point clear है हाँ sir उसने कहा reachy उसने कहा reachy वो invest करता है अपना amount कितना वो पता नहीं वो scheme A में invest करता है जो कि simple interest देता है 10% per annum for 4 years मतलब scheme A तो मुझे पता है वो तो simple interest 10% देगा लेकिन इसने 4 साल के लिए invest किया तो जो भी पैसा दिया था उसका 40% interest मिला होगा यह मैंने conclude किया if France invest his amount in scheme B which offers compound interest at the rate of 15% per annum for 2 years France एक निया परसन है जो scheme B में invest कर रहा है कितना वो पता नहीं लेकिन वो compound interest 15% के हिसाब से 2 साल के लिए invest करता है क्या यह आपको पता है कि 15% के इसाब से 2 साल के लिए जब invest करते हो तो आपको 32.25% मिलता है 15 का double 225 ऐसे कर देंगे तो इसको 32.25% का तो interest मिला होगा यह confirm and the interest received by Renu and Richie Renu और Richie के द्वारा जो interest received किये गए है वो आपके 15 to 16 के ratio में है क्या आप कुछ कहना चाहते हो हाँ सर कि सर Renu का interest जो 1800 है अगर नहीं लिखता न तो पूरा blank हो जाता फिर से 3 बार बार सवाल पड़ता है सर क्या सवाल यह है आपने pause करके confused होई भी होंगे इसका interest अगर 15 part तो Richie का interest इंट्रेस्ट 16 part 15 part 1800 तो एक part कितना 120 तो 16 part कितना हो जाएगा 16 into 12 192 में एक शुन्या अगर 40% एक नौ दो शुन्या तो 10% कितना बटे में जब मैंने 4 किया तो यह हो गया 4 और 32 4, 16, 32, 82, 480 शायद अगर आपका पूरा का पूरा पैसा 480 में एक 0 4,800 बन गया यहां तक तो मैं गूम के चला गया अभी तक मुझे पता नहीं मैंने सवाल किया देख जो amount invest किया जाता है France के द्वारा वो 25% ज्यादा है रिची भाईसा बस गुमा गुमा के ले रहा है अंसर तक हाँ यह ना इसका अगर 4,800 है तो इसका 25% कितना होता है 1200 ज्यादा मतलब France का investment कितना हो गया सर्फ France का investment 6,000 हो गया then find the amount received by France after 2 years अब France का amount अब देखो या तो आप interest निकाल के जोड़ दो जो कि मेरे ख्याल से क्योंकि ये भी effort मैं नहीं मार दिया न तो इसका जब मैं 32.25% निकालने गया तो percentage के साथ 2-0 कटा, point के साथ सिर्फ 1-0 कट गया, तो 3-2 2.5 का 6 गुना, 300 का 6 गुना अगर मैं करूं तो ये हो गया 1800 ठीक है अगर मैं 22 का 6 गुना करूं तो ये हो जाएगा 132 और अगर मैं 0.5 का 6 गुना करूं तो ये 3 19.35 में आपको मिल जाएगा interest अगर ये 19.35 है और आपका यहाँ पे 6000 है तो 6000 प्लस 19.35 यानि कि 7,9,3,5 होना चाहिए, तो 7,9,3,5 कहां है, option number है, कितने कम जगा में हो गया, बस question पढ़के approach start करू, ये interest है न, यही France ने जमा किया है प्रिंसिपल, ये उसका interest है, प्रिंसिपल प्लस interest is equal to amount, option number A इस सवाल का सयुद, that's it अगर बीच में कोई calculation mistake के वज़े से option option mismatch कर रहा है तो comment में उसके में उजे comment कर दीजेगा ताकि मैं उसको pin कर सको और बाकी सभी लोग एक सठीक answer प्रात कर सके सवाल के सामने से मैं हट गया हूँ तो उमीद करता हूँ आप लोगा ने screenshot वगेरा लेके सवाल को एक बार try मारा होगा अब बढ़ते हैं राशू invested rupees dash on a scheme X which offer interest of 25% per annum after two years he got rupees इतना as interest ठीक है ये तो मुझे कुछ अच्छा लगा राशू invested the same amount वही पैसा में निकाल सकता हूँ उसको हम scheme Y में जमा कर देंगे जो क्या offer करता है simple interest पर annum at the rate less than 20% of compound interest he got from scheme X okay जब वो पहुर ला है na at the rate less than 20% of compound interest he got from scheme X मतलब scheme X में जो interest चल रहा है 25% का उससे 20% कम 5% कभी मत करना इस 25 से उसने क्या कहा at a rate जो rate है न वो rate ही 20% कम है तो अगर मैं 25 का 20% कम करूंगा तो 25 का 20% 5 होता है तो 5 कम होने के बाद ये 5% ने ये 20% हो जाएगा तो ये बहुत important point है percentage आप परसेंटेज भाई लोग कि आपका जो scheme Y में simple interest का rate चल ला है न वो rate उस rate से जब मैं rate की बाद करूं तो percentage को ignore मारा हूँ उसका जो numeric figure है rate का वो उसके numeric figure rates से 20% कम 25 का 20% यानि कि 1-5 होता है कितना 5 5 कम कर दोगे तो इस scheme में 20% चल ला है या फिर ऐसे भी कर सकते हो कि 20% कम तो इसका 4-5 4-5 करके भी आपको 5-4 के 20 से मिलेगा आपके मर्जी आप जेधर से करो लेकिन यह interesting point था यही इस सवाल को unique अनोखा बरा रहा था he got from scheme X for the time dash years अब देखो यह तो हमने decode कर लिया लेकिन पुराना हिस्सा मैं खुद भूल गया तो इसलिए question का approach side by side लेके चलना चाहिए अगर इतना खर्चा हो गया तो इतना आगे पड़ी लेते हैं the total interest you earned from scheme X and Y आच्छा दोनों जगा से scheme X और Y से interest आपको मालूम हो गया है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ पहले line से मुझे ये वाले dash तो आराम से मिल जाएगा कैसे अगर हमने सच में 25% पर NM के इसाब से दो साल invest किया है और आपको ये मिला है 25% का मतलब क्या होता है 8-7-1-8.75 है तो एक पाट का interest कितना है सर में बताता हूँ 9-9 के 81, 61, 9-6 के 54 यानि कि यह हो जाएगा आपके पास 6-78, 78 यानि कि 9-72, 67 यानि कि 9-73, 65 यानि कि इतना और एक पाट अगर इतना तो इसका 16 गुना कितना होगा सर मैं बताता हूँ इसका सोला गुना कितना होगा मैंने का कितना मेरे में और हिम्मत नहीं है इतना मत करवाओ मुझसे मेरे शक्तियों का गलत इस्तमाल मत करो तुम concept learning पे करो लेकिन ये सब के लिए मेरे सक्तियों का गलत इस्तमाल मत करो 968.75 into 16 15500 खुबसरत नमबर था यह वाला तो यह हो जाएगा आपके पास 15500 अरे मिल चुका है तो पहला वाला फिलर में 15500 के साथ ये दोना option कट हो चुके हैं ये दोना आपके बचे हैं अब चाहिए दूसरा वाला अब दूसरा वाला मैं कैसा निकाल लूँगा अब दूसरा वाला भी खुबसरत है कैसे सबसे पहले उसने कहा कि scheme X और scheme Y दोनों जगा मिला के आपको इतना interest मिला है लेकिन इसमें से scheme X में इतना मिला था तो Y में कितना मिला माइनस कर देंगे अगर मैं माइनस करूं तो 0.75 0.75 गया 18 से 18 गया मतलब डबल 0 अब 3.35 में से 87 हटाना है तो 13 और 35 तेरा और 35 कितना होता है 13 और 35 होता है आपके पास 48 और 48 के बाद यह 200 248 00 शायद मैं जो कह रहा हूँ 248 00 माइनस करने पर जो आएगा वो ही interest आपका मिल रहा है और वो interest जो आपको मिल रहा है वो 20% के हिसाब से कितने समय के लिए मिल रहा है सर वो समय नहीं पता है लेकिन मैं आपसे एक सवाल कहना चाहता हूँ यह जो 20% के हिसाब से आपको मिल रहा है यह same amount पे मिल रहा है क्योंकि राश्यू invested same amount in scheme वाई मतलब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ हाँ सर पूछो कि अगर मैं आपसे पूछो कि यह जो 24800 का interest मिल रहा है जिस पूरे सम 15500 पे मिल रहा है उसका कितना percent है तो आप मुझे क्या कहोगे सर 0000 इसके साथ कटते हैं यह 31 में जाएगा 5 times यह 31 में जाएगा 8 times और यह 5 में जाएगा आपके पास 20 times 20 into 8 यह जाएगा आपके पास 160 तो क्या आपने देखा कि अगर सच में मुझे second scheme में 24800 का interest accumulate करना है और वो भी उसी सम 15500 में तो मुझे पूरा 160 percent का इंतिजार करना होगा interest का और यह जो 160 percent का इंतिजार करना है scheme why में क्या चलना है simple interest और हर साल कितना चलना है वो हमने निकाल लखा है 20 percent तो 160 percent 20-20 percent करके आपको कितने साल लग जाएगे और अगर 8 साल लग जाएगे तो 15500 के साथ कौन सा उत्तर साही ठीक था option number 60 था यह भी गलत हो गया तो काफी कुपस्वत सवाल है और घुमार भी राके आपको बस एक ही जगा पर लेड़ कर रहे है यहाँ पर पूरे question में जो center of attraction था वो यह वाला था कि इससे 20 percent कम यानि कि 20 है 5 मत कर देना अगर percentage point difference between both the schemes वो अगर 20 देता तो आप numerical value का difference लेते कि भाई साब अगर percentage point difference है तो वो दो percentage values के बीच का difference होता है तो 25 से किस number के साथ 20 का अंतर रहता है अगर कम करके जाना तो 5 तो वैसे case होता है तो वो कर सकते थे इस सवाल के पास चलते हैं देखते हैं इस सवाल में क्या है हमारे पास काफी एक छोड़ा सा सवाल है एक बार आप लोग try देंगे एक मिनिट थोड़ा बैट जाता हूँ कितना हो गया नहीं टाइम जादा नहीं हुआ ये वीडियो बनाते बनाते मेरे पेर दर्ध होने लगे हैं भाई साब कितना इतना खड़ा में बहुत दिन से नहीं हुआ था नहीं क्योंकि सारे क्लासेस तो आपके बैट के हो जाते हैं बोर्ड में इतने ज़्यादा क्लासेस लगाते नहीं है अभी चलो क्वेशन पढ़ लिया होगा उमीद करता हूं मैंने difference between compound interest and simple interest on A rupees after 2 years at 20% rate of interest is 5.45 more than the difference between compound and simple भाई सावाला गी level का question है on A minus बस language और कुछ नहीं proper understanding of language और कुछ नहीं the question depends on this only understanding of language अगर आप language समझ गया है तो काम खता है difference between sir जो difference आता है वो दो चीजों के बीच में आता है क्या यह पहला step क्लियर है sir यह क्यों बता रहे हुआ यह तुम हैं पता है जिन दो चीजों के बीच का difference चाहिए उसमें से एक चीज क्या है CI and SI अरे नहीं रहे मैं खुद गलत पड़ रहा हूँ difference between CI and SI on आच got you sir मैंने का हाँ मताओ sir जो difference नहीं है मैंने का हाँ simple interest और compound interest के बीच में मैंने का हाँ जब हम A rupees invest करते हैं 2 साल 20% rate of interest में मैंने का हाँ sir हाँ हाँ मत बोलो कितना होगा मैंने का मैं बताता हूँ यार अगर मैं 20% के इसाब से 2 साल simple में invest करता तो 40% मिलता compound में invest करता तो 44% मिलता तो difference जो मैंने A rupees दिया है उसी का 4% है ओके sir got you यह आपका पहला चीज है यही आपका 545 रुपे ज्यादा है किस से रे भाई लो जो difference simple और compound interest का A minus 11,000 रुपियों पे आता 2 साल 15% rate of interest के हिसाब से 15% rate of interest में simple में 2 साल 30 compound में 32.25 minus करोगे 2.25% का interest difference वो भी किस के उपर दिये हुए पैसों के उपर इसी का यही है हाँ sir और अगर इन दोनों के बीच का difference वो है तो क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ यह भी मैंने approach सिखाया था कैसे करना होता है A के 4% से जब A का 2.25% जाएगा तो आप सभी को A का 1.75% दिखा मुझे तो दिखा जब मैं minus करूँगा तो यह bracket खुल जाएगा यह plus बन जाएगा और plus RHS में जाके minus होगा किस से 545 क्योंकि इस से इसको minus करके difference 545 था अब यह वाला जो numeric figure निकलेगा उसको RHS में लेके मैं minus से plus करूँगा यह numeric figure आएगा कितना सर परसेंटेज के साथ 2-0 काटा point के साथ 1-0 काट गया तो 22.5 into 11 अगर मैं 225 का 11 गुना करता तो यह 24675 आता और उसमें एक decimal के साथ 247.5 हो जाता जब मैं इस चीज को add करूँगा add ही होगा न ओके यार यह minus होगा सर कैसे मैं बचाता हूँ अब देखो एक bracket ऐसा लगा होगा मैंने का हाँ इस से इसको minus करेंगे तो जब यह minus वाला चीज bracket खुलके यहाँ पर इस minus के साथ multiply होगा तो LHS में वो value प्लस में था लेकिन जब वो RHS के पास 545 के साथ गया तो वो value कितना होगा minus होगा जब मैं इसको minus करूँगा तो यह value कितना होगा 2.5 अगर हम जोड़ देंगे तो 250 50 में अगर मैं बात करूँ तो 2.5 जोड़ के कोई फाइदा नहीं है मैं सर बहुत गंदा है चलो एक और काम करते हैं 545 से 245 हटाते है 245 अगर हम हटा देंगे तो 300 बचेगा लेकिन और 2.5 हटाते ही यह 297.5 बचेगा चेक करके बताना बता भी नहीं सकते यार चलो यही 297.5 ए का 1.75% है तो पहले ए कितना होगा सर ए निकालने के लिए 297.5 अगर 1.75% है तो 1% इतना और पूरा का पूरा ए जो 100% है वो इतना मैंने का चीक है करते हैं प्रवाद सर कैसे अब देखो पॉइंट के बाद 2 डिजिट्स इंटू 100 होता है लेकिन यहाँ पे पॉइंट के बाद 1 तो एक-एक बैलन्स होने के बाद सिर्फ एक पॉइंट को हम 1000 में कनवर्ट करेंगे 25 में काटेंगे 7 बार 25 में काटेंगे 4-40 बार 7 में काटेंगे तो यह कितना हो जाएगा 7-4-28 और यहाँ पे हो जाएगा 1-7 यानिकि 2 और यह हो जाएगा 5 और 425 का 4 times होता है 1600 और यह 1700 और उसमें 1.0 यानिकि 17 भाई साब कुछ जादा ही नहीं हो गया वो हो जाएगा 1700 सही है तो 425 इंटो 40 हाँ तो यह हो जाएगा हमारे पास 17,000 यह किसका वैल्यू आ गया यह हमारे पास A का वैल्यू आ गया लेकिन आपको क्या पूछा है आपको पूछा गया है कि रेश्यो बताओ जो difference simple interest और compound interest का A rupees पे आएगा और A minus 11,000 पे आएगा compound interest and simple interest on A rupees A rupees तो हो गया find the ratio of the difference between compound and simple interest ओ होओ हो भाई साब घुमा दिया है पूरा बहुत घुमा दिया सर क्या ए रूपीज में अगर मैं compound interest में हिसाब लगाता तो compound interest में आप लोगों का जो interest चलता कितने percent की बात की जा रही है rate तो उसने नहीं दिया and that on here उसने रेट नहीं दिया, question में एक चीज होना चाहिए था, question में एक चीज होना चाहिए था, rate missing हो गया last में नहीं, last में एक rate होना चाहिए था, कि जो ए रूपीज में simple compound का difference और time भी होना चाहिए था, मैं दे देता हूँ, हम अगर अपना usual first वाले condition को लेके चलेंगे तो मुझे ratio बताओ, difference, simple और compound interest का ए रूपीज और इतने पे, language घुमा दिया है पुरा, at 20% for, इसे तो कोई sense नहीं बनेगा, 20% for two years अगर में कर दूँगा, तो वैसे भी 4% आ जाएगा, question में कुछ गढबर तो ह question में कुछ तो गढबर है, एक second देख लेना, question में क्या, कुछ ना कुछ तो missing है, question में क्या missing है, वो धूनना पड़ेगा, यार, क्या missing है, क्या missing है, a percent वाला question कहां पर मिलेगा भी वो, वो मिलने के लिए वे हालत कराब कर देगा, यार, question में कुछ changes नहीं है, तो फिर problem कहां है, क्या है, sir, वो जड़ा बताना हमें, मैं बताता हूँ आप लोगों को, कि problem कहां पर है, ठीक है, ध्यान से सुनना, problem कहां पर है, problem आप लोगों का है, उसने कहा कि ratio बताओ, जो difference between compound interest and simple interest, A rupees, उसने और कुछ नहीं का, मतलब ये A rupees वही है, जो compound and simple में चलना था, जहां पर सही में 20% के इसाब से 2 साल चल रहा था, 20% के इसाब से 2 साल में जो difference आया होगा, simpler compound interest में, वो कितने percent का आया होगा, sir, वो 4% का आया होगा, वो किसका, A का 4%, A यानि की कितना, A यानि की 17,000 का 4%, एक बार देखेंगा, option match कर रहा है यानि, फिर बात करेंगे, और दूसरा वाला जब उसने confidently कहा, A minus 11,000, मतलब वो इसी पैसों के बारे में कह रहा है, वहाँ पे 2 साल 15% चला है, तो A minus 11,000, 6,000, और यहाँ पे जो difference होगा, वो 2.25% का होगा, तो 6,000 का 2.25%, भाई, language बहुत गुमा दिया था, मज़ेदार question था, बहुत बढ़ी हा question, question गलती नहीं है, मुझसे ही fault वा, चलो, तो ratio में 000, 000 हटाएंगे, percentage के साथ percentage हटाएंगे, 2.25 को इसका 4 गुना, 4 गुना जब मैं करूंगा, तो कितना हो जाएगा, सर, इसका 4 गुना 9, बटा 4, बटे 4 को उपर लिखा जा सकता है, हाँ, और 2 में काटोगे तो 3, 2 में काटोगे तो 2, भाई साथ बहुत गंदा है, 8 और 17, 17 अठे कितना हो जाएगा, 80 और 56, 80 और 56, 136, और यहाँ पर ratio 27, शायद गलत हो गया, अगर मैंच नहीं करेगा, तो देख लेंगे, यही है, 136 इस्टो 27, यही है, वो यही चीज की बात कर रहा था, समझे, समझे, वो इसी चीज के बारे में बात कर रहा था, काफी बढ़िया सवाल था, कि आप न, मैं वही सोचु, मैं इसको लिखने वाला था, कि भाई साब उसने तो कहाने, rate time कितना, उसने इस confidence नहीं का, क्योंकि वो जो ratio difference between, simple compound interest मांग रहा है, A rupees का, A rupees by default, जिस scheme में invest किया है, हम उसी scheme को लेंगे, और जब उसने A-11,000 की बात कही, तो A-11,000 जिस scheme में invested है, हम उसी case को लेंगे, बात इतना साथ था, आगे बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पे, ठीके सब बात बढ़ते हैं, अपने अगले सवाल पे, अब देखो, ये question कितना हो जाएगा आपके पास, question एक बार screenshot लेना, Diego invested रुपीज X in compound interest scheme at the rate of R% per annum for 3 years, Messi invested रुपीज Y in simple interest scheme at the rate of R% per annum for 8 years, जितना डरावना है उतना बिल्कुल नहीं है, सब दे रहा है वो, the amount invested by Messi after 8 years, received by Messi after 8 years is Rs. 2.6Y, if the sum of the value of X and Y is Rs. 20,000 and the interest obtained by Messi is 8,720 more than that of Diego, then find the value of X, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, ध्यान से सुनना, बहुत आराम से, बहुत प्यार से, डियेगो ने invest किया Rs. X हाँ सर, वो भी compound interest scheme में, वो भी rate of interest R% 3 सर, मुझे उसमें interest नहीं, लेकिन मुझे में interest है, क्यों सर, फेवरेट है, गोट में, उसने Rs. Y invest किया, 8% पर आनम 8 साल, और 8 साल के बाद, उसको 2.6Y मिला, क्या मैं आपसे पूच सकता हूँ, कि Y का 2.6Y बनने के पीछे का आराज, सर मैं नहीं जान पाए कुछ, क्या मैं कह सकता हूँ, कि Y का 2.6Y बनना मतलब, 2.6 टाइम्स बनना, हाँ सर, अगर मैं Y को 100%, कि मेरा तो प्रिंसिपल 100% है, अगर मैं 100% दिया हूँ, तो उसका 2.6 टाइम्स, 260% का अमाउंट मिला है, तो इसी दौरान मुझे, 160% जो एक्स्ट्रा मिरा है, वही मेरा सिंपल इंटरस्ट है, क्योंकि मैंसी ने सिंपल इंटरस्ट में इन्वेस्ट किया है, और ये जो 160% मिला, आपको कितने साल बाद, 8 साल, तो सालाना आपका जो फिक्स्ट रेट होगा, वो मैंसी के लिए 20% है, और यहां पर मैसी के लिए R% और आपके डिएगो के लिए R% तो R का वैल्यू आ चुका है, 20, अगर R का वैल्यू 20 आ चुका है, तो अब अपन को क्वेशिन में क्या करना है, अगर जो सम अफ दे वैल्यू अफ एक्स और य इस 20,000, and the interest obtained by मैसी is 8720, भाई सवाल अब दिया complete नहीं हुआ, is 8720 more than that of डिएगो, then find the value of X, X डिएगो का investment है, Y मैसी का investment है, तो पहला point तो इन दोनों के investment का sum X plus Y, वो खुद कितना कह रहा है, वो खुद कह रहा है कि X plus Y sum जो है, वो 20,000 है, मैंने का ठीक है, ले लेते हैं 20,000, यहां तक बाद सा, हाँ सर, यहां तक बाद सा, आगे, उसने कहा कि जो interest मिलता है, मैसी को, वो आपका 8720 ज्यादा है, आपके डिएगो को interest से, क्या मैं आपसे कुछ सवाल पूछ सकता हूँ, हाँ सर, पूछो, सर, जो interest मिला है, क्या वो Y से 2.6Y, यानि कि 1.6Y का interest है, हाँ सर, वही अगर 8720 रुपे ज्यादा है, मैंने का किस से, डिएगो के interest से, सर, डिएगो ने जो X रुपीज दिया था, वो तो R, यानि कि 20% पे दिया था, तो 3 साल में उसको 72.8% का interest मिलना चाहिए था, एगरी करोगे, उसको 72.8% का interest मिलना चाहिए था, किसके उपर, X के उपर, तो 72.8% आपका X ले रहा है, interest कौन? डिएगो, और यही जो आपका मैसी का interest है, वो डिएगो के interest से, कितना जादा है, 8, 7, 2 सुने, लेकिन इसको equation को थोड़ा सुधारना हमें ही पढ़ेगा, हम अगर इसको percentage को एक जगा से हटाएंगे, तो वो गलत अच्छा नहीं लगेगा, तो हम इसको round of कैसे करें, round of कैसे करें, round of कैसे करें, round of कैसे करें, हम सब में 100 multiply कर देते हैं, जब मैं सब में 100 multiply करता हूँ, तो क्या, ये वाला मेरे पास, 160Y बन जाएगा, minus, ये आपके पास percentage हट जाएगा, वही मेरा motto था, और ये आपके पास, 872, 0 में, और 2, 0 आ जाएगा, हाँ सर, अगर 162Y, minus 72.8X, is equal to, इतना हमारे पास, बन चुका है, तो जब मुझे बताना, आपके पास, दूसरा वाला equation कितना था, भाई साथ बहुत गंदा है, मन तो नहीं कर रहा, चलो करेंगे, और क्या करें यार, करना तो पड़ेगा ही, अगर मैं, 160Y को इधर लिख लो, अगर मुझे वाई हटाना है, तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, और ये आपका माइनस हो जाएगा, या फिर इतना क्यों पापड बेले, उपर वाले को ही माइनस कर दो, ये प्लस कर दो, और ये आपका माइनस कर दो, ये कट गया, इन दोनों को आड़ किये, कितना आया 232.8x इससे इसको माइनस किया 0 से 0 0 0 0 से 0 0 0 अब 72 में अगर मैं 28 जोड़ दू तो ये 900 बन जाएगा और 9 में अगर मैं 23 जोड़ दू तो ये बन जाएगा 2328 अच्छा है इस point को अगर मैं उदर खिसकाना चाहूं तो एक और 0 238 कट जाएगा तो एक बार और उसमें followed by 1,2,3,4 तो ये आगया आपके पास x का value अगर x का value इतना है तो x और y को जोड़ के 20,000 बन रहाता तो x के साथ y अगर मैं जोड़ के 20,000 बना रहा हूं अगर ये हमारा 10,000 है तो y भी 10,000 आगया अब देखते हैं सवाल ने हमें क्या पूचा था सवाल ने हमें पूचा था find the value of x हमें y निकालना ही नहीं चाहिए था x हमारे पास कितना है 10,000 खुपसर तरीके सम कह सकते हैं तो बस language understanding logical thinking equation solving, calculation that's all about mains examination उमीद करता हूं काफी हब तक हमने आपको ready कर दिया है एक छोड़ा सा सवाल और आप सभी के सामने में ले रहा हूं देखते हैं कितने लोग इसको try मारेंगे कहां जा रहा है उधार थोड़ा पानी पी लेते हैं जल्दी देखें सवाल हासर amount received by a person is rupees 30720 in 4 years at simple interest if the amount received by person C is twice the money invested by him then find the approximate amount he will receive after 1.5 years if he invest the same amount of money in compound interest compounded half yearly कुछ भी नहीं है सवाल में सर कैसे जो amount आपने receive किया वो 30720 था 4 years में simple interest में और जो amount आपने receive किया by person C is twice the money invested by him then find the approximate amount he will receive after 1.5 years if he invest the same amount of money C कौन है रहे amount received by a person is इतना is इतना if the amount received by person C is twice the money यह कानो आपने लग रहा है यार C कहा से आ रहा है C is twice the money invested by him then find the approximate amount he will receive after 1.5 years if we invest the same amount of money in compound interest compounded half year ले यह जो amount received by person क्या है यह questions में कितने गड़बड किये हुए यार कुश्चन में गड़बड है मैंने लग रहा है इसान नहीं लग रहा है यह question तो वही वहां पे भी वही डिट्टो चीज लिखा है लेकिन मुझे नहीं feel हो रहा क्योंकि amount risk by a person अब यह c अचानक से आ कहां गया शायद connect return है या फिर कुछ वो link करना चाहते है वो link सही से बैठा नहीं क्योंकि अगर आप नाम नहीं दोगे तुम्हें अपने दिमाग से तो उसको c नहीं मान सकता न तो इस question को eliminate कर दो या अगर आप try करना चाहओ तो try कर सकते हो और अगर आपको कुछ लगे कि नहीं sir वो होगा तो comment box ले जरूर से comment कीजिएगा ठीक है एक और सवाल करते हैं हम लोग यह आज का सबसे आखरी सवाल है इसके बाद शायद मैंने आपके लिए एक homework रखा हुआ है इसके बाद आपके लिए homework तो यह आज का आखरी सवाल है ध्यान से देखेंगे A. Lend some money to be at the rate of 10% per annum एक बार side हो रहा हूँ try करो जल्दी से pause करके A. Lend some money to be at the rate of 10% per annum compound interest for 2 years B. Lend double what she receives from A to C at the rate of 12% per annum simple interest for 2 years if the difference between the total अब मत जाओ A लिखो B लिखो C लिखो A ने कुछ पैसा B को दिया और हाँ B ने उसी पैसों का double C को दिया क्या मैं कह सकता हूँ कि वो पैसा 100X है और ये पैसा 200X है मतलब आपके इसी पैसे को ये लिया और इसका double 200X इसको दिया जब A ने B को दिया तो वहाँ पे 10% चल ला था compound interest 2 साल तो इसके उपर 21% का interest लगा होगा लेकिन B ने जो double पैसा दिया C को वहाँ पे 12% का 2 साल simple interest चला यानि कि यहाँ पे 24% का interest लगा होगा अगर मैं कहूं जो difference between जो total amount received by B from C B C से total कितना receive करेगा सर एक तो ये 200X जो दिया है वो receive करेगा प्लस 200 का 24% यानि के 48X का interest और receive करेगा तो जो B C से return पाएगा वो 248X है मैंने का बहुत सही and the total amount given by B to A जो आपके B A को वापस करता है बस language जो amount B A को देता है सर A B को दिया था मैंने का अरे ये तो उधारी ये चुकाएगा नहीं हाँ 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 सर तो वो कितना होगा जो चुकाएगा सर वो 100X उसके उपर 21% यानि कि 21X का interest यानि कि चुकाएगा तो 121X इन ही दोनों चीजों के बीच का जो difference जो C B को देता है और B A को देता है यही 635 है इनके बीच का difference कितना है सर मेरे इसाथ से तो 27 127X का है और 127X का जो difference है वो कितना है 635 यही है ना अगर 127X 635 है तो एक पाट कितना है सर अगर मैं कहूं तो 5 गुना कैसे 120 का 5 गुना 600 7 का 5 गुना 35 तो यह पूरा का पूरा चला गया आपके पास 5 गुना अगर X हमारे पास 5 आ गया तो आपको बोला गया है the overall transaction after 2 years how much money did A lend to B तो A ने B को बहुत आसान सवाल था A ने B को कितना lend किया Sir A ने B को 100X lend किया था और X 5 आने के बाद यह 500 बन गया और option number से इस सवाल का सही उत्तर बन गया अगर B ने कितना दिया था वो पूछता तो 1000 इसने कितना चुकाया 1240 इसने कितना चुकाया Sir यह हो जाएगा आपके पास 50 के साथ 605 शुन्य शायद तो उस इसाथ से आप इस पूरे सवाल के अंसर को दे सकते हो यह मैं उमीद करता हूँ एक सवाल और जो आपको mains में देखने के लिए मिलता है आप बोलोगे आपको मोक्स में मिल जाएंगे मेरा काम था आपको mains level के जो arithmetic problems है वो कैसे दिखते हैं उसके साथ आपका रूबरू करवाना यहाँ पर एक question में आपको quantity 1 यही मिलता है quantity 1, 2, 3 मिलता है fillers तो हमने किये data sufficiency मिलता है यही ना तो वो सकतो हमें practice करने ही होंगे 1, 2, 3 data quantity comparison में दिया है आपको information को properly पढ़ना और options जो represent करते हैं relation between these मतलब आपको अगर quantity 1, quantity 2, quantity 3 निकाला अगर आपको यह मिला कि quantity 1, quantity 2 से बड़ा और quantity 2, quantity 3 से छोटा अगर पता नहीं तो आप answer क्या कहोगे quantity 1 और quantity 2 के बीच का जो relation है वो हमारे पास देखो question एक बार आपको दिखा देता हो तो option में आपके पास क्या है a, b, b, c, c, a, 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 d, d यह a, b, c, d, e क्या है यह a, b, c, d, e आपके symbol से greater, v, a, v, a, v, a, v, a तो अगर आपको पहला greater मिला है तो आप greater मतलब a को चुनोगे और फिर अगर आपको less मिला है तो आप less को यानि कि b को चुनोगे तो आप बोलोगे b तो आपका answer होगा a, b सर और एक बार डेमो में समझ नहीं पाई अगर आपको ऐसा मिल गया कि q1 जो है वो equal to q2 है और आपका जो q3 है q2 है जो वो q3 से अगर बढ़ा है तो equal to के लिए कौन सा symbol c और greater के लिए कौन सा symbol a तो आपका answer होगा c, a इस तरीके से आपको इस सवाल का answer देना है हिंदी वाला आप लोग screenshot ले लो अंग्रेजी वाला आप लोग question एक तो आपको करके answer देना ही देना है मैं एक बार question पढ़ लेता हूं कि मेरे तरफ से आपको कोई help चाहिए होगा राहूल ने invest किया रूपीज एक simple interest में 14% पर आनाम कनी ने invest किया एक्स प्लस हजार compound interest में 15% पर आनाम में 32.25 का interest ऐसा dictotype का question में ने करवाया है वहाँ पे जो आपका difference निकल के आता है वो 594.5 है तो देखो difference में ये तो नहीं पता चलता कौन सा जादा कौन सा कम तो कौन सा ज्यादा हमारे पास है सर देखो ये वाला पैसा X है ये वाला पैसा X प्लस खाउजर ने ये वाला पैसा ज्यादा है उपर से यहाँ पे 28% का interest यहाँ पे 32.25 का मतलब एक बड़े sum पे बड़ा percent का interest मतलब second वाला interest जो आपको कनी को मिलता है वो ज्यादा है राउट से तो उसको जब आप minus करोगे equate करोगे इसके साथ तो X का value आएगा और उसी X को लेके आप 20% तीन साल compound में लगाओगे तो उसका 72.8% कौन ऐसा guide करेगा बस यही तलाश है कि आप एक बार इसको खुद करो मजा आ जाएगा आपको भाई साब एजान्त इसके बास allegation, allegation, allegation अगर समझ allegation खुद से नहीं लगा पाए तो बीच में जो allegation based problem है एक बार refer करना मल जाएगा जो difference between simple और compound interest है certain sum 18% वो आना formula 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 simple compound के mixed questions का starting part तो simple interest कितना होगा तो मैंने आपको सब कुछ पढ़ाय हुआ है यह आपको formula based सवाल जो मैंने आपको करवाय था उमीद करता हूँ कि इस सवाल का जवाब आप लोग मुझे comment box पर जरूर से दोगे ताकि मुझे पता चलेगा नहीं सभी लोग dedicatedly इस session को end तक देखे हैं और end में जाके आपका पूरा chapter complete हो है और आप satisfied हो और खुद सीखे हो इसलिए खुद answer कर रहे हो यह मेरी आप सभी से request है प्लीज एक answer करके comment box पर drop करना और साथी साथ अपना value or feedback कि session के regarding link देना comment box पुरा भर देना क्योंकि आपके comment से ही video को थोड़ा reach मिलता है जिससे की video थोड़े widespread हो पाता है और दूसरे लोगों तक पहुंचने से ही हमें लगेगा कि हाँ जो हमने इतना महनत किया efforts दिया आपके पीछे वो सही में रंग ला रहा है वो सही में थोड़ा काम दे रहा है मच्छल तो यही कहके आज के session को मैं end कर रहा हूँ तो जल्दी मैं आपको बताऊंगा नेक्स चैप्टर क्या कुछ होने वाला है कमेंट बॉक्स पर यह भी लिख दीजिएगा कि अगला चैप्टर आपको क्या चाहिए मैं उस हिसाब से काम करना चालू कर दूँगा और जल्दी आपको वीडियो दे दूँगा तो जितने लोग ने शेशन को लाइक नहीं किया एक पर लाइक कर दो या अच्छा लगता है दिल से तो थैंक यू सो मच गाइस पर बिंग विच में फॉर सच ए लॉंग टाइम लडव यह लुट आपको जेक्या गाट ब्लस यू थैंक यू